Hello students, welcome to Step Up Academy. और आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे class 10 का चैप्टर 11 जिसका नाम है Electricity. Electricity बोलते साथ ही आपके दिमाग में एक पिक्चर क्लियर हो जाती होगी कि भाई मेरे आसपास लाइट जल रही है, बल्ब जल रहे हैं, एसी चल रहा है, फैन चल रहा है, ये सब चीज़ें दिखाई देने लग जाती हैं। अब आप सोचते होंगे कि मैम ये Electricity आती कहाँ से है? तो भाई electricity is a form of energy जिसकी मदद से हम चीज़ों को चला पाते हैं। क्योंकि देखिए इस पूरी दुनिया में जब तक एनर्जी ना हो, एक इंटरनल एक एनर्जी जो कहते हैं वो ना हो, तब तक कोई भी चीज़ रन नहीं कर सकती। तो ये एनर्जी बनी कैसे? तो इलेक्ट्रिक एनर्जी को तो भाई हमने ही बनाया, क्योंकि अगर हम हमारे इतिहास को देखें तो Electricity पहले से तो थी नहीं, तो ये कैसे बनी होगी? तो ये पूरा एक बहुत डिटेल में एक सब्जेक्ट है जिसको हम बाद में पढ़ सकते हैं, लेकिन फिलहाल हम जानते हैं कि हमारे जो सबसे हमारे जो पावर स्टेशंस होते हैं, जैसे हाइड्रो पावर प्लांट होता है, न्यूक्लियर पावर प्लांट होता है या फिर सोलर पावर प्लांट होता है, वहाँ पर एनर्जी बनती है, एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है। क्योंकि हमें एक यूनिवर्सल लॉ तो पता है कि एनर्जी को कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं किया जा सकता, ना ही क्रिएट किया जा सकता, वो है और वो हमेशा रहेगी, बस एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होगी। तब ये जो electrical energy वहां पर बन रही है वो ट्रांसमिशन लाइन, वही वाली ट्रांसमिशन लाइन जो कि आपको सड़कों के किनारों पर दिखती होंगी बड़ी-बड़ी, तो उन ट्रांसमिशन लाइन से हमारे घर के पास जो पावर स्टेशन है वहां तक आती है और पावर स्टेशन से ट्रांसफार्मर और ट्रांसफार्मर से हमारे घर तक। अब ये पूरी कहानी में हम ये तो समझ गए कि Electricity, Electricity, अब Electricity मिलकर किससे बनी होती है, इसके मेन परिवार वाले या फिर इसके मेन कंपोनेंट्स क्या हैं, तो वो है इलेक्ट्रिक current और voltage. Voltage देते हैं, इलेक्ट्रिक current फ्लो होता है जिसकी वजह से कोई भी चीज़ चलती है। अब बात आती है कि मैम सबसे पहले तो बिल्कुल पॉइंट से अगर स्टार्ट करें, इनिशियल चीज़ से स्टार्ट करें तो क्या है, तो हमें समझना पड़ेगा चार्ज, क्योंकि चार्ज से ही बना होता है current. तो सबसे पहले तो हम जाने कि ये चार्ज क्या है। अब इस पूरी दुनिया में देखो क्या होता है, बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे मैटर्स हैं। अब जैसे कि अगर मैं एक छोटे से डॉग को कंसिडर करूं, उस डॉग को बहुत जूम इन करूं, तो मैं उसके बायोलॉजी के लास्ट टर्म सेल तक पहुंच जाऊंगी। और सेल के अंदर की बात करें तो सेल के अंदर होगा एक एटम जिसमें होता है न्यूक्लियस, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन। अब हमने ये कंसिडर किया कि इसमें तीन चीजें होती हैं, न्यूक्लियस, प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियस और प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन है, इनमें हमने इनको आइडेंटिफाई करने के लिए और इनको चेक करने के लिए क्या किया, हमने इन सब पे चार्ज दे दिया। प्रोटॉन पर पॉजिटिव, इलेक्ट्रॉन पर नेगेटिव चार्ज दे दिया। और फिर हमने इसकी स्टडी की, तो हमने स्टडी में ये पाया कि सबसे बीच में जो होता है वो न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस के अंदर होते हैं प्रोटॉन्स, वो न्यूक्लियस से बाहर नहीं आ पाते। इलेक्ट्रॉन जो है इसके बाहर घूमते रहते हैं। अब जितने नंबर ऑफ एटम्स होते हैं उतने ही नंबर ऑफ न्यूक्लियस होते हैं, उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। और एक एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या अगर बराबर होती है तो उसको हम कहते हैं कि वो न्यूट्रल कंडीशन में है, ठीक है।
अब क्यों हम कहते हैं न्यूट्रल है? क्योंकि मान लो एक पे प्लस थ्री प्रोटॉन है और प्लस माइनस थ्री इलेक्ट्रॉन है, तो हम उसको अगर ऐड करेंगे टोटल, अ, उसके चार्ज निकालेंगे तो वो जीरो आएंगे। ठीक है, चलिए अब इस बात को थोड़ा सा और आगे चलेंगे, अभी थोड़ा आगे लेके चलेगी। अभी वापस यहाँ आ जाते हैं कि एटम के अंदर जब हमने देखा तो हमने जब इसकी स्टडी की तो ये पाया कि न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स होते हैं और बाहर होते हैं इलेक्ट्रॉन्स। अब जैसे कि सूर्य, सूरज, सन, जिसके साथ चारों तरफ ऑर्बिट्स में डिफरेंट प्लैनेट्स घूमते हैं, जैसे कि अर्थ घूमती है या फिर दूसरे प्लैनेट्स घूमते हैं, तो वो उसके एक ऑर्बिट में घूमते हैं। अब सारे एक साथ तो नहीं घूमते, सबका एक नंबर है, हर एक ऑर्बिट में एक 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 प्लैनेट है। उसी तरीके से यहाँ न्यूक्लियस के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं उनका भी एक पैटर्न है, जैसे जो कि आपने ऑलरेडी पढ़ा होगा केमिस्ट्री में, पहले वाले शेल, इसको क्या कहते हैं, शेल। पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, फिर उसके बाद आठ होते हैं, फिर अठारह होते हैं। इस तरह से ये जो सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं ये डिवाइडेड होते हैं। क्लियर है? अब ये जो इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस के अंदर नहीं है, न्यूक्लियस के फोर्स में है, लेकिन इतने ज्यादा नहीं, मतलब कि न्यूक्लियस के तरफ ये जाना चाहते हैं, लेकिन थोड़ा सा आप ये इसको एक शब्द यूज कर सकते हो कि ये ज्यादा बाउंडेड नहीं है उससे। प्रोटॉन एकदम बंधे हुए हैं और इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस से बंधे हुए नहीं हैं, वो फ्रीली घूमते हैं। इनके इसी फ्रीली घूमने के कारण क्या होता है, अब भाई एक सेल के अंदर बहुत सारे मॉलिक्यूल्स होंगे, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स के अंदर बहुत सारे एटम्स होंगे, ठीक है, मतलब कि एक एटम नहीं होगा, बहुत सारे एटम्स होंगे। और इन बहुत सारे एटम में अगर मैं एक एटम को बाहर निकालूं तो हर एक एटम में क्या होंगे बच्चों, हर एक एटम का न्यूक्लियस होगा, हर एक एटम के प्रोटॉन्स होंगे, हर एक एटम के इलेक्ट्रॉन्स होंगे जो उसके ऑर्बिट्स में हैं। अब ये जो एटम्स हैं, ठीक है, जब ये नॉर्मल कंडीशन में होते हैं, मतलब नॉर्मल कंडीशन जैसे कि एक चेयर पड़ी हुई है, एक टेबल पड़ी हुई है, इन सब के अंदर एटम्स हैं, सारे के सारे के अंदर क्या है, न्यूक्लियस है, इलेक्ट्रॉन है और प्रोटॉन है। ये अपनी जगह को छोड़ करके नहीं जाते, वहीं के वहीं रहते हैं। लेकिन अगर हम इनको थोड़ा सा एनर्जाइज करें तो ये मोशन करना शुरू कर देते हैं। कैसे मोशन करना शुरू करते हैं? तो भैया इस पूरे चीज में इलेक्ट्रॉन जो है ये क्या करता है, ये अपनी पोजीशन को छोड़ करके जा सकता है। इसका मतलब कि अगर थोड़ी एनर्जी मिली तो ये अपने एटम को छोड़ के किसी दूसरे के एटम में चला जाएगा, जंप कर जाएगा। ठीक है, अब मैंने आपसे क्या बोला कि बहुत सारे एटम होते हैं, इन बहुत सारे एटम में सब में इलेक्ट्रॉन्स होंगे। और ये इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं बच्चों, इनको हम दो चीज मान लेते हैं, एक को हमने पॉजिटिव और एक को नेगेटिव। अब ये जो नेगेटिव चार्ज है ये क्या करता है, जैसे ही थोड़ी एनर्जी मिली तो वो क्या करेगा, अपने सेल को छोड़ करके किसी दूसरे के एटम में चला जाएगा, ठीक है। तो वो यहाँ से यहाँ भी जा सकता है, यहाँ से यहाँ भी, यहाँ से यहाँ भी। तो इस तरह से ये रैंडम मोशन करते हैं। लेकिन कब करते हैं? जब हम इन्हें चार्ज देते हैं, जब हम इन्हें एनर्जी देते हैं, तब ये इस तरह से मोशन करते हैं। तो बच्चों अभी तक की कहानी अगर चार्ज के बारे में समझें तो चार्ज किससे मिलकर के बना हुआ है, तो एटम के अंदर होते हैं न्यूक्लियर, आपके प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, जो कि आप एक चार्ज का काम करते हैं। तो इनको चार्ज क्यों कहा जा रहा है, तो इसकी कहानी को समझिए। अब हमने ये तो समझ लिया कि बच्चों ये जो इलेक्ट्रॉन है वो न्यूक्लियस के साथ थोड़ा सा लूजली बाउंडेड होता है और प्रोटॉन बहुत टाइटली बाउंडेड होता है। ये इलेक्ट्रॉन फ्रीली यहाँ से वहाँ घूमते हैं और सबसे बाहर के ऑर्बिट में, शेल में जो इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एक एटम से दूसरे एटम में चले जाते हैं। तो मैंने आपसे बताया कि यहाँ पे पॉजिटिव प्रोटॉन है और नेगेटिव इलेक्ट्रॉन है। इसका मतलब कि जब ये इसकी जगह को छोड़ करके जा रहे होंगे, ठीक है, तो क्या होता होगा, तो ये होता होगा क्या कि या तो इलेक्ट्रॉन की संख्या कम हो जाती होगी या फिर ज्यादा हो जाती होगी। मान लीजिए कि यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, दो एटम्स हैं, है ना। इसमें जो इलेक्ट्रॉन थे और प्रोटॉन थे, ठीक है, वो कितने थे, थ्री, ओके। इसमें जो इलेक्ट्रॉन था और इसमें जो प्रोटॉन थे वो थे फोर, ऐसा हम मान लेते, ठीक है। अब जब ये इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, यहाँ से जंप करके यहाँ पहुँच जाएगा, तो यहाँ पे कितने हो जाएँगे, फाइव इलेक्ट्रॉन, ठीक है। या फिर चलो दोनों का सेम ही मान लेते हैं, तो जब ये यहाँ से जंप करके जाएगा तो ये थ्री बन जाएगा। अब बताओ ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स किसमें है, इसमें है, तो नेगेटिव चार्ज किसमें ज्यादा हो गया, इसमें हो गया। तो ये इस चार्ज को आप नेगेटिव चार्ज बोलना शुरू कर दोगे और जहाँ पे इलेक्ट्रॉन कम हो गए उसे आप पॉजिटिव चार्ज बोलना शुरू कर देंगे, ठीक है। चलिए, तो ये तो हम चार्ज के बारे में समझ गए। अब हमने क्या किया, इन चार्जेस में अगर मैं इलेक्ट्रॉन को फॉर एग्जांपल प्रोटॉन के पास लेकर के जाती हूँ तो वो दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। वहीं जब मैं इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन को लेके जाती हूँ तो वो इस तरह से दूसरे को दूर करते हैं। पॉजिटिव पॉजिटिव को लेके जाती हूँ तो ये भी क्या करते हैं, एक दूसरे को दूर करते हैं। और जब पॉजिटिव नेगेटिव को लेके जाती हूँ तो एक दूसरे के पास आते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। इसका मतलब कि ये क्या है, एक तरीके का अट्रैक्शन फोर्स, ठीक है। तो charge is nothing but the property of a matter, ठीक है, due to which it attract और रिपल अनदर चार्ज। एक ऐसी प्रॉपर्टी जिसकी वजह से प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन या सिंपल कहें कि जो चार्ज है वो किसी भी बॉडी को अट्रैक्ट या फिर रिपल करता है, उसकी इस प्रॉपर्टी को हम कहते हैं चार्ज, ठीक है। अब ये जो चार्ज है उसे हम नेगेटिव चार्ज या पॉजिटिव चार्ज कब कहते हैं, तो वो अभी हम थोड़ा सा आगे और डिस्कस करेंगे, थोड़ा सा मैं बता चुकी हूँ।
अब कंडक्टर और इंसुलेटर की अगर बात करें तो हर कंडक्टर और इंसुलेटर में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन होते हैं। लेकिन सिर्फ कंडक्टर के जो इलेक्ट्रॉन हैं वो क्या कर पाते हैं, मूव कर पाते हैं, जिसके वजह से उसमें current फ्लो कर पाता है। इंसुलेटर के क्यों नहीं करते? तो बच्चों कंडक्टर के जो चार्ज कैरियर्स होते हैं उसमें प्रोटॉन न्यूक्लियस से बाउंडेड होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन थोड़े फ्री होते हैं, जिसकी वजह से वो एक, एक एटम से दूसरे एटम में जंप कर पाते हैं। insulators के साथ में ऐसा नहीं होता है। अब जब मैं इन एटम्स के बाहर जितने भी इलेक्ट्रॉन्स हैं, जैसे मैंने अभी आपको बताया कि हर चीज में क्या होता है, एटम है, एटम के बाहर फ्रीली इलेक्ट्रॉन है। ये इलेक्ट्रॉन क्या करते हैं, जैसे आप उन्हें एनर्जाइज करो तो क्या से जाते हैं, एक एटम से दूसरा एटम। मान लीजिए ब्लू कलर का आपका इलेक्ट्रॉन है, ये एक एटम से दूसरे एटम में इस तरह से रैंडम मोशन करते हैं। लेकिन कब करते हैं, जब हम इन्हें एनर्जाइज करते हैं। तो जैसे पोलराइजेशन कर दो या फिर आप उसे फ्रिक्शन दे दो या कंडक्शन करोगे तो फिर ये मोशन करना चालू कर देंगे। एक डायरेक्शन में कब आएँगे तो ये अभी हम आगे डिस्कस करेंगे जब आप उसमें बैटरी लगाओगे, क्योंकि बैटरी क्या करेगी, फोर्स लगाएगी एक डायरेक्शन में, और जब भी मैं किसी चीज़ पर एक डायरेक्शन में फोर्स लगाती हूँ तो वो उसी डायरेक्शन में जाती है। उसी तरीके से ये भी मूव करते हैं, ठीक है। तो चार्ज की अगर हम बात करें बच्चों तो चार्ज क्या हो जाएगा, तो electric charge is a physical property of a matter. Matter की फिजिकल प्रॉपर्टी है that causes it to experience a force when placed in an electromagnetic field. तो जब भी हम इसे किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड मतलब कि जहां पर ऑलरेडी कोई फोर्स लगाने वाली दूसरी चीज भी होगी, तो जब भी हम इसे किसी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में रखते हैं तो ये या तो रिपल्शन शो करते हैं या अट्रैक्शन शो करते हैं टुवर्ड्स अनदर चार्ज। तो इसी प्रॉपर्टी को हम उसका चार्ज कहते हैं। और ये जो चार्ज है ये दो तरीके के होते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज। तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज कैसे चार्ज हो जाते हैं बच्चों, तो एक्सेस और डेफिशिएंसी, ठीक है, एक्सेस और deficiency of electron is known as charge. और सिंपल डेफिनेशन की अगर आप बात करो बच्चों चार्ज की, तो किसी पॉइंट पर अगर चार्ज ज़्यादा है या इलेक्ट्रॉन ज़्यादा है, एक्सेस में है या डेफिशिएंसी है, है तो उसे हम चार्ज कहते हैं। और ये चार्ज फिर दो तरीके के हो जाते हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। अब पॉजिटिव चार्ज किसको कहते हैं, तो जहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन ज़्यादा होंगे वहां पर पॉजिटिव चार्ज होगा, जहां इलेक्ट्रॉन की संख्या ज़्यादा होगी वहां पर वो चार्ज कैसा हो जाएगा, नेगेटिव चार्ज हो जाएगा। कैसे हो जाएगा, तो मान लीजिए कि हमारे पास ये दो एटम थे, ठीक है, दोनों में ही चार चार इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन थे। अब यहाँ से उठ करके भैया एक इलेक्ट्रॉन इसमें चला गया तो यहाँ थ्री हो गए, यहाँ फाइव हो गए, तो नेगेटिवली चार्ज पार्टिकल किसमें ज़्यादा हो गए चार्ज, तो उस पार्टिकल में हो गए, उस एटम में हो गए, इसलिए चार्ज नेगेटिव कौन हो जाएगा, ये वाला हो जाता। अब electric charge can be positive और negative, it occurs in discrete neutral units and is neither created not destroyed. अभी जो चार्जेस हैं अगर ये एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो ये कभी भी क्या नहीं होंगे बच्चों, ये कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होते या फिर नए क्रिएट नहीं होते, ये बस एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कंटिन्यूसली, जैसे ये कंटिन्यूसली ट्रांसफर यहाँ हो रहा है, ये इस तरह से ट्रांसफर होते रहते हैं। अब अगर मैं आपसे बोलूँ कि एक एटम न्यूट्रल है तो वो न्यूट्रल क्यों है? क्योंकि उसमें सिक्स प्रोटॉन, सिक्स इलेक्ट्रॉन्स और सिक्स न्यूट्रॉन्स हैं। अगर मैं कहूँ कि कोई एक नेग-, एटम नेगेटिव चार्ज हो रहा है तो वो नेगेटिव चार्ज क्यों हो रहा है? क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन कम ज़्यादा हो गए हैं। अगर मैं कहूँ पॉजिटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन, एटम है तो हम उसे पॉजिटिव क्यों कहेंगे? क्योंकि उसमें प्रोटॉन की संख्या इलेक्ट्रॉन की संख्या से ज़्यादा है। ठीक है, अब एक बात आती है बेटा कन्वर्जेशन ऑफ चार्ज। तो कन्वर्जेशन ऑफ चार्ज का मतलब क्या होता है? When you charge something by any method, no charges are created or destroyed. अब जैसे आप किसी भी चीज को अगर आप चार्ज करते हो, चाहे आप फ्रिक्शन से करो, चाहे आप पोलराइजेशन से करो या कंडक्शन से करो, ठीक है, इन सारी चीजों से आप किसी भी चीज को चार्ज करते हो तो उसमें आप ऐसा कभी भी नहीं करते हो कि चार्ज को खत्म कर रहे हो या चार्ज को बढ़ा रहे हो। आप क्या करते हो, चार्ज का सिर्फ ट्रांसफर कर रहे होते हो। The number of electron and proton stay the same. Electron simply move from one atom to another, which makes area that have different charges. समझ में आई बात? इसमें क्या होता है कि सिर्फ इलेक्ट्रॉन जो है ये सिंपली मूव करता है एक एटम से दूसरे एटम में, जो कि एक ऐसा एरिया क्रिएट कर देता है जिसमें डिफरेंट चार्जेस हो। ठीक है, तो बच्चों अभी वीडियो में आगे तक जा रहे हैं, कई बच्चे कंफ्यूज हो रहे होंगे, कई बच्चों को समझ में आ रही होगी कहानी, किसी को बिल्कुल समझ में नहीं आ रही है। तो बच्चों बिल्कुल ध्यान से समझो कि पूरे यूनिवर्स के मैटर में चार्जेस होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि हर चीज मॉलिक्यूल से बनी है, हर मॉलिक्यूल के अंदर बहुत सारे एटम्स हैं, हर एटम्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स और प्रोटॉन्स हैं जो कि न्यूक्लियस से टाइटली बाउंडेड होते हैं। इलेक्ट्रॉन जिनमें भी लूजली हो, बाउंडेड होते हैं, मतलब बहुत अच्छे तरीके से न्यूट्रॉन उनको जकड़ के नहीं रख पाता है, तो वो इलेक्ट्रॉन एक एटम से दूसरे एटम में कंटिन्यूसली जंप करते हैं अगर आप उनको एनर्जाइज कर दोगे, जिसकी वजह से हमें रिपल्शन और अट्रैक्शन का इफेक्ट समझ में आता है। और यही रिपल्शन का और अट्रैक्शन का जो इफेक्ट हमें समझ में आ रहा है उसी को ही कहते हैं चार्ज। वही जो प्रॉपर्टी है उसी को ही कहा जाता है चार्ज। और जहां पर अगर बात की जाए पॉजिटिव और ने-, नेगेटिव चार्ज की, तो एक्सेस और deficiency of electron is known as positive और नेगेटिव चार्ज। जहां एक्सेस इलेक्ट्रॉन है वो आपके नेगेटिव चार्ज कहलाएंगे, और जहां पर आपके डेफिशिएंसी है इलेक्ट्रॉन की वो आपका पॉजिटिव बॉडी कहलाएगा।
अब हम बात कर रहे थे कन्वर्जेशन की, तो कन्वर्जेशन का बस मतलब यही था कि जो आप सोच रहे हो कि चार्ज एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो क्या खत्म हो जाते हैं, नहीं। जैसे कि जब आपने अपने बालों में कंघी को रब करा तो क्या हुआ, बिफोर रबिंग में देखो कि आपका जो बाल है उसमें जो नेट चार्ज है वो जीरो है। क्यों नेट चार्ज जीरो बोल रही हूँ मैं? क्योंकि ये न्यूट्रल कंडीशन में है, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन दोनों बराबर हैं। फिर मैंने कंघी को लिया और कंघी को इस तरह से मैंने रब किया, तो क्या किया मैंने, जब मैंने रबिंग की तो कॉन्टैक्ट से, फ्रिक्शन से क्या हुआ, चार्ज ट्रांसफर हो गए। ट्रांसफर कैसे हो गए, मान लीजिए कि यहाँ पर जो आपके चार्ज कैरियर्स थे वो आ, आपकी कंघी में जाकर के ऐड हो गए आपके बाल से, ठीक है, आपके बाल से और चले गए आपके इलेक्ट्रॉन्स। अब इलेक्ट्रॉन ही हमेशा मूव करता है बच्चों, कभी भी प्रोटॉन मूव नहीं करेगा क्योंकि वो न्यूक्लियस के अंदर होता है। तो देखिए यहाँ से क्या हुआ, आपने जैसे ही कंघी से रब किया तो आपके बाल के अंदर के जो चार्ज थे, नेगेटिव चार्ज थे, वो इस कंघी में आ गए, जिसकी वजह से अब कंघी कैसी हो गई, नेगेटिव चार्ज हो गई। अब ये नेगेटिव चार्ज हो गई तो ये क्या करेगी, यहाँ ज्यादा नेगेटिव है, यहाँ कम है, तो ये आपका एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन करेगी क्योंकि ये पॉजिटिव हो चुका है और ये नेगेटिव हो चुका है, और इन दोनों के बीच में आप देखोगे कि बाल जो है ये आपका खिंचता हुआ नजर आता है। तो क्यों खिंचता है? क्योंकि इसके बीच में अट्रैक्शन आ चुका है, जिसकी डायरेक्शन अब हम ये नहीं बता सकते क्योंकि चार्ज एक स्टैटिक क्वांटिटी है, एक स्केलर क्वांटिटी है, सॉरी, ठीक है। तो ये जो बाल है वो जो आपके इधर से उधर खिंच रहे हैं, तो क्यों खिंच रहे हैं? क्योंकि एक जगह पॉजिटिव आ गया, एक जगह नेगेटिव आ गया। अब भाई जहां पर ज्यादा वैल्यू है वहां पर प्रोटॉन की संख्या तो बराबर ही है, तो जहां ज्यादा इलेक्ट्रॉन है वहां ज्यादा आपको खिंचाव महसूस होगा। मतलब कि मान लीजिए कि यहाँ पर एक जगह पहले इलेक्ट्रॉन थे आपके, फॉर एग्जाम्पल के लिए हम थ्री थ्री को ही कंसिडर कर लेते हैं, तो पहले थ्री थे, दूसरी जगह जो दूसरा एटम है वहां पर भी इलेक्ट्रॉन भी थ्री है और प्रोटॉन भी थ्री है। अब हमने फ्रिक्शन किया, फ्रिक्शन करने से यहाँ दो इलेक्ट्रॉन आकर के ट्रांसफर हो गए, तो ये हो गया आपका टोटल पांच, ठीक है। कितना हो गया बच्चों, ये पांच हो गया, ये प्लस हो गया। अब यहाँ से कम हो जाएंगे तो ये कितना बचेगा आपका, दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो ये माइनस वन, वन बचेगा। अब अगर मैं इसका टोटल निकालूंगी, ठीक है, तो मुझे क्या वैल्यू मिलेगी, फाइव माइनस थ्री अगर हम करें या फिर ये देखेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो टोटल चार्ज है प्रोटॉन की तो हमारी संख्या सेम की सेम रहेगी, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गए, इसका मतलब क्या होगा कि जो आपके बाल हैं वो इस तरफ खींचे चले जाएंगे, मतलब कि फोर्स ऑफ अट्रैक्शन रहेगा, ठीक है, जो कि क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन आपके इसको इस तरफ खींचने की कोशिश करेगा क्योंकि प्रोटॉन तो दोनों में बराबर ही है, ठीक है। तो बच्चों कभी भी चार्ज जो है वो ट्रांसफर होता है, ना कि खत्म होता है। अब कुछ प्रॉपर्टी जो है इलेक्ट्रिक चार्ज की वो आप समझ लीजिए, जैसे कि इस charge is a scalar quantity. Scalar quantity क्योंकि उसको किसी एक डायरेक्शन में वो नहीं जाएगा कि एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही जाए, वो रैंडम मोशन करते हैं, वो डिपेंड करता है कि वो लाइक चार्जेस के पास है या अनलाइक चार्जेस के पास है। Charge is transferable, they transfer from one body to another body.
चार्ज को हम एक बॉडी से दूसरे बॉडी में ट्रांसफर कर सकते हैं। फिर आती है कि like charges repel and unlike charges attract each other. Charges is always associated with mass. अब जैसे हमारे मास है, हमारी बॉडी में मास है, वैसे ही चार्ज का भी मास होता है, जिसके बारे में डिटेल में आप इलेवन ट्वेल्थ क्लास में और पढ़ेंगे, ठीक है। अब इलेक्ट्रिक चार्ज अगर मुझे निकालना है, ठीक है, तो कैसे निकाल सकते हैं? तो उसे कहा जाता है क्वांटाइजेशन। क्या कहते हैं बच्चों? क्वांटाइजेशन ऑफ चार्ज, मतलब कि काउंट करना, है ना, कि एक आ, किसी चीज में अगर एटम है तो उसके अंदर कितने चार्ज हैं, ये काउंट करना। तो इसको कैसे काउंट किया जाता है? तो इसका एक फॉर्मूला होता है Q equals to N into E, जहां पर E होता है चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। So the electric charge is measured in coulomb and the symbol of the same is C. हम इलेक्ट्रिक चार्ज को किस में मेजर करते हैं? तो चार्ज को मेजर करने के लिए हम कूलम का यूज करते हैं। अब ये कूलम को ही क्यों यूज किया जाता है? पहली बात तो चार्ज को आप या तो कैपिटल क्यू या स्मॉल क्यू से डिनोट करोगे। दूसरी बात, इसका यूनिट कूलम होता है, इसलिए होता है क्योंकि इसको डिस्कवर कूलम ने किया था, जिनका नाम ही कूलम था, ठीक है। The charge of electron is numerically a very tiny value, मतलब कि जो चार्ज होता है इलेक्ट्रॉन के ऊपर वो बहुत छोटी वैल्यू होती है, और जिसको अगर आप रिप्रेजेंट करें तो जो उसकी वैल्यू होती है वो होती है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, ठीक है। ये क्या है? 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb, और ये क्या होता है? चार्ज ऑन एक सिंगल इलेक्ट्रॉन के ऊपर charge. This indicates that any change has to be integral multiple of the um, of this fundamental unit of electron charge E. अब यहाँ पे फॉर्मूले को देखो सीधे सीधे, Q equals to क्या होता है? N into E होता है। अगर मुझे चार्ज निकालना है तो मैं क्या लिखूंगी? N की वैल्यू निकालूंगी कि कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पर आपको चार्ज निकालना है, ठीक है। अब जैसे मुझे एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज पता है और मुझे 10 का निकालना है, तो मैं क्या करूंगी? एक इंटू जो एक इलेक्ट्रॉन का चार्ज है मल्टीप्लाइड बाय टेन कर दूंगी, तो उससे मुझे क्या मिल जाएंगे? चार्जेस मिल जाएंगे। तो मुझे ये पता है कि भाई एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb charge होता है। तो अगर मुझे ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पे निकालना है, टोटल चार्ज निकालना है, तो मैं क्या करूंगी? एन को लिख दूंगी। एन जो होगा हमारा होल नंबर होगा, 10, 12, 13, 14 जितना भी हो हम उसमें निकाल लेंगे कि कितने नंबर ऑफ चार्ज कैरियर्स हैं, ठीक है। चलिए, तो coulomb is the SI unit of charge and it is the charge carried by six into eighteen electrons, ठीक है। तो ये क्या होता है? वन इलेक्ट जो आपका six into eight eighteen electrons के ऊपर जितना चार्ज होता है उसे हम कहते हैं coulomb. And since the charge on one electron is one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. अब एक क्वेश्चन हम करते हैं, how many electrons will be there in one coulomb of charge, है ना। क्या पूछा इन्होंने? रिवर्स कर लिया कि वन कूलम का अगर चार्ज है, ठीक है, वन कूलम का आपका चार्ज है, तो इस पे कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होंगे ये आपको निकाल करके बताना है। अब हमें देखो सिंपल सा एक फॉर्मूला पता है, Q equals to N into E। Q की वैल्यू हमें दे दी है कि भैया वन कूलम है, है ना। अब इसमें कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है ये हमें नहीं मालूम, लेकिन एक इलेक्ट्रॉन के ऊपर चार्ज मुझे पता है one point six into ten to the power minus nineteen, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब देखो क्योंकि n की वैल्यू निकालनी है, n होल नंबर होता है, होल नंबर की यूनिट तो होगी नहीं, तो कूलम से कूलम कैंसिल हो जाएगा और ये one upon one point six into ten to the power minus nineteen equals to N हो जाएगा। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको जो वैल्यू आएगी वो मैं इसको डायरेक्टली बता दे रही हूँ, जो वैल्यू आएगी वो आपको वैल्यू देगी, ठीक है। तो Q equals to N E से हम वन कूलम का चार्ज निकाल पाएंगे, जो कि लगभग आपकी one upon one point six into ten to the power nineteen something कुछ आएगी, ठीक है। तो ये आप अभी अब कैलकुलेट करें। अब क्या होता है कि आपको कई बार क्वेश्चन दिया जाता है, तो कूलम दे दिया तो ठीक है, माइक्रो कूलम दे दिया तो कूलम में कन्वर्ट करना पड़ेगा, तो माइक्रो को कन्वर्ट करने के लिए ten to the power minus six, nano coulomb होगा तो ten to the power minus nine कर दीजिएगा, पीका कूलम होगा तो ten to the power minus twelve. तो ये थोड़ा सा याद रखने के लिए पिको कूलम के लिए, माइक्रो के लिए और नैनो के लिए क्या यूज करना है ये आपको ध्यान में रखना है। अब आगे चलेंगे, electric charge is additive in nature. E total electric charge of a system is algebraic sum of all the charges located in a system. For example, let us say a system has two charges plus 5C and minus 2C. Then the total net charge of the system is, दोनों को ऐड कर दो, मतलब कि कोई अलग सी चीज करने की जरूरत नहीं है। चार्ज क्या है बच्चों, स्केलर क्वांटिटी है, हम उसको डायरेक्टली ऐड कर सकते हैं, सिंपल इतना समझ लो। एक जगह अगर पाँच, पाँच कूलम दिया है, एक जगह अगर माइनस टू कूलम दिया है, दोनों को ऐड करोगे प्लस थ्री कूलम आएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो एक वीडियो के लास्ट में एक बार इसको समराइज कर दूं कि इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है। तो it is the property of a matter due to which it attract और repel the same, uh, repel another charge is known as charge. जब भी हम इसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में रखेंगे या किसी भी फील्ड में रखते हैं और ये अट्रैक्शन और रिपल्शन शो जो चीज़ करने लग जाए उसी को हम चार्ज कहते हैं। चार्ज हमारे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन से मिलकर बने हुए हैं और एक्सेस और deficiency of electron will give us positive और नेगेटिव चार्ज। जहां पर एक्सेस इलेक्ट्रॉन्स है वो नेगेटिव चार्ज और जहां पर, अ, डेफिशिएंसी है इलेक्ट्रॉन्स की वो आपका पॉजिटिव चार्ज बन जाता है, ठीक है। अब बच्चों हालांकि टेंथ क्लास में इलेक्ट्रिक चार्ज से रिलेटेड बहुत डीप में नहीं आएगा, आपको सिर्फ इसकी डेफिनेशन पूछी जाएगी, लेकिन फिर भी हमें थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए था।
अब बारी आएगी हमारी इलेक्ट्रिक current की कि आखिर इलेक्ट्रिक current कैसे बना। तो इलेक्ट्रिक current बना है फ्लो ऑफ चार्ज से, चार्ज के फ्लो करने से इलेक्ट्रिक current बना। अब ये चार्ज फ्लो करना कब शुरू कर देते हैं, हमें ये तो पता है कि ये मोशन करते हैं कंडक्शन से, फ्रिक्शन से, पोलराइजेशन से। तो ये इलेक्ट्रिक current कैसे फ्लो करेगा, तो उसके लिए हमें फोर्स को पढ़ना पड़ेगा। तो नेक्स्ट क्लास में हम पढ़ेंगे फोर्स के बारे में। अब बच्चों अगर मैं डायरेक्टली आपसे कहूँ कि इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है, it is a work done to bring a unit positive charge from infinity to the field of another charge. अगर मैं सिर्फ इतना कह दूं तो आपको काम चलेगा क्या? नहीं चलेगा। अगर पोटेंशियल डिफरेंस बोलूं, सिंपल सा ये बोल दूं कि it is the potential difference, it is the difference of potential between two point, तो क्या ये काम चल सकता है? नहीं। इसके पहले की कहानी को समझना बहुत ज़रूरी है। लास्ट वीडियो में जैसा हमने आपको बताया कि एक एटम के अंदर चार्ज होते हैं और ये जो चार्ज है वो पॉजिटिव और नेगेटिव होते हैं। अब ये जो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज है, इनके बारे में जब हमने बात की थी तो हमने आपको बताया कि, अ, लाइक चार्जेस रिपेल करते हैं। लाइक मतलब पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करेगा और नेगेटिव और पॉजिटिव, अ, अट्रैक्ट करेंगे और नेगेटिव नेगेटिव रिपेल करेंगे, ठीक है। अब इसके बाद ये जिस फोर्स के कारण एक दूसरे से दूर हो रहे होते हैं उसे हम क्या कहते हैं? क्योंकि अगर कोई चीज़ रिपेल कर रही है, अगर मैं किसी से दूर हो रही हूँ, मान लीजिए मेरे पास कोई मेरी फ्रेंड आकर के खड़ी होती है और मैं उसे दूर ऐसे कर रही हूँ, तो क्यों कर रही हूँ? मैं क्या कर रही हूँ? मैं एक फोर्स लगा रही हूँ। या अगर मैं किसी को अपने पास बुला रही हूँ तो मैं उसे खींचूंगी, अगेन मैं एक फोर्स लगाऊंगी। तो there is something one force between these charges also. तो ये चार्ज को हम कहते हैं इलेक्ट्रिक फोर्स। तो पोटेंशियल को पढ़ने से पहले हमें फोर्स को जानना जरूरी है। तो among electric charges there are two type of electric force, one is attractive and another is repulsive. तो दो तरीके के हमारे फोर्सेस होते हैं इलेक्ट्रिक चार्ज में, एक जो कि अट्रैक्ट करता है और दूसरा जो कि रिपेल करता है, मतलब दूर लेकर के जाता है। तो the like charges repel and unlike charges attract each other. जो लाइक चार्जेस हैं पॉजिटिव पॉजिटिव एक दूसरे को दूर हटाते हैं और नेगेटिव नेगेटिव एक दूसरे को दूर हटाते हैं। अब these forces are non contact force and hence can be experienced even when the charges are not in contact. अब क्या ज़रूरी है कि दो चार्जेस को मैं पास में लेके आऊं तभी ये एक दूसरे के ऊपर रिपल्शन या फिर अट्रैक्शन लगाएंगे? बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। ये फोर्स एक्चुअल में नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स होता है। जब आपने छोटी क्लासेस में थे और आपने पढ़ा होगा कि भाई फोर्स कई तरीके के होते हैं, कुछ कॉन्टैक्ट होते हैं जिनमें डायरेक्ट हमें कॉन्टैक्ट करना पड़ता है, जैसे कि अगर मैं किसी को धक्का दे रही हूँ या खींच रही हूँ, और कुछ फोर्सेस ऐसे होते हैं जो नॉन कॉन्टैक्ट होते हैं, जैसे कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स या फिर मैग्नेटिक, जैसे मैग्नेट अपनी तरफ मेटल को अट्रैक्ट कर लेती है, तो ये क्या है, एक नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स है, there is no contact between them.
तो ये नॉन कॉन्टैक्ट फोर्स यहाँ पर भी चार्जेस के बीच में होता है। तो इसके चार्जेस के अराउंड आने पर ही, जैसे हम अगर मैग्नेट की बात करें बच्चों, तो मैग्नेट में जैसे नॉर्थ और साउथ पोल होते हैं, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं और इन मैग्नेटिक फील्ड लाइंस में कोई भी चीज़ होगी तो वो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को फील करेगी। तो इसका मतलब साफ-साफ समझ में आ रहा है कि there must be some, uh, field जो कि चार्ज के आसपास होगी। तो बिल्कुल चार्ज के आसपास एक फील्ड होती है, ठीक है, जिसके कारण उस फील्ड में आने वाले चार्ज को या तो ये रिपेल करते हैं या अट्रैक्ट करते हैं। अब ये फील्ड कुछ इस तरह से होती है, देख पा रहे होंगे आप, ये पॉजिटिव के आसपास, ये नेगेटिव के आसपास। बस फर्क ये होता है कि वहाँ हमें पता है मैग्नेट के केस में कि जो मैग्नेटिक लाइन्स है वो नॉर्थ पोल से निकल के साउथ पोल में जाएँगी, लेकिन यहाँ पे हमें दो चीज़ें याद रखनी है कि जो पॉजिटिव चार्ज से लाइंस निकलती है वो बाहर की तरफ एरो इंडिकेट करता है और जो नेगेटिव में होती है वो अंदर की तरफ होता है। अब जब हम अगर बात करें इलेक्ट्रिक फोर्स की कि कितना इलेक्ट्रिक फोर्स लगता है, तो ये डिपेंड करता है तीन चीज़ों पे। Value of charges on them, कि कितना चार्ज है किसी पार्टिकल पर, कितना चार्ज है उस पर डिपेंड करेगा। दूसरी चीज़ डिस्टेंस बिटवीन देम। अब अगर कोई चार्ज यहाँ है, ठीक है, और कोई चार्ज इसके, या फिर अगर हम नेगेटिव की बात करें तो कितनी दूरी पर है, इसके फील्ड में कहाँ पर है, क्या वो यहाँ है या यहाँ है या यहाँ है, इसके डिस्टेंस पर डिपेंड करेगा कि इस पे कितना फोर्स लगना है। जैसे मैग्नेट में होता है, अगर आप दूर रखोगे किसी चीज़ को तो क्या होगा बच्चों, वो थोड़ा देर में हल्का सा अपने जगह से डिसलोकेट होती है, पास में रखते हो तो बहुत जल्दी ही एक दूसरे से आकर के कांटेक्ट में आ जाते हैं। उसी तरीके से यहाँ पर भी फील्ड में क्या डिपेंड करेगा कि सबसे पहले तो कि कितना चार्ज है, इसका खुद का कितना चार्ज है, दूसरी चीज़ कि डिस्टेंस कितना है दूसरे चार्ज को अपनी तरफ रिपेल करने या अट्रैक्ट करने में उसमें कितना उसका डिस्टेंस है, and nature of medium between them, और दोनों के बीच का मीडियम भी यहाँ पर डिपेंड करता है। अब इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होती है, तो जैसा मैंने अभी आपको समझाया था कि हर एक चार्ज पार्टिकल के पास जरूर एक फील्ड होती है। तो जी हाँ, the region in which a charge experience electric force forms the electric field. तो बच्चों बहुत सिंपल है, जैसे एक चार्ज के चारों तरफ जो फील्ड होती है जिसमें जाकर के हमें फोर्स महसूस हो रहा हो, उसे हम उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड कहते हैं, जिसे हम कैपिटल ई से डिनोट करते हैं। लेकिन क्योंकि हमारे पास दो चार्जेस होते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज और एक नेगेटिव चार्ज, तो हमें ये समझना है कि जो पॉजिटिव चार्ज है और नेगेटिव चार्ज है उनके आसपास फील्ड को हम कैसे रिप्रेजेंट करेंगे। तो the direction of electric field is the direction of the force that would act on a small positive charge. Therefore, the line representing the electric field are the electric line of force. अब सिंपल सी बात है, अगर एक फील्ड है तो उसमें फील्ड लाइंस होंगी, तो जैसे मैंने अभी आपको यहाँ इंडिकेट करके बताई हुई हैं फील्ड लाइंस, वही फील्ड लाइन यहाँ पर है। अब ये जो फील्ड लाइंस हैं, अगर मैं यहाँ पर एक पॉजिटिव चार्ज को ले आऊँ, एक और पॉजिटिव मैं यहाँ पर रख दूँ, तो वो क्या करेगा, एक दूसरे का एरो देखो इनका कैसा हो गया, अपोजिट हो गया। वहीं अगर मैं यहाँ पे एक नेगेटिव चार्ज को रख दूँ तो ये नेगेटिव चार्ज क्या करेगा बच्चों, ये नेगेटिव चार्ज इनकी डायरेक्शन एक हो जाएगी, मतलब ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। तो इन इलेक्ट्रिक फील्ड की लाइंस को हम इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस कहते हैं। The electric lines of force are straight or curved path along with a unit positive charge tends to move in the electric field. अब ये इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे होती है बच्चों, स्ट्रेट भी हो सकती हैं, कर्व्ड भी हो सकती हैं, कैसी भी, अ, शेप में हो सकती हैं, और जिसमें इन चाहे स्ट्रेट हो चाहे कर्व्ड हो, दोनों पे ही आपका जो पॉजिटिव चार्ज है उसको एक्सपीरियंस होगा फोर्स, ठीक है। Electric lines of force are imaginary lines. अब ये जो लाइंस हैं उनको हमने हमारी स्टडी करने के लिए माना है कि ये इस तरह से लाइंस हो सकती है, वहाँ ऐसी लाइंस को माना जाए तो इस तरह के पैटर्न में ये जो फोर्स है वो काम करता है। The strength of electric force field is represented by how close the field lines are to one another. जैसे हम मैग्नेट की बात करें तो मैग्नेट में क्या होता है बच्चों, मैग्नेट में जितना पास इलेक्ट्रिक लाइन ये, अ, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस होती हैं, मैग्नेटिक लाइंस होती है, उतनी ज़्यादा उसकी स्ट्रेंथ ज़्यादा होती है। जहाँ लोग ज़्यादा वहाँ पे उनकी स्ट्रेंथ ज़्यादा, जहाँ लोग कम स्ट्रेंथ कम। तो वैसे ही इनके साथ होता है, चाहे मैग्नेट हो चाहे आपका चार्ज हो, जितनी ज़्यादा फील्ड लाइंस आपके पास होती वहाँ उतना ज़्यादा चार्ज और इलेक्ट्रिक फोर्स आप महसूस करते हो, और जैसे जैसे अगर आप दूर जाते जाओगे तो ये जो इलेक्ट्रिक फोर्स है वो कम होता जाता है। तो for an isolated positive charge the electric line of force are radially outward and for isolated negative charge they are radially inwards. इसका मतलब ये है कि अगर हम एक एक सिंगल चार्ज की बात करें, आप बात कर रहे हो अगर पॉजिटिव चार्ज की, तो उसके आसपास जो फील्ड लाइंस होती हैं वो रेडियली आउटवर्ड होती हैं, मतलब बाहर की डायरेक्शन में। और अगर आप नेगेटिव चार्ज की बात करते हो तो हमने कन्वेंशनली ऐसा माना है कि इसमें जो फील्ड लाइंस होती है वो इनवर्ड्स होती हैं। अब आती है बात इलेक्ट्रिक फील्ड की। तो electric field at a point is a measure of force acting on a unit positive charge placed at that point. तो क्या होगा ये, it is the measure of force. Electric field क्या बताती है, इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रांग है या नहीं है, ये डिपेंड किस पे करेगा कि वो उस पॉइंट पर कैसे लग रही है। जैसे कि अगर आप किसी, अ, पानी के झरने के पास जाओ। अब वो पानी के झरने का फोर्स ज़्यादा है या कम है वो किसके पर डिपेंड करेगा? आप पर, कि आप उससे कितनी दूरी पर खड़े हुए हो। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का भी यही बात होती है कि electric field at a point, किसी भी पॉइंट पर अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड की बात कर रहे हो तो इसका मतलब आप ये बता रहे हो कि इस पॉइंट पर कितना फोर्स लग रहा है। A positive charge will experience the force in the direction of electric field and a negative charge will experience the opposite direction of electric field. ठीक है, अब आ जाते हैं इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल पर। तो हमने अभी तक ये जान लिया कि इलेक्ट्रिकल फील्ड क्या होती है और साथ ही साथ हमने ये भी जाना कि इलेक्ट्रिकल चार्ज क्या होता है और हमने ये भी समझ लिया कि फोर्स क्या होता है। ये जो चार्जेस हैं जिन्हें आप इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन कहते हैं, ये एक तरीके का रिपल्शन और अट्रैक्शन फोर्स लगाते हैं। सिर्फ इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट की वजह से ही ये जो सारी चीज़ें होती है वो होती हैं। अब आती है बात कि इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल क्या है। अब पोटेंशियल का मतलब क्या होता है कि आपके अंदर कितना पोटेंशियल है। आप ऐसा बोलते हो ना कई बार, तो पोटेंशियल मतलब कि अपने काम को दिखाना कि मैं कितना काम कर सकता हूँ। तो in a similar manner electrical potential भी है वर्क डन। कौन सा work done? To bring a unit positive charge from infinity to the field of another charge. किसी चार्ज को किसी दूसरी पोजीशन से किसी चार्ज की किसी फील्ड में लाने के लिए जो काम किया जाता है उसी को ही हम इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कहते हैं। ये चार्ज का पोटेंशियल ही इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कहलाता है। ठीक है, तो एक ऐसी चीज, एक ऐसा काम जिसके वजह से चार्ज एक जगह से किसी दूसरे फील्ड में आ रहे हैं, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल। क्लियर है? We know that in the region of electric charge there is an electric field. हमें ये बहुत अच्छे से पता है कि हर एक चार्ज के आसपास एक इलेक्ट्रिक फील्ड होती है। अब किसी भी चार्ज को अगर आप किसी दूसरे चार्ज के पास ला रहे हो, मतलब कि आप उसे उसकी इलेक्ट्रिक फील्ड में ला रहे हो। Other charges experience force in this field and vice versa. दूसरे चार्ज क्या करते हैं, वो इस फील्ड में आकर के फोर्स को एक्सपीरियंस करते हैं। अगर मैंने किसी एक चार्ज को चार्ज कर दिया, एनर्जाइज कर दिया, अब क्या होगा, उसके एनर्जाइज होने से इलेक्ट्रिक फील्ड एनर्जाइज होगी और वो क्या करेगी, दूसरे चार्जेस को अपनी तरफ खींचेगी। तो जो दूसरा चार्ज उसकी फील्ड में आएगा वो भी एनर्जाइज हो जाएगा। तो ये जो एनर्जाइज करने के लिए किया गया काम है, उसे लाने के लिए जो की गई मेहनत है, उसी को ही हम इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कहते हैं। There is a work done on the charges to keep them together is result in a quantity called electrical potential. तो किया गया काम या जो वर्क डन होता है उसी को ही हम इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कहते हैं। क्लियर है? अब आ जाते हैं आगे कि electrical potential is the measure of work done on unit positive charge to bring it to the point against all electrical forces. अब एक चार्ज के ऊपर बहुत सारे चार्जेस की फील्ड का फोर्स लग रहा होता है, लेकिन वो वर्क डन जो कि चार्ज को किसी इन्फिनिटी पोजीशन से किसी पर्टिकुलर चार्ज की फील्ड में लेकर आए, उसे हम इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल कहते हैं। और ये इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल को आप सीधे-सीधे शब्दों में कह सकते हो कि ये एक वर्क डन है।
The electrical potential near positive charges is positive and near negative charge is negative. अब ये जो पोटेंशियल होता है, अब आप सोचोगे कि मैम यहाँ पर तो सिर्फ पॉजिटिव लिखा हुआ है, तो क्या अगर हम सिर्फ हमेशा पॉजिटिव चार्ज को ही किसी दूसरे चार्ज की फील्ड में लेके आते हैं जो कि पॉजिटिव हो? बिल्कुल नहीं। पोटेंशियल का मतलब क्या आपके अंदर कितना पोटेंशियल है, अब चाहे वो पॉजिटिव के, अ, पोटेंशियल हो चाहे नेगेटिव पोटेंशियल हो, वही सेम केस यहाँ पर है। तो electrical potential near positive charges is positive, तो पोटेंशियल अगर पॉजिटिव चार्ज के पास की बात की जा रही है तो वो पॉजिटिव पोटेंशियल हो जाएगा और पोटेंशियल नेगेटिव चार्ज के लिए नेगेटिव हो जाएगा। इसी कॉन्सेप्ट से हमारा पोटेंशियल डिफरेंस बनता है, तो वो हम आगे देखते हैं। लेकिन उसके पहले हमें देखना पड़ेगा एक और टर्म जिसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स। अब ये इलेक्ट्रोमैग्नेटो, अ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स क्या होता है? The force is represented by E. The EMF of electrical energy source is the work done by the source in driving a unit charge around the complete circuit. मतलब हमें कुछ समझ में नहीं आया। अब देखिए, एक जगह पर लोग उदास बैठे हुए हैं, ठीक है, बिल्कुल चार्ज नहीं। हमने क्या किया, उनको एक रूम में भेजा, ठीक है, वहाँ से चार्ज होते हैं और दौड़ के बाहर आ जाते हैं। फिर एक उदास आदमी उस रूम में आता है, दौड़ के आता है और फिर बाहर निकल जाता है। तो ये जो ड्राइविंग फोर्स उनके ऊपर लग रहा है ना, उनको जो चार्ज कर दे रहा है, वो काम करता है इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो वो फोर्स जो कि चार्ज के फ्लो में हेल्प करता है, जो चार्ज पर एक फोर्स प्रोवाइड करता है, उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। जैसे कि आप इसे कैसे समझ सकते हैं, वाटर सिस्टम से। आपके पास पंप लगा हुआ है, पंप कहलाएगा आपका ईएमएफ, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है। अब पंप क्या करेगा, फोर्स लगाएगा। वो जो फोर्स है वो क्या करेगा, पानी को आगे बहाएगा। तो ये जो पानी का बहना है वो उसे आप चार्ज मान लीजिए, और बैटरी पंप है, और पंप से लगने वाला, बैटरी से लगने वाला जो फोर्स है वो क्या कहलाएगा, इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स। तो वो फोर्स जो कि चार्ज को पूरे नेटवर्क में फ्लो करवाता है उसे हम कहते हैं इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स, ठीक है। तो the EMF of an electrical energy source is the work done by the source in driving a unit charge around the complete circuit. पूरे सर्किट में हम कैसे चार्जेस को, आ, बहा रहे हैं, तो वो कैसे बहाएँगे, बैटरी जितना काम करेगी उतने चार्ज बहेंगे, ठीक है। किस पर काम करेगी बैटरी, चार्जेस पर। तो ई की वैल्यू क्या हो जाएगी, EMF is again a work done on charge, तो इसलिए हम लिख सकते हैं E equals to W by Q. Clear है? चलिए, तो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स के बारे में फिलहाल हमारी इतनी जानकारी काफी है। अब आ जाते हैं हम पोटेंशियल डिफरेंस पर। तो it is the potential difference between two point, ठीक है, it is the difference in potential between two point. अब आप बोलेंगे मैम आप तो उसी चीज को बार-बार बोल रहे हैं, एक ही बात को आप उसी चीज को दोबारा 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 बोल रहे हैं, तो डिफरेंस क्या हुआ? तो potential difference is the difference in the amount of energy that charges carry Have between two points in a circuit. The difference of energies. अब एनर्जी मतलब कि मेरे अंदर जितनी एनर्जी उतना पोटेंशियल हो जाएगा। तो भाई दो चार्जेस के बीच में, दो पॉइंट्स के बीच में जो चार एनर्जीज का डिफरेंस आ रहा होता है, उस दो पॉइंट के बीच की बात को हम कहते हैं potential difference. Electrical potential is again a potential, but it is not compared between two points. हमने वहां पर सिर्फ ये बताया था कि पोटेंशियल का मतलब होता है वर्क डन, लेकिन यहाँ पे हम पोटेंशियल डिफरेंस बता रहे हैं, दो लोगों के डिफरेंस की बात कर रहे हैं। एक बात होती है कि कोई डांस करता है, दूसरी बात होती है कि कोई कितना अच्छा डांस कर रहा है, तो हम उसमें किसी को दूसरे के साथ कंपेयर करेंगे। समझ में आई बात? तो यहाँ पे इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल क्या है ये हमें पता है, लेकिन पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या है ये बात अभी हमारी क्लियर हुई है। इसका मतलब the potential difference between the two point, the amount of energy, the amount of energy difference between the two point is known as electrical potential difference. The potential difference is the difference in the amount of energy that charges carries have between two points in a circuit, which is again determined by V equals to W by Q. जिसे हम कैसे निकलेंगे, V equals to W by Q से हम इसे डिटरमाइन कर सकते हैं। जैसे कि पोटेंशियल डिफरेंस का मतलब क्या है कि भाई एक के पास चार्जेस ज्यादा है, एक के पास कम है। अब किन चार्जेस के बारे में हम हमेशा बात करते हैं बच्चों, हम हमेशा इलेक्ट्रॉन्स की बात करते हैं। अब एक जगह, जैसे आप इसे पानी के फ्लो से समझ सकते हो कि यहाँ पे ए है और बी है, इन दोनों के बीच का डिफरेंस हम देख रहे हैं। समझ में आई बात? तो ये दो दो पॉइंट के बीच के चार्जेस का जो डिफरेंस होता है उसी को ही हम पोटेंशियल डिफरेंस कहते हैं कि किसमें कितना पोटेंशियल है, कितना उसमें voltage प्रोड्यूस हो रहा है, उन दोनों के बीच का पोटेंशियल चार्जेस का डिफरेंस। हमने इसके ऑलरेडी बहुत सारे पार्ट्स कवर कर लिए हैं, part one and part two, and this is your part three. तो तीसरा लेक्चर है इस चैप्टर का, इसके पहले के पार्ट्स को देखना भी ना भूलिएगा। तो इलेक्ट्रिक चार्ज एंड current, हमने इसको ना पहले ही इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में पढ़ लिया है। इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है? एक्सेस और deficiency of electron is known as electric charge. एक छोटा सा मैं आपको इसको फिर से रिवाइज करवा रही हूँ। क्यों रिवाइज करवा रही हूँ? क्योंकि इलेक्ट्रिक current जो है वो इलेक्ट्रिक चार्ज पर ही बेस्ड है बच्चों। तो सबसे पहले पॉइंट तो आपको याद रखना है कि इलेक्ट्रिक चार्ज क्या होता है। तो a charge is a physical entity which is defined by the excess और deficiency of electron on a body. किसी बॉडी पर कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं और कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, उसके हिसाब से हम कहते हैं कि वो एक चार्ज है। अब वो कौन से तरीके का चार्ज हो सकता है? तो दो तरीके के चार्ज होते हैं बच्चों, एक होता है पॉजिटिव चार्ज और एक होता है नेगेटिव चार्ज। अब हम किसे पॉजिटिव और किसे नेगेटिव कहते हैं?
जब किसी पॉइंट पर किसी पार्टिकल के या फिर कहीं पर किसी एटम में ज़्यादा नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं तो हम कहते हैं कि वो नेगेटिवली चार्ज्ड है। कैसा है? नेगेटिवली चार्ज। और अगर किसी पॉइंट पर किसी एटम पर जो है आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कम होते हैं, वो लूज कर देता है अपने इलेक्ट्रॉन, तो हम ये कहते हैं कि वो पॉजिटिवली चार्ज है। अब एटम के अंदर तो प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन दोनों ही होते हैं, लेकिन हम इलेक्ट्रॉन की संख्या से ही जानते हैं कि वो पॉजिटिवली चार्ज है या फिर नेगेटिवली चार्ज है। इसको डिटेल में समझना है बच्चों तो पिछला वीडियो जरूर देख लेना, जिसमें मैंने आपको पार्ट वन देख लेना, जिसमें मैंने आपको इलेक्ट्रिक चार्ज को डिटेल में समझाया है। अब एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इतना काफी है कि अगर चार्ज के बारे में पूछा जाए तो हम इतना डेफिनेशन जो है वो लिख दें। अब a glass rod rubbed with a silk cloth acquire positive charge. या फिर इससे और सिंपल एग्जांपल मैं आपको बताऊं, जब आप कॉम करते हो तो आपका जो कॉम रहता है, कंघी जो रहती है आपकी, जब आप उसको बालों में इस तरह से रब करते हो तो आपके बाल से कुछ चार्ज निकल करके आपके कंघी में आ जाते हैं, और वो चार्ज कौन से हो जाते हैं? वो चार्ज जो है वो आपके इलेक्ट्रॉन्स ही होते हैं। तो एक जगह इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो जाते हैं और एक जगह इलेक्ट्रॉन कम हो जाते हैं, जिसकी वजह से दो पॉइंट क्रिएट हो जाते हैं, पॉजिटिव और नेगेटिव। और पॉजिटिव नेगेटिव के बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जो कि हमने फिर से लास्ट वीडियो में पढ़ा था। अब इलेक्ट्रिक चार्ज के बारे में और बताएं तो इलेक्ट्रिक चार्ज की ऐसा यूनिट होती है कूलम, और which is equal which is equivalent to charge containing nearly six into ten to the power eighteen. ठीक है, तो कूलम जो होता है, वन कूलम की अगर बात करें तो एक कूलम का चार्ज मतलब उसके अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, उसके अंदर six into ten to the power eighteen electrons हैं। The total charge acquired by the body is the integral multiple of magnitude of charge on a single electron. This principle is called the quantization of charge. मतलब क्या है, सीधे सीधे शब्दों में अगर हम लिखें Q equals to N E, तो यहाँ से मुझे नंबर ऑफ चार्ज मिल सकते हैं। कैसे मिल सकते हैं? जहाँ पर N होगा आपका नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो कि एक होल नंबर है, E होता है चार्ज ऑन वन इलेक्ट्रॉन, जिसकी मदद से आप चार्ज की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं, और इसे कहते हैं हम क्वांटाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन। ठीक है, magnitude of charge on one electron, एक चार्ज पे कितना इलेक्ट, एक इलेक्ट्रॉन पर कितना चार्ज होता है, तो ये याद रखना है 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। ठीक है, चार्ज ऑन एन इलेक्ट्रॉन, तो एन इलेक्ट्रॉन में कितना हो जाएगा, तो n into one point six into ten to the power minus nineteen. Magnitude of charge on one proton, तो प्रोटॉन की वैल्यू को आप पॉजिटिव लेते हो तो हमने 1.6 point six into ten to the power minus nineteen coulomb लिख दिया। ठीक है, चलिए अब आ जाते हैं इलेक्ट्रिक current पर। चार्ज को मैंने इतनी जल्दी जल्दी फटाफट से इसलिए निकाल दिया क्योंकि पहले हम इसको बहुत डिटेल में समझ लिए हैं, एक बार रिवीजन करना जरूरी था। अब चार्ज क्या था बच्चों? चार्ज जो है वो है आपका इलेक्ट्रॉन्स का कंसंट्रेशन। जहाँ ज़्यादा है वो नेगेटिव चार्ज और जहाँ कम है इलेक्ट्रॉन्स वो पॉजिटिव चार्ज। अभी इलेक्ट्रॉन इधर से उधर क्यों जाते हैं? क्योंकि भाई जैसे आप उनको एनर्जाइज करते हो तो उनमें एनर्जी आ जाती है और जो फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं वो एटम से एटम जंप करते हैं। अब इनको हम एनर्जी कैसे देते हैं? तो हम एनर्जी देते हैं voltage की मदद से, पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करके, या मैं बोलूँ पोटेंशियल देके, इलेक्ट्रिकल पोटेंशियल देके। अब इलेक्ट्रिक पोटेंशियल क्या होता है? एक तरीके का फोर्स प्रोड्यूस करेगा, ईएमएफ प्रोड्यूस करेगा, जिससे क्या होगा बच्चों, जिससे कि फोर्स लगेगा इन चार्ज पे। ठीक है, पहले क्या हो रहा है, अगर आपने मान लीजिए फ्रिक्शन किया या पोलराइजेशन किया तो क्या होता है, ये चार्ज कोई रैंडम मोशन करते हैं। लेकिन जब आप उसे कंडक्शन करवाते हो, कंडक्शन मतलब एक राइट एक दिशा में जाना, एक डायरेक्शन में जाना, तो उसके लिए हम उसमें बैटरी लगा देते हैं। तो जैसे आपने उस पर बैटरी अप्लाई की तो सारे चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं, एक ही दिशा में जाना शुरू कर देते हैं, जिसको आप कहते हो कंडक्शन। क्यों जाना शुरू कर देते हो? कर देते हैं क्योंकि हमने उसमें फोर्स कर लगा दिया है। तो चार्जेस का किसी एक डायरेक्शन में फ्लो करना, ठीक है, जिसको अगर मैं बोलूं अगर टाइम के रिस्पेक्ट में, the rate of flow of charges in a conductor on a per unit area, तो उसे हम कहते हैं current. तो जो current, current का मतलब क्या होता है बच्चों, एक सीधे का सरल शब्दों में अगर मैं बताऊं तो किसी भी चीज का फ्लो करना। Current का मतलब क्या होता है? फ्लो करना। अब फ्लो करना मतलब कि जैसे एयर current, एयर current क्या होता है? हवा का फ्लो करना, ठीक है। वाटर current, वाटर current क्या होता है? पानी का बहना। उसी तरीके से जब मैं बोलूं इलेक्ट्रिक current तो इसका मतलब क्या? चार्ज का बहना। पहले चार्ज कैसे थे बच्चों? एक जगह पर थे, ठीक है। ये जो चार्ज थे वो यहाँ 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 थे। अब मैंने यहाँ पे उनको फोर्स लगा दिया। मैंने कैसे फोर्स लगाया? मैंने एक जगह पॉजिटिव पॉइंट क्रिएट कर दिया और एक जगह नेगेटिव पॉइंट क्रिएट कर दिया, जिसकी वजह से ये जो आपके इलेक्ट्रॉन्स थे, ठीक है, वो क्या होने लगे बच्चों? वो पॉजिटिव की तरफ दौड़ दौड़ के एक लाइन में आने लगे, ठीक है। तो जब ये इलेक्ट्रॉन्स बहना शुरू हो गए, ये इलेक्ट्रॉन को हम चार्ज बोलेंगे, तो जब ये चार्ज बहना शुरू हो गए तो इनके बहने से क्या प्रोड्यूस हुआ? Current प्रोड्यूस हुआ। तो इस current का डेफिनेशन क्या होगा? तो the rate of flow of electron और the rate of flow of charge with respect to time it in any cross section area of a conductor. अब कंडक्टर ही क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि कंडक्टर में ही चार्ज फ्लो हो पाएंगे, क्योंकि कंडक्टर में ही हमें फ्री इलेक्ट्रॉन मिलेंगे। जो फ्री होगा वही तो दौड़ लगाएगा, जो काम में बिजी है, जो बंधा हुआ है वो थोड़ी ना निकल पाएगा। तो इंसुलेटर में तो सारे इलेक्ट्रॉन पैक होते हैं, लेकिन कंडक्टर में फ्री होते हैं। थोड़ा सा आप उसको एनर्जी दो, मतलब क्या, voltage लगाओ तो क्या होगा, फोर्स लगेगा, सारे इलेक्ट्रॉन्स, सारे चार्ज कैरियर्स बहना शुरू हो जाएंगे। तो it is defined as the rate of flow of electric charge through any cross section of a conductor, ठीक है। तो rate of flow of electron through any Cross section of a conductor. तो किसी कंडक्टर के क्रॉस सेक्शन में बहने वाले चार्जेस को हम कहते हैं current. ठीक है, अब रेट है, that means कि किसी चीज पर डिपेंड कर रहा है, तो किस पर डिपेंड कर रहा है? यूनिट टाइम पर डिपेंड कर रहा है। तो current क्या हो जाएगा बच्चों? current होता है Q बाय टी। क्यों लिखा हमने Q T, Q by T क्यों लिखा? क्यों लिखा है? क्योंकि रेट टाइम पर डिपेंड करता है चार्ज का फ्लो होना। ठीक है, the rate of flow of charge with respect to time, और जिसके रिस्पेक्ट में भी कोई चीज बहती है उसको नीचे लेते हैं। तो भाई टाइम के रिस्पेक्ट में चार्जेस का बहना कि कितने टाइम में कितने चार्ज फ्लो कर रहे हैं, उससे प्रोड्यूस होता है current, इलेक्ट्रिक current. इसकी जो डायरेक्शन है वो हम कैसी लेते हैं? Opposite to flow of charge. अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं तो बहने वाला current का डायरेक्शन अपोजिट होता है। ऐसा क्यों होता है? ये हमने माना हुआ है, किसी चीज को स्टडी करने के लिए कन्वेंशनल डायरेक्शंस को माना जाता है फिजिक्स में। तो हमने यहाँ माना है कि current की जो डायरेक्शन है वो हमेशा पॉजिटिव से नेगेटिव होती है। मैं एकदम हिंदी में इसलिए लिख रहा हूँ ताकि आपको याद रहे। पॉजिटिव साइन से नेगेटिव साइन तक लेते हैं, और जो कि कन्वेंशनल डायरेक्शन है, हमने ऐसा डिसाइड किया है, माना है, क्योंकि हम उसे देख तो सकते नहीं हैं, लेकिन स्टडी करने के लिए हमने, हमें पता है कि एक डायरेक्शन में जाता है, तो उस डायरेक्शन को हमने पॉजिटिव से नेगेटिव डायरेक्शन मान लिया। तो if Q is the amount of the charge flow through the conductor in time t, then electric current will be Q by T. Q को हम क्या लिख सकते हैं? तो अभी हमने पिछले थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि चार्ज क्या होता है, तो चार्ज इक्वल्स टू होता है Q इक्वल्स टू होता है N into E, है ना? N is the whole number and E is charge on one electron. तो हमने वही वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी, तो क्या हो जाएगा ये N E अपॉन T। तो इलेक्ट्रिक current का एक फॉर्मूला यहाँ से हमें मिल जाएगा, where N is the number of electron flowing through the conductor. N जो है नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ठीक है बच्चों, तो the rate of flow of charge with respect to time is current, ये बात आपको याद रखनी है। अब बात करें हम इसकी एस आई यूनिट की, तो ये है sir Ampere, Andre Marie Ampere, जो कि 1775 में जन्मे थे और 1836 में इनका देहांत हुआ। इन्होंने हमें इस, आ, इसकी यूनिट प्रोवाइड करी थी। तो ऐसा unit of electric current is ampere, जो कि इनके ऑनर में दी गई क्योंकि उन्होंने इस क्वांटिटी को पता लगाया था। तो current की जो यूनिट होती है वो होती है एम्पियर, और ये एक स्केलर क्वांटिटी है। क्या है बच्चों, ये स्केलर क्वांटिटी है जिसमें दिशा का कोई महत्व ज्यादा नहीं है, बस current बह रहा है, चार्ज फ्लो कर रहा है, ये हमें पता होता है। तो इस चार्ज का बहना एक स्केलर क्वांटिटी आपको देता है। क्योंकि मैंने अभी यहाँ डायरेक्शन को बताया क्या, इसको मैंने बताया कन्वेंशनल डायरेक्शन, ठीक है, जिसपे फोर्स लगाओगे तो वो एक किसी पर्टिकुलर डायरेक्शन में जाएगी। ठीक है, अब ये तो हो गया इलेक्ट्रिक current. अब देखिए कि एक छोटा सा ऐसा पूछा जाता है कि डिफाइन वन एम्पियर, तो वन एम्पियर को कैसे डिफाइन करोगे आप? तो वन एम्पियर निकालना है अगर मुझे, तो मुझे पता है कि ये होता है क्यू बाई टी। तो वन एम्पियर कब आएगा? जब मैं एक कूलम के चार्ज को एक सेकेंड में फ्लो करवाऊँगी तो उससे क्या प्रोड्यूस होगा? उससे प्रोड्यूस होगा one ampere charge. When one coulomb of charge flows through any cross section of conductor in one second, जब एक कूलम का चार्ज जो है वो किसी भी क्रॉस सेक्शन में एक सेकेंड में बहता है, then electric current flowing through it is said to be one ampere. तो किसी भी क्रॉस सेक्शन एरिया में अगर एक कूलम का चार्ज जा रहा है, ठीक है, चार्ज क्या है, one coulomb of charge flow कर रहा है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा बच्चों? इसका मतलब ये कि उसमें एक एम्पियर current बहेगा। और अभी हमने पिछले ही कुछ स्लाइड्स में आपको मैं फिर से दिखाना चाहती हूँ कि अभी जब हमने, अ, सॉरी चार्ज के बारे में पढ़ा तो हमने यहाँ पे एक चीज़ बताई थी which is equivalent to charge contained in nearly six into eighteen electron। एक कूलम का चार्ज में इतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। ठीक है बच्चों, तो यहाँ से हमें दोनों चीज़ें पता चली। तो इलेक्ट्रिक current का वन एम्पियर को कैसे डिफाइन करेंगे, तो one kilo, one coulomb in one second is one ampere, इसकी यूनिट होती है वन एम्पियर। अब कभी-कभी क्वेश्चन में मिली एम्पियर, माइक्रो एम्पियर दिया होता है, तो we need to convert it into S I unit. तो मिली को करेंगे तो ten to the power minus three कर देना है, माइक्रो एम्पियर है तो ten to the power minus six आपको उसमें लिखना होगा और वो माइक्रो एम्पियर एम्पियर में कन्वर्ट होगा। अब डायरेक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक current, तो जैसा मैंने आपको बताया कि कन्वेंशनल डायरेक्शन क्या होती है current की, पॉजिटिव से नेगेटिव, मतलब पॉजिटिव से निकल देगा current और नेगेटिव में जाएगा। जैसे जैसे आपके इलेक्ट्रॉन कैसे फ्लो होंगे, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव है तो वो पॉजिटिव की खोज में जाते हैं बच्चों, तो ये पॉजिटिव की खोज में पॉजिटिव साइड पर जाते हैं इलेक्ट्रॉन्स, और जिनके कारण अपोजिट डायरेक्शन में कौन प्रोड्यूस होता है, current which is flows from positive terminal to the negative terminal. तो the direction of the electric current is taken as opposite to the direction of the flow of electron, that means the negative charge. अब देखो हमें नहीं मालूम इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ फ्लो कर रहे हैं, हमें बस इतना पता है कि इसके फ्लो से अपोजिट डायरेक्शन का हमें current लेना है, तो इसको हमने मान लिया कि इनका जो डायरेक्शन होगा वो पॉजिटिव से नेगेटिव होगा। In electric circuit, the current flowing from, flows from positive terminal of the cell to the negative ter-, terminal. जब भी किसी भी इलेक्ट्रिक सर्किट को आप पढ़ोगे तो आपको एक बात याद रखनी है कि सर्किट को जब हम बनाना सीखेंगे तो हम एक बात को सीखेंगे बच्चों कि current जो है वो हमेशा पॉजिटिव से निकलेगा और नेगेटिव पे पहुंचेगा। ये बात हमें याद रखनी है कि current जब भी फ्लो करता है, हमारी बैटरी में दो टर्मिनल होते हैं, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव। सेल तो आप सभी ने यूज किया होगा, उसमें भी आपने देखा होगा। तो जब इस सेल को कनेक्ट करोगे तो इससे current फ्लो करेगा, फ्लो करेगा तो डायरेक्शन क्या होगी, पॉजिटिव से negative. Flow of charge inside a wire. Now this is a very important question. Why it is, it is important? क्योंकि हमने देख लिया कि हाँ कि current फ्लो कर रहा है, कहाँ से फ्लो कर रहा है। तो पहली बात तो जो current फ्लो करता है वो कंडक्टर के थ्रू करता है, ठीक है। अब कंडक्टर में ऐसी क्या चीज़ होती है कि इसमें current फ्लो करने लग जाता है? तो हमने पता, हमें पता है कि हर एक मैटर जो है वो छोटे-छोटे मॉलिक्यूल से मिलकर के बना है और हर एक मॉलिक्यूल के अंदर बहुत सारे नंबर ऑफ एटम्स हैं। हर एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन्स हैं, प्रोटॉन्स हैं। अब अलग-अलग मटेरियल के इलेक्ट्रॉन, अ, जो होते हैं वो उससे अलग-अलग तरीके से जुड़े होते हैं। जैसे इंसुलेटर की बात करोगे तो उनके जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो उनके न्यूक्लियस से बहुत टाइटली बाउंड होते हैं, लेकिन जब कंडक्टर की बात करो तो कंडक्टर के आउटर मोस्ट शेल में फ्री इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। इन इलेक्ट्रॉन को थोड़ा सा एनर्जी देते हैं तो ये जंप करना शुरू कर देते हैं। किस तरह से? तो बच्चों यहाँ पर एक, अ, डायग्राम मैं आपको इंडिकेट करना चाहती हूँ। हमने यहाँ पर एक बैटरी लगाई, तो बैटरी लगाने से क्या हुआ, ये आप देख रहे हो कि ये जो इलेक्ट्रॉन है वो जंप कर करके क्या कर रहे हैं, एक जगह से दूसरे जगह जा रहे हैं और बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल तक पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। Inside a solid the atoms are packed together very closely to each other, ठीक है। ये हमें बहुत अच्छे से पता है कि किसी भी कंडक्टर के अंदर अगर आप एटम्स की बात करोगे तो ये एटम बहुत पास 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 एक दूसरे से क्लोजली टाइट होते हैं। अब इनके बाहर हर एक एटम में एक फ्री फ्री इलेक्ट्रॉन होता है। ये इलेक्ट्रॉन बहुत ही एनर्जी से भरे हुए रहते हैं और ये बहुत लूजली बाउंड होते हैं और क्या होता है, थोड़ी एनर्जी देते हैं तो ये क्या करते हैं, जंप करना, इधर से उधर जाना, एटम टू एटम शुरू हो जाते हैं। तो but electrons are able to travel through the solid crystal as if they were in vacuum. अगर हम इन्हें वैक्यूम में रखते हैं तो क्या होता है, इलेक्ट्रॉन आसानी से ट्रैवल करना शुरू कर देंगे। अब यहाँ तक तो हमने ये बात समझ ली कि सॉलिड के अंदर एटम्स हैं, एटम्स के बाहर जो है हमारे इलेक्ट्रॉन हैं जो कि मूव करते हैं। आखिर ये मूव क्यों करने लग जाते हैं? अब देखिए, ये रहा आपका सॉलिड, ठीक है। अब ये जो फ्री इलेक्ट्रॉन यहाँ पर बैठे हुए हैं, मैं इलेक्ट्रॉन इस तरह से बना देती हूँ, ठीक है। ये क्या करते हैं बच्चों, इस तरह से रैंडम मोशन करते हैं, ठीक है। कुछ इलेक्ट्रॉन यहाँ वहाँ इस तरह से जाते हैं, लेकिन जैसे ही यहाँ पर आप पोटेंशियल अप्लाई करते हो, इन सभी को वेलोसिटी मिलती है। और वेलोसिटी क्या है बच्चों, एक वेक्टर क्वांटिटी है। मतलब कि जब किसी चीज़ को एक ड्रिफ्ट वेलोसिटी आप देते हो तो वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में मूव करना शुरू कर जाता है। तो हर एक इलेक्ट्रॉन क्या किस तरह से चलता है बच्चों, मान लीजिए कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन जो है ये बहना शुरू होंगे, ठीक है। अब क्यों बहना शुरू हो रहा है, क्योंकि हमने पॉजिटिव से नेगेटिव यहाँ पर टर्मिनल पर एक बैटरी लगा दी है, ये मैंने बैटरी लगा दी, ठीक है। और प्यारे तरीके से बना देते हैं, यह पॉजिटिव और ये नेगेटिव टर्मिनल। अब क्या होता है, जैसे हम पॉजिटिव से नेगेटिव टर्मिनल पर यहाँ बैटरी लगाते हैं तो एक तो होता है इलेक्ट्रो, अ, आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड के कारण मोशन, और दूसरा आप बैटरी के सेंस में अपन समझते हैं। ये बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल है, इसका मतलब कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन्स कम है और यहाँ पर क्या है, इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा है, ठीक है।
अब आपको पता है कि इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो एक रिपल्शन फोर्स प्रोवाइड करते हैं, आगे की ओर धक्का देंगे। तो जैसे हमने बैटरी पर यहाँ पर नेगेटिव दे दिया तो यहाँ से एक तरीके का फोर्स जो है ये इलेक्ट्रॉन पर लगेगा। अब इस यहाँ पर क्या होगा, जैसे ही ये फोर्स यहाँ पर आया तो इस इलेक्ट्रॉन की जो एनर्जी थी वो इसको मिली, इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी इसको मिली। इस तरह से ये एक वेलोसिटी का एक्सचेंज करते हुए, ठीक है, सब पे हम क्या कर रहे हैं, सबकी स्पीड बढ़ाते जा रहे हैं और ये सारे के सारे फिर एक डायरेक्शन में मूव करेंगे। और ये एक डायरेक्शन कौन सी है, नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ। और क्यों नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ आ रहे हैं भाई, यहाँ पर ज्यादा नंबर ऑफ पॉजिटिव चार्ज है और यहाँ पर ज्यादा नंबर ऑफ नेगेटिव चार्ज हैं। तो ये इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, ये जो इलेक्ट्रॉन है ये पॉजिटिव की तरफ एक अट्रैक्शन फील महसूस करेंगे और इसलिए ये इस तरफ आएंगे। यहाँ पे क्या है बच्चों, यहाँ पर आपका ऑलरेडी नेगेटिव है। नेगेटिव क्या करेगा, रिपल्सिव फोर्स लगाएगा इन इलेक्ट्रॉन्स पर, उन्हें आगे की तरफ रिपल करता जाएगा। ये रिपल्सिव फोर्स लगता जाएगा, लगता जाएगा और फिर एक ड्रिफ्ट स्पीड के साथ में ये जो इलेक्ट्रॉन है ये कहाँ जाते हैं बच्चों, इस पॉजिटिव टर्मिनल की तरफ मूव करते हैं, जिससे हम कन्वेंशनली ये मानेंगे कि डायरेक्शन ऑफ current जो है फिर पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ होगा अगर इलेक्ट्रॉन नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ होता है। ठीक है, अब ये ऐसा क्यों होता है, ये दोनों कंडीशन, ये अजीब सा कन्वेंशन क्यों माना गया है, क्योंकि हमने स्टडी करने के लिए किया। हुआ ये था कि भाई बेंजामिन फ्रैंकलिन ने ये बताया कि पॉजिटिव चार्ज के फ्लो करने से आ, ये current फ्लो करता है। फिर उसके बाद थॉमसन जी आए, उन्होंने बोला कि मैंने आपकी थ्योरी का ही यूज़ किया, लेकिन मुझे पता चला कि नेगेटिव चार्जेस की वजह से होता है। हालांकि कुछ भी ले लो, फर्क कोई नहीं पड़ रहा था, इसलिए हमने कन्वेंशनल डायरेक्शन मान ली पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ। ठीक है, तो when a steady current flows in a conductor then the electron in it moves with a certain average drift speed. Drift speed का मतलब होता है the constant speed of electron inside the conductor with which they move under the effect of external electric supply. मतलब कि एक कांस्टेंट स्पीड के साथ ये इलेक्ट्रॉन जो है ये पूरे सर्किट में मूव करते हैं, एक के बाद एक के बाद एक ये स्पीड, ये एनर्जी उनको मिलती जाती है और कांस्टेंट स्पीड से, जिस स्पीड से आप ये देख रहे हो एक स्पीड के साथ ये इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे, जिससे कि एक आपका स्टडी current आपको मिलता है। ठीक है, अब कितना टाइम लगता है, the average drift speed is ten to the power minus four metre per second. The flow of charges produces the current in a wire. और इन्हीं इलेक्ट्रॉन के फ्लो के कारण जिनका स्पीड कितना है ten to the power minus four metre per second, इस स्पीड के साथ जब इलेक्ट्रॉन जाते हैं तो इससे current प्रोड्यूस होता है। ठीक है, अब बात करें एम्पियर की, तो वन एम्पियर मतलब one coulomb upon one second, यह भी हम देख ही चुके हैं। अब भाई अगर मुझे current के बारे में समझ में आ गया है कि कंडक्टर में फ्री इलेक्ट्रॉन है, उन फ्री इलेक्ट्रॉन को फोर्स दे दो तो वो एक डायरेक्शन में फ्लो करना चालू कर देते हैं, and the rate of flow of charge with respect to time is current, जिसको नापने के लिए मैं एम्पियर का यूज करती हूँ।
लेकिन अगर मुझे इसका कोई मेजरमेंट डिवाइस मिल जाए, मेजरिंग डिवाइस मिल जाए तो बहुत अच्छा है। तो ये जो मेजरिंग डिवाइस है वो होता है एमीटर। एम मीटर से समझ लीजिए कि जो एम्पियर को मापे वो मीटर, एम्पियर को मापे मतलब कि जो current की वैल्यू को नापे। तो एम्पियर के मेजरमेंट के लिए या एम current के मेजरमेंट के लिए हम एमीटर का यूज करते हैं। तो ammeter is a measuring device which is use to measure the amount of current. किसी सर्किट में कितना current फ्लो कर रहा है। तो भाई ये जो एमीटर्स हैं ये दो तरीके के आते हैं आजकल, डिजिटल और एनालॉग। ये एनालॉग एमीटर है और जिसमें हम यहाँ पर गैल्वेनोमीटर या फिर एक मैग्नेटिक नीडल का यूज करते हैं, जो कि इलेक्ट्रिक फील्ड के अकॉर्डिंग मैग्नेट मूव करके हमें बताती है कि कितना आपका वोल्ट current की वैल्यू आई है। इसके अलावा डिजिटल भी होते हैं जिसमें हमें डायरेक्ट डिजिट के फॉर्म में पता चल जाता है कि कितना एम्पियर current हमारे सर्किट में फ्लो कर रहा है। तो it is an instrument to measure the electric current in a circuit, it is always connected in series. अब मेन बात यह है कि यह हमेशा सीरीज में कनेक्टेड होता है। ये कभी भी आप किसी भी सर्किट में लगाओगे तो दो तरीके के कनेक्शन होते हैं बच्चों। मान लीजिए कि ये एक बल्ब लगा हुआ है, मुझे चेक करना है कि इस बल्ब में कितना current जा रहा है, तो इसके लिए यहाँ पर जो मैं अमीटर लगाऊंगी वो मैं उसके साथ में कैसा लगाऊंगी बच्चों, सीरीज में लगाऊंगी, ठीक है, ना कि मैं इसको इस तरह से इसके साथ लगाऊंगी। इस तरह के कनेक्शन को हम कहते हैं पैरेलल कनेक्शन, ठीक है, और ये कनेक्शन कहलाता है सीरीज कनेक्शन। तो हमेशा एमीटर को सीरीज में लगाया जाता है। क्यों लगाया जाता है? क्योंकि भैया ये जो आपका एमीटर है वो आपके current की वैल्यू को देता है और current जो है वो सीरीज में समान रहता है, बढ़ता नहीं है। यहाँ पे अगर पैरेलल की बात करें तो पैरेलल में voltage को नापने के लिए वोल्ट मीटर को लगाया जाता है और वोल्ट मीटर जैसा नाम से समझ में आ रहा है एक ऐसा डिवाइस जो कि voltage के मेजरमेंट के लिए यूज होता है। तो बच्चों यहाँ से दोनों चीजें आपके I hope clear हो गई होगी कि एमीटर को हमेशा सीरीज में लगाते हैं। क्यों लगाते हैं? क्योंकि सीरीज में current की वैल्यू हमेशा सेम रहती है। पैरेलल मतलब कि अगर बहुत सारे रास्ते बना दोगे तो current तो एक बहते पानी की तरह है, वो बह जाएगा और उसकी वैल्यू कम हो जाएगी। तो हमें तो भैया एग्जैक्ट वैल्यू चाहिए है, इसलिए लोड के साथ हमेशा इसको कैसे लगाया जाता है बेटा, सीरीज में। अब लोड क्या होता है, जो इसका यूज कर रहा है, जैसे बल्ब इस current का यूज कर रहा है तो वो इसके लिए लोड है। तो लोड के साथ हमेशा हम इसको कैसे लगाएंगे बच्चों, इसे हमेशा सीरीज में लगाया जाता है। The electric current flow in a circuit from the positive terminal to the negative terminal of the cell through the bulb and the ammeter. ठीक है, चलो अब यहाँ पे वो सर्किट के बारे में आपको बता रही थी। अब इसके बाद इसमें न्यूमेरिकल प्रॉब्लम कैसे आती है फटाफट से देख लेते हैं। अब यहाँ पे आपको वैल्यू दी हुई है current की। A current of 150 milli ampere flows through the circuit for 2 minute, find the amount of charge that flows through the circuit. अब आपको क्या पता है, आपको दिया हुआ है जो जो वो लिख लीजिए। सबसे पहले current दिया हुआ है 150 मिली एम्पियर, मिली को एम्पियर में कन्वर्ट कर लीजिए, 150 into ten to the power minus three ampere.
अब टाइम दिया हुआ है आपको टू मिनट्स, मिनट को आप सेकंड में कन्वर्ट कर लीजिए तो टू इंटू सिक्सटी सेकेंड्स। सारी चीज़ों को हम ऐसा यूनिट में कवर कर लें। अब आ, मुझे पता है आई और टी और मुझे क्या निकालना है, चार्ज। चार्ज को हम क्यू से रिप्रेजेंट करते हैं। अब मुझे बहुत अच्छे से पता है क्यू क्या होता है, तो I इक्वल्स टू होता है क्यू बाय टी, ठीक है, या फिर हम I इक्वल्स टू लिख सकते हैं या Q इक्वल्स टू लिख सकते हैं I into T equals to Q. तो I की वैल्यू क्या दी होती है बच्चे अपने को, 150 fifty into ten to the power minus three, और ये हो जाएगा आपका 120 इक्वल्स टू क्यू, ठीक है। हम इसकी वैल्यू इसको लिख सकते हैं, उसको और सॉल्व कर लें तो ये हो जाएगा 15 इंटू ट्वेल्व, ठीक है, अपॉन टेन कर दिया मैंने इसको, सॉरी मल्टीप्लाइड बाय टेन कर दिया, तो वही बात हो जाएगी। एक सेकेंड ना, मैं क्या लिखना चाह रही हूँ, आप सोच रहे हैं मैम पता नहीं क्या कर रही हैं, तो फिफ्टीन इंटू मैं इसको टेन लिख रही हूँ और यहाँ से इसको ट्वेल्व इंटू टेन लिख रही हूँ, डिवाइडेड बाई हो जाएगा ten to the power minus sorry ten to the power three, ठीक है। अब ये देखो, ये बन गया आपका fifteen into twelve into ten to the power two और ये हो जाएगा टेन टू the power three, तो ये बचा टेन, ये हो जाएगा फाइव टू फाइव थ्री। अब देखो कितना इजी कैलकुलेशन हो गया, तीन से थर्टी सिक्स, तो थर्टी सिक्स कूलम का चार्ज जो है यहाँ पर बह रहा है। इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, है ना इजी। चलिए, तो इस तरह से हमने क्वेश्चन लिखा और ये आपके one by one by one by one आप सारी चीज़ें देख सकते हो, ठीक है। कुछ मिस्टेक की है शायद मैंने कैलकुलेशन में, एटीन सी आ रहा है, मेरा कुछ गड़बड़ हो गया, कोई बात नहीं। चलो, a total of six into ten to the power forty six electron flow through a current carrying conductor when connected through an external power supply for twenty second. अब देखो यहाँ पर आपको दिया हुआ है कि six into ten to the power forty six electron जो है, ठीक है, वो कहाँ बह रहे हैं बच्चों, वो बह रहे हैं, कहाँ बहेंगे, कंडक्टर में ही बहेंगे, ठीक है। कितनी देर के लिए बह रहे हैं, तो ये आपको नंबर दिया हुआ है किसका, इलेक्ट्रॉन्स का, जो बह रहे हैं ट्वेंटी सेकेंड्स के लिए। Find the value of current in the conductor. अब आपको current की वैल्यू निकालनी है। अब देखिए यहाँ पर आपको क्या दिया हुआ है, इलेक्ट्रॉन्स की वैल्यू दी हुई है। अब हमें यहाँ पे एक चीज़ में फंसा दिया उन्होंने कि current निकालो। अब current का फॉर्मूला मुझे पता है Q बाई टी होता है, लेकिन मुझे Q निकालना पड़ेगा, तो Q इक्वल्स टू क्या होता है, N इंटू ई होता है। अब यहाँ से N की वैल्यू बच्चों आपको दी हुई है जो कि है six into ten to the power forty six, और इलेक्ट्रॉन के ऊपर एक के ऊपर चार्ज कितना होता है, तो one point six into ten to the power minus nineteen coulomb जो है ये एक इलेक्ट्रॉन पर आपका चार्ज होता है। तो यहाँ से हमें Q की वैल्यू मिल जाएगी। जैसे Q की वैल्यू मिलेगी हम यहाँ पे पुट करेंगे और आंसर हमारे सामने आ जाएगा। तो देखिए उसी तरीके से हमने सारी चीज़ें सॉल्व की हुई है। हमें सबसे पहले तो n पता है कि इतने इलेक्ट्रॉन्स हैं, t पता है, तो सबसे पहले हम q निकालेंगे। तो q की वैल्यू कैसे निकलेगी बेटा, six into ten to the power forty six into one point six आपने किया, अब जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो आपकी आई की जो वैल्यू है वो निकल जाएगी 4.8 point eight into ten to the power twenty six ampere. Clear है? आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए कुछ इस तरह से। क्लियर है बच्चों? बहुत इजी इजी क्वेश्चंस है। आगे चलेंगे। दिव्या एक नाम की बच्ची है, उसके टीचर ने एडवाइस किया उसे कि clean the ends of the connecting wire before connecting them in a circuit. She wants to know why should the ends be cleaned. अब देखो, कोई भी कनेक्टिंग वायर है अगर, है ना, अगर सिंपल वायर की बात करें तो उसके ऊपर एक इंसुलेटिंग लेयर होती है, प्लास्टिक का कवर होता है। अगर आपको उसको किसी सर्किट में लगाना है जिससे current फ्लो करे तो आपको उस इंसुलेशन को हटाना पड़ेगा। दूसरी चीज़, हमें मॉइस्चर या ऐसी कोई भी चीज़ उस पर नहीं करनी है जिससे कि लीकेज हो जाए current का, क्योंकि पानी वगैरह से क्या होता है बच्चों, current लीकेज होता है, स्पार्क प्रोड्यूस हो जाता है। इसलिए उसके टीचर ने एडवाइस किया है कि जब भी आप किसी भी कनेक्टिंग वायर को, चाहे वो इस फॉर्म में हो, चाहे कनेक्टिंग के फॉर्म में हो, चाहे उसमें इस तरह से लीड निकली हुई वायर्स हों, ठीक है, दोनों तरीके के वायर्स को हमें क्लीन करके रखना चाहिए ताकि हम current के लॉस को, स्पार्क से बच सकें। तो इस वजह से प्रोटेक्शन के लिए हमें ये दोनों चीज़ें करनी चाहिए। और दूसरी चीज़, अगर इंसुलेटिंग वायर हो और अगर डायरेक्ट उसको छील के यूज़ कर रहे हो तो वो इसलिए यूज़ करते हो ताकि ऊपर के कवर को आप हटा पाओ, इंसुलेशन को हटा पाए। अब आ जाती है बारी electric circuit and its symbols की। इलेक्ट्रिक सर्किट क्या होता है? तो सिंपल सी शब्दों में देखो कि इलेक्ट्रिक सर्किट हर जगह है, चाहे आप अपने फैन की बात करो, चाहे आप ट्यूबलाइट्स की बात करो, वॉशिंग मशीन की बात करो, तो ये सभी के अंदर इलेक्ट्रिक सर्किट है। या मोबाइल फ़ोन की बात करो, सब में इलेक्ट्रिक सर्किट है क्योंकि सभी में current फ्लो करता है। तो आखिर ये इलेक्ट्रिक सर्किट होता क्या है, इसको कैसे एक्सप्लेन किया जाता है? अब आप सभी को पता है कि सर्किट में current फ्लो करता है, सर्किट के बिना current फ्लो नहीं कर सकता। तो सबसे पहले सर्किट को जानना जरूरी है कि सर्किट आखिर बनता कैसे है। तो ये जो इलेक्ट्रिक सर्किट होता है ना, इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारी चीज़ों को मिला करके एक इलेक्ट्रिक सर्किट तैयार होता है। जैसे कि अगर मैं बहुत सारी चीज़ों की बात करूं तो सबसे पहले तो मुझे चाहिए कंडक्टिंग वायर्स। कंडक्टिंग वायर क्यों चाहिए? क्योंकि अगर current को फ्लो करवाना है मुझे तो एक कंडक्टर चाहिए होगा, तो कंडक्टिंग वायर इसमें होता है। दूसरी चीज़ इसमें होती है स्विच, क्योंकि अगर जब तक आप स्विच ऑन ऑफ नहीं करोगे तो current फ्लो कैसे करेगा? बंद करना है current को फ्लो करवाना तो स्विच तो चाहिए। फिर होती है बैटरी, भैया जिसके कारण आपका current बनता है, फ्लो करता है, वो भी तो लगाना पड़ेगा बैटरी, ठीक है। और फिर होता है लोड। लोड मतलब कि आपका बल्ब या टीवी, फ्रिज, जिससे भी आप ये इसको चला रहे हो ये, ठीक है। तो ये सारी चीजें होती हैं। और हर एक कंडक्टिंग वायर के अंदर resistance होता है, जिसको आप रजिस्टर सेट भी कहते हो। अब ये क्या होता है बच्चों, ये हम आगे समझेंगे, ठीक है। तो इन सारी चीजों से मिलकर के एक इलेक्ट्रिक सर्किट आपका इस तरह से तैयार होता है। ठीक है, अगर मैं इसको यहाँ से रफ करूँ और एक आपको इलेक्ट्रिक सर्किट बना करके बताऊँ तो कुछ इस तरह का ये इलेक्ट्रिक सर्किट आपके सामने होता है। ठीक है, चलो तो ये हो गया आपका एक बल्ब जिसका सिंबल हम कुछ इस तरह से लेते हैं। मैं अभी आपको डिटेल में समझाऊंगी कि सारी चीज़ों के सिंबल क्या-क्या होते हैं। तो यहाँ पर हम एक स्विच भी लगा देते हैं। ठीक है, तो ये होता है इलेक्ट्रिक सर्किट। तो इलेक्ट्रिक सर्किट मतलब जिससे current फ्लो करे, और current को फ्लो करने के लिए ज़रूरी है कि सर्किट जो है वो क्लोज्ड होना चाहिए। तो एक डेफिनेशन हमारे पास निकल के आती है कि it is a closed path through which a current flows. तो एक इस तरीके का क्लोज्ड ये पाथ है जिससे current फ्लो करता है, और ये जो क्लोज्ड पाथ है वो कंडक्टिंग मटेरियल का बना होता है। तो अब डेफिनेशन क्या हो गई बच्चों? It is a closed path made up of conducting material through which current passes, या फिर थ्रू विच current फ्लोज। क्या बोला मैंने? It is a closed path of a conducting material through which current flows, जिससे current फ्लो करता है, इसे हम कहते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट। ठीक है, तो इलेक्ट्रिक सर्किट के बारे में इतना जाने अब अभी हम। ठीक है, तो a closed and continuous path through which the electric current flows is known as electric circuit. It has various component. जैसा मैंने आपको बताया, इसमें होता है अ सोर्स ऑफ current जैसे कि सेल और बैटरी। ठीक है, फिर होता है लोड, एक स्विच होता है, फ्यूज होता है, all connected through connecting wire. और ये जो कनेक्टिंग वायर की बात की जा रही है वो होते हैं कॉपर के wire. The wires are generally made up of copper. ठीक है, चलिए अब बात करते हैं इलेक्ट्रिक सर्किट की। तो जो इलेक्ट्रिक सर्किट है ना बच्चों, इसको आप दो तरीके के समझ सकते हो, मतलब इनके जो टाइप है ना ये दो होते हैं। इनको हमने दो टाइप में डिवाइड किया है। एक होता है क्लोज्ड इलेक्ट्रिक सर्किट, ठीक है, सर्किट को मैं शॉर्ट में एसकेटी लिख दे रही हूँ, ठीक है, और एक होता है ओपन सर्किट। अब ये एक ओपन क्लोज कैसे हो जाता है? तो हमने वहां पर एक चीज बताई थी आपको कि इसमें बहुत सारे कंपोनेंट होते हैं और एक स्विच भी होता है। तो देखो, एक सर्किट जिसमें ये बैटरी लगी हुई है, अब ये सिंबल बताऊंगी अभी आगे मैं, है ना। फिर उसके बाद यहाँ पर एक बल्ब लगा दिया मैंने और यहाँ पर एक स्विच, और आसानी समझाने के लिए मैंने यहाँ पे स्विच लगा दिया है, ठीक है, और ये बल्ब। अब बैटरी लगाई तो current फ्लो करेगा, और अभी हमने पिछले क्लासेस में पढ़ा था current कहाँ से कहाँ जाएगा, पॉजिटिव से नेगेटिव। लेकिन ये क्या, आगे का तो रास्ता खुला हुआ है, आगे नहीं जा पाएगा। तो इस तरीके के सर्किट को हम कहते हैं ओपन सर्किट। क्या कहते हैं बेटा? ओपन सर्किट, जिसमें current जो है आपका बैटरी के एक पॉजिटिव एंड से नेगेटिव एंड पर नहीं आ पाता, तो इसमें कोई current फ्लो नहीं करता।
फिर होता है आपका इस तरह के का सर्किट, जिसमें स्विच की कंडीशन कैसी होती है बच्चों, कुछ इस तरह से होती है। तो इस तरह के स्विच में क्या होगा बच्चों, आप देखो अगर इस तरह के का सर्किट है तो अब current आया, यहाँ से गया, यहाँ से गया, बल्ब को इसने ग्लो किया और फिर ये बैटरी के नेगेटिव साइन तक पहुंच गया। तो इसका मतलब ये कौन सा सर्किट कहलाएगा, ये कहलाता है आपका क्लोज्ड सर्किट। ठीक है, तो जब स्विच ओपन होता है, यहाँ पे स्विच क्या है, ओपन, तो सर्किट आपका ओपन सर्किट, और जब स्विच क्लोज्ड होता है तो आपका जो सर्किट है वो क्लोज्ड सर्किट बन जाता है। तो इसे कहते हैं सर्किट। तो when the key is closed then the circuit is closed, closed is called as closed circuit. This means that the current would flow through the circuit और टू ऑपरेट द डिवाइस। मतलब कि जस्ट आपका की जो है, की या फिर आप बोल सकते हो स्विच, ये जो की है इसे हम क्या कह सकते हैं बच्चों, इसे आप स्विच भी कह सकते हो। तो ये जो स्विच है जब ये क्लोज रहती है तो current फ्लो करता है, ऑपरेट हो जाएगा डिवाइस, लेकिन जब ये की ओपन रहती है, मतलब स्विच आपका ओपन रहेगा, तो इस केस में जो सर्किट है वो आपका ओपन सर्किट कहलाएगा। क्लियर है? अब बारी आती है कि सर्किट का डायग्राम कैसे बनाया जाता है। तो बच्चों अभी तो मैं आपको सिंपल बता दूं कि सर्किट डायग्राम ये होता है। अब यहाँ इस डायग्राम में देखो बच्चों कि लाइट का बल्ब मुझे इतना सुंदर बनाना पड़ेगा, स्विच ऐसा बनाना पड़ेगा, बैटरी ऐसी बनानी पड़ेगी। अब इतना सब कुछ मैं बनाऊंगा तो मेरे एग्जाम में मेरे इतने सुंदर अगर मान लीजिए मेरी ड्राइंग नहीं है तो मेरा सर्किट तो अच्छा नहीं लगेगा ना। तो इसीलिए हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक सर्किट बनाने के लिए सबसे पहले इसके सिंबल्स पढ़ लेते हैं। जैसे इलेक्ट्रिक सर्किट के जो भी कंपोनेंट है, जो बेसिक कंपोनेंट है, हालांकि सर्किट में तो बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं जिनके सिंबल भी बहुत सारे होते हैं, लेकिन जो बेसिक हमारा काम चलाऊ टाइप का सर्किट होता है उसमें कौन-कौन से कंपोनेंट है, तो ये है। जैसे सबसे पहला है इलेक्ट्रिक सेल। तो सेल कैसी होती है, अभी हमने आपको दिखाया सेल, एक सिंपल सेल जो आप अपने टॉर्च में वगैरह में यूज करते हो। तो ये सेल का काम क्या होता है, provide potential difference between two point. अब इस सेल को कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, कुछ इस तरह से, कुछ इस तरह, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेल, क्लियर है। अब बैटरी, अब बैटरी और सेल में क्या फर्क है, तो combination of cells are battery, मतलब एक सेल है तो उसको आप इस तरह से रिप्रेजेंट करोगे, और जब बहुत सारे सेल्स आप एक साथ लगा देते हो सीरीज में तो वो क्या बन जाते हैं आपके बैटरी। जैसे कि मैंने यहाँ पर एक सेल लगा दिया, एक यहाँ लगा दिया, तो ये क्या किसका काम करेगा बच्चों, बैटरी का। जब सेल को जोड़ते हैं तो जरूरी है कि पॉजिटिव पॉइंट को नेगेटिव के साथ, मतलब कि अलग-अलग पोलैरिटी, पोलैरिटी मतलब कि अगर पॉजिटिव है या नेगेटिव है तो पॉजिटिव को नेगेटिव, नेगेटिव को पॉजिटिव के साथ आपको कनेक्ट करना होता है। तो इस तरह से जब आप सेल को कनेक्ट करते हो तो वो बन जाती है आपकी बैटरी। और बैटरी का सिंबल बच्चों अपन थोड़ा सा और स्टाइलिश ले लेते हैं, कुछ इस तरह से, ठीक है। चलो अब आगे, आगे स्विच और प्लग। अब स्विच को कैसे बनाया जाता है, तो सिंपल ये आपका स्विच का सिंबल है, ठीक है। इस तरह से आप स्विच को बना सकते हो, ठीक है। चलिए तो ये हो जाएगा open switch and this is your closed switch. ठीक है, यहाँ से स्क्रीनशॉट अगर आप लेना चाहें तो ले सकते हैं। और अब हम बढ़ेंगे आगे के कंपोनेंट्स की तरफ, तो दूसरे कंपोनेंट से इलेक्ट्रिक सेल बैटरी। हाँ, आगे चलते हैं। स्विच और प्लग की क्लोज्ड। अच्छा, यहाँ पे दोनों अलग-अलग लिखे हैं। ओपन की कंडीशन में कैसा स्विच रहता है बच्चों, कुछ ऐसा, ठीक है। और अगर मैं बात करूं आगे की, तो क्लोज्ड की कंडीशन में सर्किट को क्लोज करने के लिए इस तरह से हम स्विच का सिंबल लेते हैं। वायर ज्वाइंट्स, अब वायर जुड़े हुए हैं, है ना, दो वायर्स को मैंने जोड़ा हुआ है, तो वो कैसा होगा बच्चों, मतलब कि ये आपका एक वायर है, ये आपका वायर, तो ये इस तरह से आपके जो वायर्स हैं ये ज्वाइंट कहलाएंगे। कैसे, ये एक वायर, ये इससे दूसरा वायर ज्वाइंट है, ये क्या कहलाएगा आपका वायर का ज्वाइंट कंडीशन। इसका मतलब क्या होता है, ज्वाइंट करना मतलब कि भैया इस वायर में जो current जा रहा है वो इस वायर में भी फ्लो करेगा, या फिर और ज्वाइंट लगा दिया मैंने, एक ज्वाइंट यहाँ लगा दिया तो यहाँ भी current फ्लो करेगा, ठीक है। अब होता है वायर क्रॉसिंग विदाउट ज्वाइनिंग और टचिंग। दो वायर एक दूसरे को क्रॉस करें लेकिन उनके बीच में कोई कनेक्शन नहीं है। कनेक्शन नहीं मतलब कि जिस वायर में जो current जा रहा है वो दूसरे में ना जाए, तो उसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है, तो ये मान लीजिए एक वायर है जिससे current फ्लो कर रहा है और ये है दूसरा वायर, ये ऐसा, तो हम ये ऐसा सिंबल यूज करते हैं, ये ऐसा वाला, जो कि ये बताता है कि हमारा जो दूसरा वायर है वो इसके ओवरलैप कर रहा है, ऊपर से जा रहा है लेकिन अंदर से कोई कनेक्शन नहीं है। तो अगर यहाँ पर आपका I one current flow कर रहा है तो यहाँ I one current नहीं जा रहा है, कोई दूसरा current जा रहा है जिसका नाम मान लेते हैं कि आई टू है, ठीक है। तो ये होता है आपका वायर जब अंदर से कनेक्ट ना हो, क्रॉस कर रहे हो, तो जिसे हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। आगे बढ़ेंगे इलेक्ट्रिक बल्ब। अब बच्चों इलेक्ट्रिक बल्ब का अभी भी मैंने सिंबल बनाया था, आपको क्या करना है, ये ऐसे दो कान बनाना है खरगोश, खरगोश के, और उसके ऊपर ये बना देना है। अब ये कान क्यों बनाया, तो एक्चुअल में हमारा जो फिलामेंट वायर होता है बल्ब के अंदर लगा होता है, तो उस फिलामेंट वायर को रिप्रेजेंट करता है ये, और ये होता है आपका ग्लास, ठीक है। आप यहाँ पे लिख भी सकते हो ग्लास, और ये अंदर जो है ये आपका फिलामेंट वायर जो कि गर्म होकर के ग्लो करने लग जाता है, ठीक है। आगे चलेंगे रजिस्टर और resistance क्या होता है बच्चों। रजिस्टर जो होता है वो, अ, इंटरनल प्रॉपर्टी होती है एक तो कंडक्टिंग वायर की, उसको कहते हो आप resistance. थोड़ी गड़बड़ हो गई, कोई बात नहीं, ठीक है। तो it is a property of a conducting material due to which it opposes the flow of current. और रजिस्टर क्या होता है, एलिमेंट। एलिमेंट मतलब कि हमने बनाया है। अब इसको क्यों बनाया गया है, इसको भी current को कंट्रोल करने के लिए बनाया गया है। मतलब दोनों चीजें अगर सर्किट में है तो ये current का अपोज करेंगी फ्लो करने का।
इसको कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है? तो बच्चों रजिस्टर हो चाहे resistance हो, दोनों को एक ही सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है। अब भाई current को बहना है, अब बहना है अगर तुम्हें सीधे सीधे रास्ते में जाना है तो तुम्हें एकदम स्मूथ सड़क मिल जाएगी। अब फिर बीच में मैंने क्या कर दिया, गहरा खाई बना दी, पहाड़ बना दिया, तो इस पे चलना मुश्किल होगा ना। तो वैसे resistance क्या करता है, क्योंकि current का चलना मुश्किल करता है, इसलिए हमने इसको ऐसे जिगजैग जिगजैग लेते हैं। तो current के फ्लो होने का अपोज करने वाला रजिस्टर और resistance, जिसका सिंबल हम इस तरह से लेते हैं। रियोस्टेट और वेरिएबल resistance, रियोस्टेट और वेरिएबल resistance एक ही बात होती है। इसका मतलब होता है जिसमें हम resistance को वेरी कर सकते हैं और ये पोटेंशियल डिवाइडर का काम करता है। मतलब क्या, अगर रजिस्टर की वैल्यू, रजिस्टर ऐसा है, मान लीजिए, अब रजिस्टर मैं अभी आगे, मैंने अभी वीडियो में नहीं बताया, आगे बताऊंगी कि रजिस्टर को आर से डिनोट किया जाता है या resistance को, ठीक है, और ये होता है V by I, मतलब कि अलग अलग। अब यहाँ पे रियोस्टेट का मतलब क्या होता है कि ये resistance की अलग अलग वैल्यू देगा, कभी टू ओम भी सेट कर सकते हो, थ्री ओम भी लिख सकते हो, ठीक है, फोर ओम भी कर सकते हो। ये कैसे करोगे, resistance को गढ़ा, बढ़ा के या घटा करके, ठीक है। तो इसलिए इसको पोटेंशियल डिवाइडर भी कहा जाता है, क्योंकि अगर मैं यहाँ से आर इंटू आई करूँ तो मुझे अलग अलग वी की वैल्यू मिलेगी, आर वन के साथ कुछ और मिलेगी, are to के साथ कुछ और मिलेगी। इसलिए इसको हम क्या कहते हैं बच्चों, इसलिए हम इसको पोटेंशियल डिवाइडर, पोटेंशियल मतलब voltage और इसको डिवाइडर, पोटेंशियल डिवाइडर या फिर रियोस्टेट कहा जाता है, जिससे आपको resistance की अलग-अलग वैल्यू मिलती है। तो जिसको रिप्रेजेंट करने का तरीका ये है, रजिस्टर बनाओ और एक एरो बना दो, जिसका मतलब होता है आप रजिस्टर की अलग-अलग वैल्यू सेट कर सकते हो, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि एक मिनिमम वैल्यू होती है, जैसे कि मान लीजिए point one ohm, point one ohm से मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल फाइव ओम लिखा है, तो वन से लेकर के, ठीक है, आप फाइव ओम के बीच में जो जो भी वैल्यू रखना चाहते हो उसको सेट करके रख सकते हो। तो ये होता है वेरिएबल रजिस्टर या फिर रियोस्टेट। एमीटर, अब एमीटर क्या होता है बच्चों, it is a device which is used to measure electric current. तो एमीटर का सिंपल सा सिंबल है, इस तरह से हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। फिर आता है वोल्ट मीटर, जो कि पोटेंशियल डिफरेंस या फिर voltage को मेजर करने के लिए यूज किया जाता है। इसको आप इस तरह से बस वी लिख दीजिए और एक गोला बना दीजिए। फिर होता है फ्यूज या फिर कोई भी सेफ्टी डिवाइस, ठीक है। हालांकि अभी आपके इतना काम का नहीं आएगा, लेकिन इसको इस तरह से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। चलो इसके बाद आगे बढ़ेंगे और आ जाएंगे हम सीधे Ohm's Law में, ठीक है। लेकिन इस वीडियो में हम Ohm's Law कवर नहीं करेंगे, वो करेंगे हम नेक्स्ट वीडियो, जिसमें हम जानेंगे कि Ohm's Law क्या होता है, क्या कैसे उन्होंने resistance की वैल्यू को बताया और किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है resistance. resistance और resistance आया किसने, कैसे आया, किसने दिया? तो ओम नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये resistance का नियम हमें दिया ओम के लॉ से। अब ये ओम का लॉ क्या होता है, तो आज के इस वीडियो में ना हम दो तीन चीज़ें पढ़ने वाले हैं, जिसमें से जैसे सबसे पहले हम जानेंगे कि Ohm's Law क्या होता है, फिर हम जानेंगे resistance क्या है और हम ये भी जानेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जिस पर resistance डिपेंड करता है। अब resistance के बारे में पढ़ें, लेकिन उससे पहले ज़रूरी है ओम के नियम के बारे में जानना। अब भाई पहले जितने भी रिसर्चर्स होते थे, अभी भी जो रिसर्चर्स हैं वो समय पर समय एक अपना अपना इन्वेंशन करते रहते हैं। उसी तरह से ओम ने भी एक इन्वेंशन किया। The, this law was given by German physicist Georg Simon Ohm in the year 1827. तो मतलब 1827 की ये बात है। जॉर्ज सिमोन ओम नाम के एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने एक लॉ दिया। उस लॉ के अकॉर्डिंग हमें voltage और current के बीच में एक रिलेशनशिप मिली। हम पोटेंशियल डिफरेंस के बारे में समझ चुके थे और ये भी जान चुके थे कि current क्या होता है, क्योंकि जब भी पोटेंशियल डिफरेंस दिया जा रहा था तो चार्ज फ्लो हो रहे थे। लेकिन हमने एक बात ये समझी कि जैसे जैसे हम voltage को बढ़ाते हैं current का फ्लो भी बढ़ता जाता है। तो ये जो स्टेटमेंट है ये प्रूफ किया ओम ने। उन्होंने बताया कि किसी भी पोटेन-, किसी भी क्लोज्ड इलेक्ट्रिकल सर्किट में अगर आप पोटेंशियल अप्लाई करते हो, मतलब कि आप अगर बैटरी अप्लाई करते हो तो उससे current फ्लो करता है। दूसरी चीज़ कि ये जो voltage है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है current के, मतलब जैसे जैसे आप voltage को बढ़ाएंगे वैसे वैसे current की वैल्यू भी इंक्रीज होगी। तो उन्होंने ये बताया कि V is directly proportional to I। तो according to this law the electrical current flowing through a conductor, यहाँ पर एक current और होना था, the electrical current flowing through the conductor is directly proportional to the potential difference applied across its end, providing the physical conditions such as temperature remain unchanged. अब एक बात और याद रखनी है, उन्होंने कहा कि V is proportional to I, मतलब कि किसी भी क्लोज्ड सर्किट में जो voltage हम अप्लाई करते हैं वो उसके current के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तो है, लेकिन ये बात तभी साबित होगी, ये जो स्टेटमेंट दिया है ये तभी प्रूफ होगा जब फिजिकल कंडीशंस सारी कांस्टेंट हो। ये जैसे कि फिजिकल कंडीशन अगर आप इलेक्ट्रिकल सर्किट के केस में बात करते हो तो टेम्परेचर, ऐसा ना हो कि कभी टेम्परेचर ज़्यादा है कभी टेम्परेचर कम है, हमेशा टेम्परेचर को कांस्टेंट ही रखना होगा, तब जाकर के V directly proportional to I का ये जो स्टेटमेंट है ये प्रूफ होता है। तो इनके लॉ से हमें एक बात समझ में आ गई कि voltage को बढ़ाने से current इंक्रीज होगा, मतलब अगर मुझे सर्किट में ज़्यादा current चाहिए है तो मुझे ज़्यादा voltage अप्लाई करना होगा, सिंपल is that. तो यही लॉ जो था ओम ने हमें दिया। इसके अलावा उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर के बारे में बताया। उन्होंने ये बताया कि कंडक्टर में जितना current voltage प्रोड्यूस करता है उतना फ्लो नहीं कर पाता। ऐसा क्यों? इसीलिए ऐसा होता है क्योंकि कंडक्टर के अंदर उसके एक इंटरनल प्रॉपर्टी होती है resistance की, जिसके कारण वो फ्लो ऑफ current का अपोज करते हैं।
जितनी भी चीज़ें होती हैं, चाहे आप insulators की बात करें, चाहे कंडक्टर्स की बात करें, चाहे हमारी ही बात क्यों नहीं कर रहे हैं, हर एक चीज़ में resistance है। resistance बहुत सारी चीज़ों का होता है, उसी तरह से resistance होता है current के फ्लो करने का। तो यहाँ पर ओम ने इलेक्ट्रिकल सर्किट के सेंस में हमें समझाया कि इलेक्ट्रिकल सर्किट में जब आप voltage देते हो तो वो current कैसे फ्लो करता है और किन कारणों से current की वैल्यू लिमिट हो जाती है, मतलब कि इजीली current फ्लो नहीं कर सकता। आपने किसी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंस को देखा होगा कि हल्का सा वो गर्म आपको महसूस होता है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो एनर्जी रुकती है, जो फ्लो पूरी तरह से नहीं कर पाती, वो एनर्जी रजिस्टर हीट के फॉर्म में डिसिपेट कर देता है। ठीक है, तो ये किसकी प्रॉपर्टी है? ये कंडक्टर की इंटरनल प्रॉपर्टी है। अब कंडक्टर का resistance बहुत ज़्यादा नहीं होता, एज कंपेयर टू इंसुलेटर बात करें ना तो बहुत ज़्यादा नहीं होता, लेकिन इंसुलेटर का तो इनफाइनाइट होता है, मतलब कि उसमें current बिल्कुल भी फ्लो नहीं करेगा। इसीलिए रबर, प्लास्टिक, इन वुड, इन सबसे कभी भी current को हम पास नहीं करवा सकते। अब यहाँ पर बात आप समझ गए हैं कि वोल्ट, अ, ओम का लॉ क्या कहता है। तो इनके लॉ के अकॉर्डिंग द इलेक्ट्रिकल current, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, अदरवाइज अगर आप स्क्रीनशॉट लेंगे तो कुछ गड़बड़ ना हो। The electrical current flowing through the conductor is directly proportional to the potential difference applied across the end and providing the physical conditions remain unchanged. जितनी भी physical conditions होनी है उन्हें हमें सेम रखना है। अब हमने एक सर्किट को कंसिडर किया। अब यहाँ वापस आ जाते हैं। यहाँ पर सर्किट आप देखिए, ये एक क्लोज्ड इलेक्ट्रिकल सर्किट है जिसके बारे में मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, जो कि चारों तरफ से पैक है। इस इलेक्ट्रिकल सर्किट में हमने माना कि एक voltage सोर्स लगा हुआ है, मतलब एक बैटरी लगी हुई है जिसके अक्रॉस voltage है V और यहाँ पर current I फ्लो कर रहा है। और ये जो सर्किट है इसमें जो कंडक्टिंग वायर लगा हुआ है कॉपर का, उसका इंटरनल resistance है R। इस तरह से हमने इसे मान लिया। अब ये क्यों माना? इसलिए माना क्योंकि हर एक कंडक्टर में एक इंटरनल resistance होता ही है, तो उसको रिप्रेजेंट करने के लिए हम resistance को इस सिंबल से रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, अब ये resistance आया कैसे, इस बात को समझिए। अब V is proportional to I होता है। जब हम इस प्रोपोर्शनैलिटी कांस्टेंट को हटा, प्रोपोर्शनैलिटी के साइन को हटाते हैं तो हमें हमेशा एक कांस्टेंट मिलता है। यहाँ पर ये जो कांस्टेंट है वो है R, तो V equals to I R. Ohm ने हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर से मिलवाया जो कि था resistance. R जो है उसे ही हम कहते हैं resistance. और ये resistance क्या है? तो resistance is a property of a material due to which it opposes the flow of current, जिसके कारण ये current के फ्लो होने का अपोज करता है। इस resistance की यूनिट क्या होती है, मतलब इसको मेजर किसमें किया जाता है, तो इसकी जो यूनिट है वो ओम के ही नाम के, पर इसको डेडिकेट किया गया है, तो ओम यूनिट होती है resistance की। अब V equals to I R इस रिलेशन से हमें कई सारी चीज़ें मिलती है, जैसे कि V equals to I R को अगर मैं लिखूं तो मैं V upon R अगर करूंगी तो मुझे current मिल जाएगा, या फिर अगर मुझे resistance निकालना है तो मैं V by I कर सकती हूँ। ठीक है, ये यहाँ पर आपको एक छोटा सा डायग्राम दिख रहा होगा, ट्रायंगुलर आप शेप में डायग्राम देख सकते हो। ये हालांकि हमें बहुत ज़रूरी नहीं है कि इस तरह से हम समझें, इजीली हम एक किसी फॉर्मूले को फॉलो करके बाकी सभी के वैल्यू को कैलकुलेट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आपको एक और चीज़ समझ में आ रही है, पावर। ठीक है, तो अब जब हमारे पास I R है तो हमने जब पहले पावर का फॉर्मूला पढ़ा तो हमने देखा कि voltage into current is power, ठीक है, जो पावर होती है। लेकिन अब हमारे पास क्या आ गया, हमारे पास resistance आ गया, तो मैं इसको resistance के फॉर्म में भी लिख सकती हूँ। कैसे लिख सकती हूँ, V की जगह मैं लिख दूंगी I into R into I, तो ये क्या हो जाएगा, आई स्क्वायर आर। तो मुझे पावर निकालने का एक और रिलेशन मिल गया कि अगर मुझे किसी सर्किट का resistance पता है तो मैं इस तरह से पावर को निकाल सकती हूँ। ठीक है, तो बच्चों यही था आपका ओम का नियम जिन्होंने हमें resistance से मिलवाया। अब हमें पढ़ना पड़ेगा कि resistance एक्चुअल में होता क्या है। तो अगर आप प्रैक्टिकली देखोगे तो resistance इस तरह से होते हैं। ठीक है, अब आप ये बोलोगे कि मैम ये resistance इस तरह से होते हैं, ये आपने बोला कि ये तो इंटरनल प्रॉपर्टी है, तो resistance is the internal property और रजिस्टर एक एलिमेंट होता है जो कि resistance और बढ़ाता है, जिसके बारे में अभी हम आगे पढ़ेंगे। ठीक है, So above formula it is clear that current is inversely proportional to the resistance, and if resistance is double the current get half, and if resistance is half the current get double. अब एक रिलेशन हमें यहाँ से समझ में आई कि I equals to क्या होता है, V by R। तो इस रिलेशन से हम ये चीज समझ गए कि अगर resistance को मैं दुगना कर दूंगी, ठीक है, तो क्या होगा, current की वैल्यू कैसी होती जाएगी, I equals to V by R से अगर आप देखोगे कि it is clear that the current is inversely proportional to resistance. Current कैसा है, अगर V को मैं हटा दूं तो सिंपल इतना देख सकते हैं कि current जो है वो resistance के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। Resistance की वैल्यू बढ़ेगी तो current की वैल्यू घटेगी, resistance की वैल्यू घटेगी तो current की वैल्यू बढ़ेगी। अगर दो गुना resistance कर दोगे तो current की वैल्यू दो गुनी कम हो जाएगी। ठीक है, अब आप आ जाते हैं सीधे पहले VI ग्राफ में, फिर resistance को थोड़ा और डिटेल में जानेंगे। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा कि Ohm's Law क्या होता है। तो ओम का नियम बस यही कहता है कि V is proportional to I, and जब प्रोपोर्शनल का साइन आपने हटाया तो आपको एक कांस्टेंट मिल गया जिसकी वैल्यू थी R।
अब ये जो वी आई ग्राफ होता है ये क्या होता है? The V I graph is the graph between voltage and current. हम voltage और current के बीच में जो ग्राफ बनाते हैं उसे हम कहते हैं वी आई ग्राफ। Voltage की अलग-अलग वैल्यू पर current की क्या-क्या वैल्यू आ रही है उस, उस स्लोप से हमें एक वी आई ग्राफ मिलता है और इस स्लोप से हम एनालिसिस करते हैं कि voltage के बढ़ाने पर क्या current बढ़ रहा है या नहीं बढ़ रहा है। तो ओम का नियम कहता है कि V is directly proportional to I। तो जैसे जैसे वैल्यू V की बढ़ना चाहिए वैसे वैसे यहाँ पर किसकी वैल्यू इंक्रीज होना चाहिए, वैसे वैसे current की वैल्यू इंक्रीज होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर वैल्यू थी टू, फिर फोर, सिक्स, एट और यहाँ पर देखिए वैल्यू है वन, टू, थ्री, फोर। तो मतलब voltage के बढ़ने के साथ साथ current भी बढ़ रहा है। तो the graph between the potential difference V and the corresponding current found to be a straight line passing through the origin for ohmic metallic conductor. तो जितने भी कंडक्टर जो कि ओमिक होते हैं, मतलब कि जो ओम के नियम का पालन करते हैं, ओम के लॉ को फॉलो करते हैं, वो सारे कंडक्टर्स के लिए अगर आप वी आई ग्राफ बनाओगे तो वो ग्राफ आपको कैसे मिलेगा, ऐसा। और वी आई ग्राफ से आप क्या समझते हो? आपको ये समझ में आता है कि कितना voltage देने पर कितना current फ्लो कर रहा है। अगर ये ग्राफ कुछ ऐसा है, ठीक है, या फिर ये ग्राफ आपका कुछ ऐसा है, तो that means कि जो कंडक्टर है वो ओम के लॉ को फॉलो नहीं कर रहा है, voltage बढ़ाने पर current इंक्रीज नहीं हो रहा है। आई बात समझ में? तो ये होता है ओम का नियम। तो ओम का नियम जब आप एग्जाम में लिखेंगे तो आपको पहले स्टेटमेंट लिखना होगा और वो स्टेटमेंट आप क्या लिखोगे, यही, ठीक है। Then उसके बाद आपको जो छोटा सा डेरिवेशन है वो बनाना पड़ेगा। डेरिवेशन मतलब कि जो हमने बोला है उसी को आपको आ, इस तरह से डेरिवेटिव फॉर्म में लिखना पड़ेगा। एंड then उसके बाद आपको ये वी आई ग्राफ बनाना होगा विद सर्किट डायग्राम। अब आ जाते हैं resistance पर। तो जैसे मैंने आपको कहा कि it is the property of a conductor due to which it opposes the flow of current, मतलब जिसके कारण ये current का अपोज करे, चार्जेस को फ्लो होने के लिए दिक्कत पैदा करे, ठीक है। अब देखो एक रास्ता ऐसा था सिंपल जाने के लिए तो मैं सीधे चली गई, अब एक रास्ता ऊबड़ खाबड़ है तो आप लोगों को दोस्तों जाने में होगी ना दिक्कत, ऊपर नीचे, तो आपकी स्पीड कैसी हो जाएगी, कम। तो यही काम आपका resistance करता है। क्या करता है, ये अपने current को ना प्रॉपरली फ्लो नहीं करने देता है। इसी वजह से हम ये कहते हैं कि it opposes the flow of current. Okay, अब इसको हम ग्रीक लेटर ओम से इस यूनिट को डिनोट करते हैं, जो कि ये इस तरह से होती है, ये याद रखना है आपको, ठीक है। और resistance अगर मुझे किसी भी कंडक्टर का निकालना है तो मैं कैसे निकाल सकती हूँ, R equals to V by I, ठीक है। इस वैल्यू से हम resistance की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं।
अब यहाँ पर एक छोटा सा डायग्राम आपको दिख रहा है, आप देख पा रहे हो कि पहले बॉल्स को मूव करने में एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाने में इतना टाइम नहीं लग रहा, लेकिन जैसे वो रजिस्टर से जा रही हैं तो उनकी स्पीड कैसी हो जाती है, स्लो हो जाती है। और अगर स्पीड स्लो हो गई चार्जेस की तो rate of flow of charge is current. तो अगर रेट, जिस रेट से चार्जेस फ्लो कर रहे हैं वही अगर आप स्लो कर देंगे तो current की वैल्यू भी कैसी हो जाती है, कम हो जाती है। ठीक है, अब यहाँ पर it is said to be 1 ohm if potential difference of 1 volt across the uh, across the ends of conductor make current of 1 ampere to flow through it. ठीक है, अगर हम किसी सर्किट में 1 वोल्ट का voltage अप्लाई करते हैं और अगर उससे 1 ओम का, अ, 1 एम्पियर का current फ्लो करता है तो हमें वहाँ पर 1 ओम का resistance मिलेगा। तो 1 ohm resistance equals to 1 volt upon 1 ampere. Now some important terms. अब जैसे बच्चे बड़ा कंफ्यूज होते हैं कि क्या मैम रजिस्टर और resistance ये डिफरेंट है, are resistance and resistor different और दे आर सेम। तो इन बातों को चलिए जानते हैं। Resistance is the internal property. जैसे मेरा खुद का भी resistance है, मैं एक पर्टिकुलर लेवल तक कोई अगर मुझे धक्का मारेगा तो मैं उसका अपोज कर सकती हूँ, लेकिन कोई बहुत तेज करेगा तो मैं नीचे गिर जाऊँगी। तो this is my internal property to resist. ठीक है, इसी तरीके से हर कंडक्टर की एक इंटरनल प्रॉपर्टी होती है जिसके कारण वो फ्लो ऑफ current का अपोज करेगा। लेकिन कितना करेगा? अगर मुझे resistance बढ़ाना है, मतलब मुझे current के फ्लो को बहुत कम करना है, तो मुझे resistance बढ़ाना पड़ेगा। तो कैसे बढ़ाएँ? तो हम बनाते हैं कुछ एलिमेंट, एक ऐसे एलिमेंट बढ़ा, बनाते हैं जो कि resistance की वैल्यू को बढ़ा दे। तो Resistors उनको आप कहते हो। तो रजिस्टर क्या होता है? A component in electrical circuit which offer resistance to the flow of electron constituting electric current is known as resistor. तो मतलब रजिस्टर का काम भी वही है, current के फ्लो का अपोज करना। तो हमने अगर किसी सर्किट में अलग से इस तरह के Resistors आपने देखे होंगे अपने टीवी में, या फिर बहुत सारे circuits जो होते हैं उसमें छोटे-छोटे Resistors लगे होते हैं। ये रजिस्टर क्यों लगे होते हैं? ताकि हम सर्किट में resistance की वैल्यू को बढ़ा पाएँ। Resistance की वैल्यू बढ़ेगी तो current का अमाउंट ऑटोमेटिक कम क्या होगा, कम हो जाएगा। तो जहाँ पर भी हमें current की वैल्यू को कम करना होता है वहाँ पर हम Resistors को लगाते हैं। क्लियर है? So these are used to make those electrical devices where high resistance is required. It reduces the current in a circuit. Example, alloy like the nichrome, manganin and constantan. ठीक है, अब ये इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है आखिरी वाली लाइन, सिंपल आप इतना समझ जाइए कि जो आपका resistance है, जो रजिस्टर है, वो उस सर्किट में यूज़ करेंगे जहाँ पर हमें current की वैल्यू को बहुत लो करना है, कम करना है। आपको पता है कि आप जो मोबाइल फ़ोन देख रहे हो या फिर आप जो लैपटॉप चला रहे हो उन सभी में Resistors हैं, बिल्कुल है, क्योंकि वहाँ हर जगह हमें current की वैल्यू को लिमिट करना होता है। ठीक है, आ जाते हैं आगे।
अब रियोस्टेट क्या होता है? अब ये जो resistance है ना, अब मैंने भैया मार्केट से गई और एक रजिस्टर खरीद के ले आई। अब मान लीजिए उसकी वैल्यू है टू ओम, लेकिन मुझे क्या करना है, मुझे उसको कम resistance भी उस एक एक ऐसे रजिस्टर की भी मुझे ज़रूरत है जिसका कम resistance हो। तो क्या किया जाए, तो हम एक क्यों ना एक ऐसा डिवाइस या फिर एक ऐसा एलिमेंट यूज़ कर लें, कंपोनेंट यूज़ कर लें जो कि हमारी resistance को बढ़ा और घटा पाए। तो रियोस्टेट वो काम करता है। Rheostat is a device which is used to control the flow of electric current by manually increasing और डिक्रीजिंग द resistance. इसकी मदद से ये वेरिएबल रजिस्टर कहलाता है। इसकी मदद से हम क्या करते हैं, इसको आगे पीछे करके हम Resistors की वैल्यू को, resistance के अमाउंट को सर्किट में कम या फिर ज़्यादा करते हैं। ठीक है, तो दिस इज कॉल्ड रियोस्टेट और वेरिएबल resistance. अब गुड कंडक्टर और बैड कंडक्टर क्या होते हैं, ये वर्ड भी आपको सुनने को मिलेगा। तो गुड कंडक्टर वो होते हैं जिसमें हम इजीली current का फ्लो करवा पाते हैं, उन्हें हम कहते हैं दे आर गुड कंडक्टर। ठीक है, सो जिसमें आपका resistance की वैल्यू लो होती है वो होते हैं आपके गुड कंडक्टर। दूसरा पॉइंट, पहला पॉइंट क्या, the material through which the current passes easily is good conductor. और इस तरीके के मटेरियल में सेकंड पॉइंट क्या लिखोगे कि in such kind of material the value of resistance is very low. इसमें resistance की वैल्यू कम होती है, क्योंकि भाई जहां पर resistance की वैल्यू कम होगी वहीं पर तो current फ्लो कर पाएगा ना। current का फ्लो कंडक्शन ऑफ current कहलाता है और कंडक्शन जो करवाए उसको हम कंडक्टर कहते हैं। तो भाई वो गुड कंडक्टर हुए। ठीक है, आ जाते हैं फिर नेक्स्ट, आपका नेक्स्ट है पुअर कंडक्टर। तो भाई जिन मटेरियल से current प्रॉपरली फ्लो नहीं कर पाएगा उसे आप क्या कहोगे, उसे आप कहोगे पुअर कंडक्टर। अब ये पुअर कंडक्टर कैसे बन गए, ऐसे बन गए कि इनके हाँ, इनके यहाँ पर नहीं, इनमें resistance की जो वैल्यू होती है वो बहुत ज़्यादा होती है, इनफाइनाइट होती है। insulators क्या होते हैं, मैग मतलब बहुत ज़्यादा है। अब इंसुलेटर की बात करें तो भाई जिसमें और भी ज़्यादा resistance हो और ज़्यादा वैल्यू है, तो a material which offer the very very high resistance to to the flow of current और to the flow of charge is known as insulator. जैसे रबर, प्लास्टिक, ड्राईवुड, ये सब आपके insulators के एग्जाम्पल्स हैं। ठीक है, अब आप बोलेंगे पुअर कंडक्टर कौन है, तो भाई जिसको जो थोड़ा बहुत current को पास करवा भी ले, ठीक है, लेकिन हाई resistance इसमें भी होता है, तो वो पुअर कंडक्टर आपके कुछ आ जाते हैं, जैसे स्टेनलेस स्टील आ जाते हैं, अलॉय ऑफ आयरन या क्रोमियम, तो इनसे current प्रॉपरली फ्लो नहीं कर पाता है। नाउ अब बारी आती है कि क्या किसी किसी कंडक्टर से ज़्यादा current बहता होगा, किसी में ज़्यादा resistance होगा। चलिए ठीक है, एक कॉपर का ही वायर है, अगर मेरे पास एक पतला वायर है और एक मेरे पास मोटा वायर है, तो क्या इन दोनों में resistance सेम होगा या फिर कम ज़्यादा होगा? तो बिल्कुल आप सही सोच रहे हो, आपको समझना चाहिए इस बात को। कैसे समझोगे, तो कुछ फैक्टर्स हैं जिन पर resistance की वैल्यू डिपेंड करती है, जैसे कि सबसे पहले तो लेंथ पर, दूसरी बात है एरिया पर।
और तीसरी बात रेजिस्टिविटी पर। अब ये तीनों चीज़ें पर कैसे डिपेंड करती है तो चलिए देखते हैं। अब सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो लेंथ ऑफ कंडक्टर, resistance जो है वो किसी भी कंडक्टर के लेंथ पर डिपेंड करता है। R is directly proportional to L. ये रिलेशन ये कहता है जितने ज़्यादा लेंथ होगी उतना ज़्यादा resistance होगा। The resistance of a conductor is directly proportional to the length. Since the resistance of a wire is directly proportional to the length, that is when the length of wire is double then resistance also be double. और अगर लेंथ को हाफ कर दोगे तो resistance भी हाफ हो जाएगा। तो पहली बात तो जितना लंबा वायर उतना ज्यादा resistance. तो किस बात पर डिपेंड करता है बच्चों? लेंथ पर डिपेंड करता है। मान लीजिए कंडक्टर है तो यहां से यहां तक की जो लेंथ है इसके आर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा। अब मान लीजिए इससे छोटा अगर मैंने वायर ले आई तो उसका resistance कैसा होगा? कम होगा। अब आगे चलेंगे, दूसरा देखेंगे तो भाई ये जो एरिया होता है ना, क्रॉस सेक्शन एरिया, मतलब कि अगर ये इस तरह से वायर है तो इसका जो क्रॉस सेक्शनल व्यू है, मतलब अगर मैं वायर को बीच में से कट करूं और बीच में मुझे जो सर्कुलर पोर्शन दिख रहा है तो उसका एरिया, मतलब ये क्या बन गया मेरा सर्कल बन गया, तो पाई आर स्क्वायर। तो इस एरिया पर ये डिपेंड करता है। कैसे डिपेंड करता है? इसके इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। जितना ज़्यादा एरिया होगा उतना कम resistance होगा, क्योंकि ये रिलेशन हमें यही बताता है कि R is inversely proportional to area. तो मतलब कि जितना जितना मोटा आप वायर को करता जाओ, करते जाओगे, ठीक है, ये वायर को देखो और ये वायर को देखो, तो इसमें क्या होगा, resistance की वैल्यू किसमें कम, कम ज़्यादा, अगर एरिया के हिसाब से देखा जाए तो हमें कम लगेगी जिसका एरिया ज़्यादा होगा, क्योंकि R is inversely proportional to area. The resistance of a conductor is inversely proportional to the area of cross section. Area के इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। तो क्योंकि resistance of a wire is inversely proportional to the area of cross section, that is when the area of cross section of the wire is double, the resist then the resistance get half, and when area of cross section of the wire is half, then the resistance will be double. Obvious सी बात है, क्योंकि इनवर्सली है, एरिया दुगना होगा तो resistance हाफ हो जाएगा, एरिया आपका हाफ होगा तो resistance दुगना हो जाएगा। अब तीसरी बात होती है रेजिस्टिविटी। रेजिस्टिविटी क्या होती है? अब रेजिस्टिविटी, अब सोचेंगे कि भाई resistance, रेजिस्टिविटी ये सब सुने सुने लग रहे हैं, एक जैसे हैं क्या? तो बिल्कुल रेजिस्टिविटी जो है ना ये मटेरियल के ऊपर डिपेंड करती है कि किस टाइप का मटेरियल है, ठीक है, और resistance उसकी इंटरनल प्रॉपर्टी है, और रेजिस्टिविटी जो है उसे आप चेंज नहीं कर सकते। हर एक मटेरियल की रेजिस्टिविटी जो होती है वो कांस्टेंट होती है। फॉर एग्जांपल अगर मैंने सिल्वर लिया है या गोल्ड लिया है तो उनकी सबकी रेजिस्टिविटी जो फिक्स है वो हमेशा सेम ही रहेगी, क्योंकि रेजिस्टिविटी एक कांस्टेंट होता है। तो resistivity, the resistance of a conductor depends on the nature of the material of which it is made, and some material have low resistance whereas other have high resistance. अब कुछ मटेरियल्स का resistance लो होता है, किसी मटेरियल का resistance ज़्यादा होता है। सो Uh, the rho is the constant pro-, uh, proportionality and it is called the electrical resistivity और specific resistance of material of a conductor. तो भाई जो आपके मटेरियल का resistance जो कि फिक्स रहता है उसी को ही हम उसकी रेजिस्टिविटी कहते हैं, जो कि कभी भी चेंज नहीं होती है। So it is defined as the resistance of a conductor of unit length and unit area of cross section. तो पर यूनिट पर क्रॉस सेक्शन एरिया पर कितना resistance है उसी के ही मेजरमेंट को हम रेजिस्टिविटी कहते हैं। तो जैसे यहाँ पर सिल्वर की 1.6 point six into ten to the power minus eight ohm होती है, ठीक है। अब यहाँ पर क्योंकि ये किस पर डिपेंड कर रही है, पर यूनिट पर लेंथ पर एरिया पर डिपेंड कर रही है। और अगर मैं रो की वैल्यू निकालूं, देखो अगर हम resistance को देखें बच्चों तो resistance क्या होगा, रो एल बाय ए, ठीक है। और अगर मुझे रेजिस्टिविटी निकालनी है तो क्या होगा, ये R into A by L, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा कि अगर आर की यूनिट ओम है, एरिया की है मीटर स्क्वायर और लेंथ की होती है मीटर, तो रो की जो यूनिट है वो क्या हो जाएगी, एम स्क्वायर से एम कैंसिल, रो की यूनिट हो जाएगी ओम मीटर, ठीक है। तो रेजिस्टिविटी की जो यूनिट होती है वो होती है ओम मीटर। इतनी बात समझ में आई। कॉपर की 1.6, एल्यूमिनियम की 2.6, टंगस्टन, निकल, आयरन, एलॉय की भी दी हुई है, insulators की भी दी हुई है। अब देखिए insulators की रेजिस्टिविटी कितनी है, क्लियर है। चलिए तो यहाँ से हम रेजिस्टिविटी को समझ गए। तो resistivity material does not depend on its length और thickness but depends on the nature of substance and temperature. जो रेजिस्टिविटी होती है किसी भी मटेरियल की, वो मैंने क्या कहा आपसे, कांस्टेंट होती है। लेकिन अगर टेम्परेचर को आप बढ़ा या घटा देंगे तो वो चेंज हो सकती है। ये लेंथ और एरिया पर डिपेंड नहीं करेगी, ये मटेरियल पर डिपेंड करेगी और टेम्परेचर पर डिपेंड करती है। तो it is a characteristic property of a material of the conductor and varies only if its temperature changes. <coughs> किसी की भी कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब क्या होता है, कैरेक्टरिस्टिक्स का मतलब होता है कि किसी की मटेरियल में वो चीज़ होगी ही होगी। तो ये किसी भी मटेरियल की रेजिस्टिविटी उसके खुद की इंटरनल प्रॉपर्टी है। Resistance ऑफ अ कंडक्टर, उसकी जो पर यूनिट पर, अ, लेंथ पर, पर एरिया पर जो resistance की मात्रा है उसी को ही हम रेजिस्टिविटी कहते हैं, जो हमेशा सेम होती है, जो सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर को बढ़ाने या घटाने से चेंज होती है। Insulators such as glass, rubber, ebonite, etcetera have a very high resistivity. ये सारी चीज़ें आपके insulators में आते हैं और इनकी रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है। बहुत ज़्यादा कैसे समझ में आ रही है, टेन टू द पावर ट्वेल्व, मतलब बाकी सबकी हमारी माइनस में थी, लेकिन यहाँ पे कंडक्टर, एलॉय, insulators के कम-, की का कंपैरिजन किया जाए तो आप देखिए इंसुलेटर जैसे कि glass, hard rubber, ebonite, diamond, paper, इन सब की जो रेजिस्टिविटी है वो बहुत ज़्यादा है, टेन टू द पावर टेन, बहुत ज़्यादा, ठीक है। अब while conductor have a very low resistivity, अब इनकी रेजिस्टिविटी की रेंज क्या है, तो ten to the power minus eight से ten to the power minus six के बीच में ये रेजिस्टिविटी होती है। तो इसी वजह से हम इसको कंडक्शन करवा पाते हैं।
अब alloy have higher resistivity than that of their constituent metals. They do not oxides easily at high temperature. अब जो अलॉय होते हैं उनकी रेजिस्टिविटी थोड़ी ज़्यादा होती है, मतलब कि अगर डायरेक्ट मेटल की बात करोगे तो ठीक है, लेकिन अगर आपने मिक्सचर किया, अलॉय मतलब क्या होता है, दो मेटल्स का मिक्सचर, तो जब मेटल का मिक्सचर कर दिया जाता है तो उनकी रेजिस्टिविटी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है और ये इजीली हाई टेम्परेचर पे ऑक्साइड भी नहीं होते। This is why they are use to make heating element of devices such as electrical iron, heaters etcetera. तो अगर आपसे कभी पूछे कि इलेक्ट्रिकल आयरन हीटर्स बनाने में क्या मटेरियल यूज होता है, तो अलॉय यूज होता है। और क्यों होता है, तो उनमें क्योंकि अलॉय की रेजिस्टिविटी बहुत ज़्यादा होती है, they have very high resistivity, इसी वजह से हम उनका यूज हीटिंग एलिमेंट्स की तरह करते हैं। Tungsten is almost used exclu-, uh, exclusively for filaments of electric bulb, where copper and aluminium are generally used for the electrical transmission line. Tungsten का वायर क्या होता है, गर्म होता है। गर्म क्यों होता है, क्योंकि उसकी रेजिस्टिविटी ज़्यादा होती है। ज़्यादा रेजिस्टिविटी तो ज़्यादा current को रोकेगा, रोक करके क्या करेगा, हीट के फॉर्म में इन्वॉल्व करेगा। तो भैया जो हीट होती है वो टंगस्टन के वायर में आपको एक बड़ी लाइट के जैसे दिखती है, तो इसीलिए बल्ब में हम टंगस्टन का वायर लगाते हैं क्योंकि उसकी ज़्यादा रेजिस्टिविटी के कारण वो इतना हीटअप हो जाता है कि ग्लो करने लग जाता है। Series and parallel combination of resistor, मतलब रजिस्टर्स को कैसे सीरीज और पैरेलल में कंबाइन किया जाता है और उन्हें सॉल्व कैसे किया जाता है और कब कहते हैं कि ये सीरीज कॉम्बिनेशन है और कब कहा जाता है कि ये पैरेलल कॉम्बिनेशन है। तो चलिए शुरू करते हैं। एक बार मैं ज़रा अपना हाथ में रिमोट ले आती हूँ और कंट्रोल करते हैं हम हमारी स्लाइड्स को और पहुँचते हैं हमारे पहले पहले से, अ, टॉपिक पर। तो सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन, देखिए सबसे पहले तो आपको ये समझना चाहिए कि सीरीज और पैरेलल का क्या मतलब होता है। तो देखिए मान लीजिए कि दो तीन बच्चे खड़े हुए हैं कुछ इस तरह से, मैं अपने पास ही बना देती हूँ, एक बच्चा ये है और एक बच्चा ये है। अगर ये दोनों एक दूसरे का हाथ ऐसे पकड़े हुए हैं और एक और बच्चा आता है और ऐसे हाथ को पकड़ लेता है, तो इसका मतलब क्या, एक एक हाथ से जुड़े हुए हैं और एक सीरीज बना रहे हैं, एक लाइन बनाए हुए हैं, ठीक है। तो इसे हम कहते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन। अब पैरेलल कॉम्बिनेशन की बात करें तो भैया एक बच्चा ये है जिसका एक हाथ और ये दूसरा हाथ, ठीक है। इसी तरीके से एक और बच्चा है जिसका ये एक हाथ है और ये दूसरा हाथ है। ये दोनों ही अपने एक एक हाथ से दूसरे के दूसरे दूसरे हाथ को पकड़े हुए हैं, मतलब कि ये पैरेलली कनेक्टेड है। अब मैम ये क्या बता रहे हो आप, तो Electricity में ये बच्चे कहाँ से आ गए? तो हम बताएँगे रजिस्टर्स को इसी से रिलेट करते हुए। तो जैसा मैंने आपसे कहा कि सबसे पहले हम पढ़ते हैं रजिस्टर्स इन सीरीज। तो देखो हर एक रजिस्टर को किस सिंबल से डिनोट किया जाता है, जैसा कि आप डायग्राम में भी देख रहे हो, इस सिंबल से रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे हमारे दो हाथ होते हैं, रजिस्टर्स के भी दो टर्मिनल्स होते हैं, एक टर्मिनल ये, एक दूसरा टर्मिनल ये। अब जब मैं किसी रजिस्टर को इस तरह से कनेक्टेड करूँ कि ये दूसरे रजिस्टर के दूसरे टर्मिनल एक टर्मिनल के साथ कनेक्टेड है, या एक और रजिस्टर ले लेते हैं, तो इस कॉम्बिनेशन को कहा जाता है सीरीज कॉम्बिनेशन।
ठीक है, आई बात समझ में? अब Parallel Combination क्या होता है वो मैं जब पैरेलल पढ़ाऊंगी, थोड़ा सा वीडियो को आगे तक देखो तब बताएंगे। अब सीरीज कॉम्बिनेशन में मैम चलिए ठीक है, रजिस्टर्स होते हैं तो इससे होता क्या है। सीरीज में अगर आप रजिस्टर्स को लगा देते हो तो इस सर्किट में इन सीरीज, इन रजिस्टर्स के अक्रॉस अलग-अलग voltage की वैल्यू हमें मिलती है, voltage ड्रॉप होता है जिससे कि current की वैल्यू को हम लिमिट कर पाते हैं। सीरीज में जब रजिस्टर्स कनेक्टेड होते हैं तो इन तीनों ही रजिस्टर्स में सेम current फ्लो करेगा, लेकिन इन सभी के अक्रॉस voltage की वैल्यू अलग-अलग होती है। कैसे, तो चलिए प्रूव करते हैं। अब मान लीजिए कि हमें ये सब बिल्कुल भी नहीं पता था कि इनमें सेम current जाता है या अलग-अलग current जाता है। हम सिंपल एक सर्किट बनाया है हमने और हमने यहाँ पर तीन रजिस्टर्स को सीरीज में लगा दिया। क्लियर है? चलो, तो when two or more resistors are connected end to end to each other then they are said to be connected in series, है ना। अगर आपको लिखना है तो ये प्रॉपर एक डेफिनेशन है, ये हम लिख सकते हैं। अब यहाँ पर हमने एक रजिस्टर को क-, एक सर्किट को कंसिडर किया और हमने माना कि यहाँ पर एक बैटरी लगी हुई है जिसके अक्रॉस मान लीजिए वी voltage है, ठीक है, और एक अमीटर वोल्ट मीटर हमने voltage और current के मेजरमेंट के लिए लगा दिया और हमने ये माना कि चलिए यहाँ पर एक current फ्लो कर रहा है आई, या आप उसे कैपिटल आई भी लिख सकते हो, ठीक है। अब इसके डेरिवेशन को समझो जरा। अब देखिए, जब current I यहाँ जाएगा तो I इंटू आर वन मिलेगा। अब हमने Ohm's Law पढ़ा है, I current यहाँ गया, ठीक है, तो I इंटू आर वन बना। अब हमने ओम का नियम पढ़ा था, उसने हमें बोला कि V equals to I R होता है। अब जब ये I इंटू आर वन बन गया, मतलब कि यहाँ पर तो एक voltage क्रिएट हो गया, बिल्कुल, तो यहाँ पर एक voltage बनेगा we one, ठीक है। I फिर से आगे गया तो I इंटू आर टू हो गया, तो यहाँ पर we to voltage हो गया। I फिर से गया तो I इंटू आर थ्री के कारण यहाँ पर वी थ्री voltage हो गया। इसका मतलब कि रजिस्टर्स में current तो सेम जा रहा है लेकिन voltage डिवाइड हो रहा है। अब अगर इस पूरे टोटल voltage को मैं V मानूं, जो कि मुझे हमने बैटरी के थ्रू दिया था, तो जब जैसे ही मैंने बैटरी को ऑन किया तो रजिस्टर्स के अक्रॉस ये, ये voltage ड्रॉप हो गया। मतलब इस पूरे सर्किट में कितने वोल्टेजेस हैं, इसमें टोटल चार voltage हैं। एक तो voltage वो है जो बढ़ा, बढ़ रहा है और दो तीन voltage जो कि ड्रॉप हो रहे हैं। रजिस्टर के अक्रॉस जो voltage होता है उसको हम कहते हैं voltage ड्रॉप, ठीक है। अब ये जो voltage ड्रॉप्स हैं और ये जो आपका voltage है इसको कहा जाता है पोटेंशियल राइज। क्या बोलते हैं बेटा? पोटेंशियल राइज, क्योंकि ये क्या कर रहा है, voltage को बढ़ाने का काम कर रहा है, और इसे क्या कहते हैं, पोटेंशियल ड्रॉप, ठीक है। किसी भी सर्किट में एनर्जी कंजर्वेशन लॉ के according total potential rise equals to होता है ड्रॉप। मतलब कि जितना voltage आपने सर्किट में दिया है उसकी उतनी खपत के बराबर वो होता है। तो ये देखो, ठीक है, या फिर हम ये कह सकते हैं कि the summation of voltage in any closed loop circuit is equals to zero. तो अब इसको इक्वल्स टू जीरो करना है तो मैं क्या करूं, ये सारी चीजों को उठा करके यहाँ ले आती हूँ। V one minus V two minus V three equals to zero, इस तरह से लिख दिया। अब इनको माइनस हमने क्यों लिया, देखो या तो आप इसको इस तरह से समझो या दूसरा आप इस तरह से समझो कि the summation of overall voltage in any closed loop circuit is equals to zero. किसी भी क्लोज लूप सर्किट में जितने भी voltage हैं सबको जोड़ेंगे तो उनका सम किसके बराबर आएगा, जीरो के बराबर आएगा। ठीक है, अब क्योंकि ये भैया ये पोटेंशियल बढ़ाने वाला था और ये घटाने वाला, तो इनका साइन हमने क्या ले लिया है, माइनस साइन ले लिया है। ठीक है, अब हालांकि इसके पीछे एक और कहानी है लेकिन वो हम बाद में देखेंगे। तो सबसे पहले बच्चों आपको क्या करना है, ये आपको इस तरह से डायग्राम बनाना है और फिर लिख देना है टोटल voltage, सिंपल। ठीक है, क्या हो जाएगा, V equals to V one plus V two plus V three. ये कैसे हुआ, क्योंकि summation of V equals to होता है जीरो, तो V minus V one minus V two minus V three equals to zero. तो या तो मैं इसे ऐसे लिखूं या फिर ऐसे लिख देती हूँ। अब अगर मैं इस V1, V2, V3 की वैल्यू लिखना चाहूँ तो V1 की वैल्यू क्या हो जाएगी, तो जैसा हमने बोला कि जैसे ही बैटरी ऑन किया तो current फ्लो करने लगा। अब देखिए current की वैल्यू जो रहती है ना वो सेम होती है। कब तक सेम होती है, जब तक कि आप उसको अलग अलग ब्रांचेस में डिवाइड ना कर दो। तो भैया यहाँ पर current जाएगा, सेम जाएगा, तो यहाँ पे current गया तो I इंटू आर वन मिला तो we one की वैल्यू बन गई। We to के पास गया, आई जब are to में गया तो we to की वैल्यू बन गई, और जब आई जो है आर थ्री में गया तो we three की वैल्यू मिल गई और हमें मिल गया I into are three. तो हमारे पास ये तीनों वैल्यू थी। अब मैंने इन सारी वैल्यूज को उठा करके इस इक्वेशन वन में पुट कर दिया। तो जब मैंने इक्वेशन वन में पुट किया यहाँ पर तो क्या होगा मेरे पास बच्चों, अब देखो अभी मैं इसको मिटा रही हूँ सिर्फ समझाने के लिए, आगे आपको स्क्रीनशॉट लेने के लिए लिखा हुआ भी है। तो I into R one plus I into R two plus I into R three. अब क्योंकि I common है हमने I को बाहर ले लिया, ये हो गया R one plus R two plus R three. इससे क्या समझ में आ रहा है, इससे ये समझ में आ रहा है कि अगर किसी सर्किट में तीन Resistors सीरीज में कनेक्टेड हैं तो उन सबका समेशन किया जा सकता है इस तरह से डायरेक्टली, और इसे हम कहेंगे इक्विवेलेंट resistance. क्या कहेंगे बच्चों, इक्विवेलेंट resistance. अब इस resistance को टोटल resistance भी कहा जा सकता है, इसको इफेक्टिव resistance भी कहा सक-, कहा जा सकता है। तो V equals to R E Q, मतलब कि equivalent resistance I into R. ठीक है, तो सीरीज सर्किट, सीरीज सर्किट का मतलब क्या होता है, जहां पर रेजिस्टर सीरीज में हो। पैरेलल सर्किट मतलब कि जहां पैरेलल Resistors कनेक्टेड हो। तो सीरीज सर्किट में किस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, तो सीरीज सर्किट मतलब जिसमें रजिस्टर सीरीज में हो उसमें हम Resistors को सबको एक साथ जोड़ सकते हैं कुछ इस तरह से। ठीक है, तो this is the series combination. और इससे एक रिलेशन समझ में आया कि इक्विवेलेंट resistance सीरीज में कैसा होता है बच्चों। तो सीरीज के केस में अगर मुझे इक्विवेलेंट resistance निकालना है तो उसकी वैल्यू हो जाएगी R one plus R two plus R three.
ठीक है, या सिंपल से शब्दों में समझो तो जब रजिस्टर सीरीज में कनेक्टेड है तो उन्हें डायरेक्टली जोड़ दिया जा सकता है। समझ में आई बात? चलिए, तो यहाँ से ये बात तो हमारी क्लियर हो गई। ठीक है, अब ए डेरिवेशन अगर आपको नोट डाउन करना है तो आप कर सकते हो। ठीक है, आगे बढ़ेंगे और हम देखेंगे कि इससे हमें कौन-कौन से पॉइंट्स पता चले। तो some important points regarding series combination of resistors. तो रजिस्टर्स अगर सीरीज में होते हैं तो इनसे हमें क्या-क्या सीखने को मिला। तो the equivalent resistance is equal to the sum of all individual resistance. तो इक्विवेलेंट resistance मतलब क्या? टोटल resistance. आप इसे क्या कह सकते हो? टोटल resistance भी कह सकते हो। तो इक्विवेलेंट resistance अगर मुझे कोई सर्किट का पूछेगा, आगे न्यूमेरिकल्स आएँगे जिसमें आपसे पूछा जाएगा कि इक्विवेलेंट resistance निकाल करके बताइए, तो इक्विवेलेंट resistance को हम टोटल resistance भी कहते हैं। तो इस सर्किट का टोटल इक्विवेलेंट या फिर टोटल resistance क्या है, तो वो होता है सम ऑफ ऑल resistance. लेकिन बशर्ते, शर्त क्या होनी चाहिए, सारे रजिस्टर्स अगर सीरीज में है तो आप डायरेक्ट जोड़ दो। दूसरी बात, the equivalent resistance is thus greater than the resistance of either resistor. मतलब कि एक resistance, एक रजिस्टर के resistance से इक्विवेलेंट resistance का resistance कैसा होगा बच्चों, ज्यादा ही होगा, क्योंकि हमने सबको जोड़ दिया है। This is also known as maximum effective resistance. इसे और क्या कहा जाता है, मैक्सिमम इफेक्टिव resistance, सबसे ज्यादा इफेक्टिव resistance. ठीक है, मतलब कि आपके पूरे सर्किट में आपने बहुत सारे रजिस्टर लगाए हुए हैं, लेकिन सबको जोड़ करके जो इफेक्टिव resistance टोटल कितना है आपके सर्किट का, तो उसे कैसे, उसे हम कहते हैं maximum effective resistance, which is the sum of all individual resistance. Clear हुआ? अब दूसरी बात, the current through each resistor is same. Her resistor से जाने वाले current का मान कैसा होता है, बराबर होता है, एक जैसी वैल्यू होगी current की। The current through each resistor is same, current सबसे सेम जाएगा। The potential difference across each resistor is different. हमने अभी देखा कि सभी के अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस अलग होता है। तो तीन बातें बस बच्चों याद रखो, आर वन आर वन अगर सब सीरीज में है तो डायरेक्ट जोड़ दो। दूसरी बात, सभी के अक्रॉस current सेम रहेगा। तीसरी बात, voltage सभी के अक्रॉस अलग-अलग होता है। न्यूमेरिकल को सॉल्व करने के लिए पॉइंट आपको याद रखना रहेगा। अब देखिए यहाँ पर आपको निकालना है calculate the resistance between A and B. ठीक है, लेकिन ए और बी के बीच में अब हम देखो यहाँ पे क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले आपको ये देखना पड़ता है कि कौन-कौन सी चीजें पैरेलल में है, कौन-कौन सी सीरीज में है। लेकिन आप सोचेंगे कि मैम अभी आपने पैरेलल कॉम्बिनेशन तो बताया नहीं, तो चलिए पहले पैरेलल कॉम्बिनेशन को समझ। तो देखिए सबसे पहले हम समझेंगे पैरेलल कॉम्बिनेशन होता क्या है। अब देखिए मान लीजिए कि एक आपके पास, एक सेकेंड थोड़ा सा वेट करिए, हाँ मान लीजिए कि ये इस तरह से एक रजिस्टर है, ओके। अब एक और रजिस्टर मैंने कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब देखो क्या है कि इनके पॉइंट से पॉइंट कनेक्टेड है, ये देखो है ना। अब ये किस पॉइंट, यहाँ पे एक ये है, ये एक रजिस्टर है, ठीक है। अब ये कॉम्बिनेशन कहलाता है पैरेलल कॉम्बिनेशन। क्यों कहलाता है पैरेलल कॉम्बिनेशन? क्योंकि देखो ये इसका ये वाला जो हैंड है या ये वाला जो इसका नोड है वो इस कॉमन पॉइंट से कनेक्टेड है। इस तीनों का ये वाला जो दूसरे साइड का हाथ है वो इस कॉमन पॉइंट से कनेक्टेड है। मान लीजिए ये है आर वन, ये है are to और ये है आर थ्री. ये सब इसके एक साइड के सारे के सारे सिरे किससे कनेक्टेड है? एक पॉइंट से, ए पॉइंट से। और इन सब के सारे पॉइंट किससे कनेक्टेड है? एक पॉइंट से, जिसको कहते हो आप बी पॉइंट, ठीक है। तो जब इस तरह से रजिस्टर्स कनेक्टेड होते हैं तो हम कहते हैं कि they are in parallel combination. ये किसमें है? पैरेलली कनेक्टेड है। अब यहाँ से हमने इसको एक कंप्लीट सर्किट बना दिया। मैंने यहाँ पर एक बैटरी लगा दी, ठीक है, जिसका मान लेते हैं कि voltage है वी, तो ये हो गया क्लोज सर्किट। अब देखो जैसे ही बैटरी लगाई, ये कंडक्टिंग वायर है तो current फ्लो करेगा। अब देखो current को फ्लो करने के लिए तीन रास्ते दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। एक रास्ता इसके लिए ये वाला है, ठीक है, एक रास्ता ये है, एक रास्ता ये है। तो अब current क्या करेगा? अब जैसे पानी की धार जाती है, अब अगर मान लीजिए कि पानी में आपने कैसे तीन पाइप लगा दिए, ठीक है, एक पाइप ये है, एक पाइप ये है, एक पाइप ये है, तो पानी क्या करेगा? इससे फ्लो करेगा। अब मोटा, बहुत मोटी धार में पानी आ रहा था, ठीक है, अब ये तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, इसमें, इसमें और इसमें। उसी तरह से आपका जो current है वो भी तीन पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। कौन कौन से पार्ट? एक का नाम I one दे देते हैं, आई टू और I three. तो फ्लो है, फ्लो ऑफ चार्ज, मतलब कि कोई चीज बहुत सारी आ रही है और तीन पार्ट में, तीन रास्ते मिले तो तीन रास्तों में डिवाइड हो गई। पानी की तरह ही है ये। फ्लो का मतलब क्या होता है? फ्लो इज, यहाँ पे इलेक्ट्रिक current का फ्लो है, वहां पर वाटर current का फ्लो होता है। फ्लो कोई चीज इधर से उधर बह रही है, तो यहाँ पे current ने भी तीन पार्ट, तीन उसको जगह दिखी, तीन रास्ते दिखे, तो वो तीन पार्ट में डिवाइड हो गया। अब यहाँ से I one into R one, ठीक है, I two into R two, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कि क्या होगा कि आपका जो current है वो तीन पार्ट्स में डिवाइडेड है, है ना। अब जब भी कोई चीज पैरेलल में कनेक्टेड होती है तो उन सभी के अक्रॉस voltage की वैल्यू हमेशा सेम होती है। किसकी वैल्यू सेम होती है? voltage की वैल्यू, ठीक है। तो यहाँ पे voltage कितना दिया हमने? V। इसका मतलब कि यहाँ से ए से लेकर के बी पॉइंट तक सभी में क्या होगा? V voltage ही होगा। इसका मतलब आर थ्री के अप्रॉक्स भी कितना voltage होगा? V, ठीक है। यहाँ पर भी V voltage होगा और यहाँ पर भी voltage V होगा। मतलब कि जब पैरेलल कॉम्बिनेशन होता है तो current जो होता है वो डिवाइड होता है। क्या होता है बच्चों? current डिवाइड होता है और जो voltage है वो सेम रहता है। ये बात समझ में आई? voltage कैसा है आपका? सेम है। यहाँ पर भी V है, यहाँ पर भी V है, क्योंकि यहाँ पर देखो ये पॉइंट पर जो voltage है और ये पॉइंट पर जो voltage है वो सेम होगा, ठीक है। अब यहाँ से यहाँ ये पॉइंट मतलब कि ए पॉइंट की ही बात की जा रही है, ये पॉइंट मतलब बी पॉइंट की, तो यहाँ पे ए पर पॉजिटिव और बी पर आप नेगेटिव मान लीजिए, और ये जो यहाँ पर voltage है वो कैसा है? प्लस माइनस वी, मतलब वी voltage है, ठीक है। तो यहाँ से देखिए हाँ, सारी की सारी चीजें वी के साथ कैसी है, पैरेलली कनेक्टेड है, तो सब में voltage की वैल्यू सेम ही होगी। अब यहाँ पर कौन डिवाइड हो रहा है, current डिवाइड हो रहा है। तो अब इसको सॉल्व करके कैसे देखेंगे, the total current flows in a circuit is equals to zero, ठीक है, या फिर मैं लिख सकती हूँ the summation of I equals to zero, ठीक है। किसी भी क्लोज सर्किट में बहने वाले टोटल current का अमाउंट अगर सम करोगे तो वो जीरो हो जाएगा, ठीक है। That means I equals to क्या होगा, I one plus I two plus I three, ठीक है। अब यहाँ से अगर मैं I one की वैल्यू निकालना चाहूँ तो I one की वैल्यू क्या होगी, V by are one, ठीक है। कैसे निकाली, क्योंकि हमारा Ohm's Law कहता है कि V equals to I R, तो I equals to क्या हो जाएगा, V by R, ठीक है। आई टू की वैल्यू निकालेंगे तो V upon are to, ये हो जाएगा V upon are three, और I की जगह मैं लिख सकती हूँ V by R, ठीक है। I की जगह क्या लिख सकते हैं हम, V by R. कैसे, अभी तो देखो अभी R की वैल्यू तो हमें पता नहीं, तो अभी हम इसको कैपिटल I लिखेंगे। अब यहाँ से मैंने क्या किया, V को कॉमन ले लिया, तो ये हो जाएगा one upon R one plus one by R two plus one by R three. तो ये जो मुझे यहाँ पर वैल्यू मिली है R की, जिसको आप कह रहे हो one by R one plus one by R two plus one by R three, this is equivalent resistance, ठीक है, या फिर टोटल या फिर इफेक्टिव टोटल resistance, ठीक है, maximum effective resistance of a circuit. आई बात समझ में? तो इसे क्या कहते हैं हम, total effective resistance of a circuit. तो पैरेलल में जब भी Resistors कनेक्टेड हो और आपको इनको मिला करके एक बनाना हो तो कैसे बनाओगे बच्चों, one by R one plus one by R two plus one by R three, मतलब जितनी भी चीजें पैरेलल में Resistors जितने भी पैरेलल में कनेक्टेड है उनको आप इस तरह से जोड़ सकते हो। तो यहाँ पे मैं क्या लिखूंगी अब, तो I equals to हो जाएगा V upon R E Q, ठीक है। तो ये रिलेशन से हमें पैरेलल कॉम्बिनेशन मिलता है और पैरेलल कॉम्बिनेशन से हमें क्या-क्या बातें समझ में आती है कि the total effective resistance of a of a circuit can be determined by one upon R one plus one by R two plus one by R three. और दूसरी बात ये याद रखनी है कि पैरेलल सर्किट में current डिवाइड होगा और voltage की वैल्यू सेम होती है, मतलब Resistors के अक्रॉस current अलग-अलग होता है लेकिन voltage की वैल्यू सेम होती है। क्लियर हो गया। अब इनसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं उनको अब हम थोड़ी सी नजर कर लेते हैं। अब जब भी ऐसे कोई क्वेश्चन आए सबसे पहले पैरेलल कॉम्बिनेशन को सॉल्व कर लीजिए। अब यहाँ पे देखो पैरेलल में कौन-कौन है, तो ये देखिए कि ये तीनों आपस में पैरेलल में है, तो सबसे पहले तो हम इसे सॉल्व कर लें, ठीक है। तो वन टू थ्री इनको कैसे करेंगे, तो one by one plus one by two plus one by three, इस तरह से हमें इसको ऐड करना पड़ेगा और यहाँ पर हमें वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। अब इनको ऐड कर लेते हैं तो एलसीएम लेंगे तो सिक्स आएगा, तो ये हो जाएगा six plus three plus two, ठीक है। That means, अ, ये कितना हो जाएगा, अ, थोड़ा सा क्या एकदम से ब्लैंक हो जाते हो, सात आठ नौ नौ ग्यारह, हाँ इलेवन बाई सिक्स, सॉरी ना, इलेवन बाई सिक्स आपके पास आंसर आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे इलेवन बाई सिक्स हमने लिख दिया। अब देखिए ये भी कैसे हैं, ये भी आपस में पैरेलल में है। कैसे समझ में आया? इसका ये वाला एंड और इसका ये वाला एंड इस कॉमन पॉइंट से कनेक्टेड है। यहाँ पे ये जो कॉमन पॉइंट है इससे, और ये वाला एंड और ये वाला एंड किससे कनेक्टेड है, इस कॉमन पॉइंट से, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये, ये दोनों भी पैरेलल में है, तो इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन कर लेते हैं। तो one upon five plus one upon six हमने किया, तो क्या हो जाएगा, सिक्स बाई इंटू फाइव हो जाएगा सिक्स प्लस फाइव, ठीक है, तो हो जाएगा इलेवन अपॉन थर्टी। तो यहाँ पर हमने लिख दिया इलेवन बाय थर्टी, ठीक है। नाउ आगे चलेंगे, एक और सेवन ओम। अब बताइए ये कैसे कॉम्बिनेशन में है। अब देखिए यहाँ पर दो नोड बन रहे हैं, एक यहाँ पर और एक यहाँ पे, ठीक है। ए और बी का आपको टोटल इफेक्टिव resistance बताना है, ठीक है। अब यहाँ पे ये तीनों तो हमें डायरेक्टली सीरीज में दिख रहे हैं, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तीनों को डायरेक्टली ऐड कर देंगे। तो four plus eleven by six plus eleven by thirty, ठीक है। और ये लास्ट वाले को इस तरह से छोड़ देंगे। अभी लास्ट वाले को हमने क्यों छोड़ा, क्योंकि बच्चों ये इसके साथ में कैसा है, पैरेलल कॉम्बिनेशन में है, क्योंकि इनको जब जोड़ करके मैंने एक सर्किट बना, एक रजिस्टर बनाया, तो इन सभी का ये और ये पॉइंट जो है ये कॉमन कॉमन पॉइंट से कनेक्टेड है, एक इससे और एक इससे, ठीक है, इसलिए ये आपस में पैरेलल में कहलाएँगे। तो ये पैरेलल कॉम्बिनेशन कैसे हो जाएगा बच्चों, तो इसको अगर मुझे पैरेलल कॉम्बिनेशन करना है तो सबसे पहले तो हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट से इसको सॉल्व करें। एलसीएम ले लेंगे सिक्स थर्टी का, ठीक है, तो थर्टी ही आएगा। ओके, अब इसको सॉल्व कर लें तो thirty into four plus eleven into five plus eleven, ठीक है, तो ये हमारे पास आंसर आएगा one twenty plus fifty five plus eleven divided by thirty. कुछ अगर कैलकुलेशन मिस्टेक्स है तो आप एक बार देख सकते हो, ठीक है, क्योंकि हम लोग डायरेक्ट डायरेक्ट फटाफट फटाफट इसको सॉल्व कर रहे हैं। तो हो जाएगा one twenty sixty six six one eighty six, तो one eighty six divided by thirty, इसको और थोड़ा सा हम, हम सिंप्लीफाई कर लें तो कितना होगा, one eighty six thirty one by five, ठीक है, इसका आंसर कितना आएगा, थर्टी वन बाय फाइव आएगा। अब इसको और सॉल्व कर लें तो थर्टी वन बाय फाइव, और ये दोनों आपस में कैसे हैं, पैरेलल में है, तो कैसे सॉल्व करेंगे बच्चों इसको, इसको जरा सा ध्यान से देखिएगा कैसे सॉल्व करेंगे इसे, ऐसे सॉल्व करेंगे one upon thirty one by five plus one by seven, तो ये फाइव ऊपर जाएगा और ये हो जाएगा thirty one plus one upon seven, ठीक है। So this will become हाँ तो अब इसको सॉल्व थोड़ा सा हम करेंगे तो हमारा इफेक्टिव resistance जो है टोटल वो आ जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हम ए और बी के बीच का जो टोटल हमारा वैल्यू है ये आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ठीक है, जो कि कितनी आएगी, 3.56 ओम्स आएगी। आप एक बार करके देखेंगे तो समझ में आएगा। चलिए अब ये सर्किट को बस मैं आपको बता दूं कि कैसे कैसे इसको सॉल्व करना है, कैसे हम चेक कर सकते हैं। देखिए, calculate the equivalent resistance between A and B. अब नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें इक्विवेलेंट resistance निकालना, मतलब टोटल resistance निकालना है। अब देखो, जैसा मैंने आपसे कहा, सबसे पहले हम देख लेते हैं लेफ्ट साइड, राइट साइड से हम क्वेश्चन को सॉल्व करना शुरू करेंगे। अब यहाँ पे मुझे दो रजिस्टर्स दिख रहे हैं, एक थ्री ओम का, एक टू ओम का। इसका मतलब क्या कि ये दोनों कैसे रजिस्टर्स हैं, सीरीज में है। सीरीज में है, ये कैसे जाना मैंने? मैंने इस तरह से जाना कि इन दोनों का जो एक एक एंड है वो ही कनेक्टेड है, दूसरा एंड कनेक्टेड नहीं है, तो इसलिए ये सीरीज में होंगे। तो अगर मैं इस सर्किट को रीड्रॉ करूं तो मेरा सर्किट कैसा हो जाएगा बच्चों, कुछ इस तरह से हो जाएगा। ठीक है, इन दोनों को आप कैसे ऐड करोगे, थ्री प्लस टू हम डायरेक्ट कर देंगे तो हमारे पास कितना आएगा, फाइव ओम आ जाएगा। और यहाँ से देखो बच्चों कि यहाँ पे आपने रजिस्टर्स ऐसे कैसे लगा दिए, ये हो गया फोर, फाइव और ये वन पॉइंट फाइव। और जब आप इनको ऐड कर देंगे तो फाइव ओम का एक रजिस्टर इस तरह से आपको यहाँ पर कनेक्ट कर देना है, क्योंकि ये सीरीज में है। अब हम देखें कि अगर ये दोनों रजिस्टर्स को देखा जाए तो एक एंड से ये वाला रजिस्टर कनेक्टेड था, एक एंड से ये वाला रजिस्टर कनेक्टेड था, लेकिन हमने उन दोनों को जोड़ के एक बना दिया। तो इसका मतलब कि हमें क्या करना पड़ेगा अब कि ये समझेंगे कि क्योंकि ये दोनों मिलकर के एक हो चुके हैं, तो अब ये दोनों अगर एक हो गए हैं तो एक एंड इसके ये वाले एंड से और एक एंड इसके ये वाले एंड से कनेक्टेड है, मतलब कि ये कैसा हो जाएगा बच्चों, ये पैरेलल में कहलाएगा। तो ये देखो ये दोनों रजिस्टर्स कैसे हैं, पैरेलल में हैं। तो हम इसका पैरेलल कॉम्बिनेशन सबसे पहले सॉल्व कर लेंगे। अब पैरेलल कॉम्बिनेशन कैसे सॉल्व होता है आप सभी को पता है, one upon five plus one upon five हम करेंगे। ठीक है, तो मुझे यहाँ पे ये एक रजिस्टर मिलेगा कुछ ऐसा, ठीक है, और ये हमारे दो पॉइंट्स जो पहले से निकले हुए थे ये हमने यहाँ पे निकाल दिए, ए और बी नाम के। अब फोर, वन पॉइंट फाइव और ये फाइव है तो कितना हो जाएगा, one upon five plus one upon five, LCM लेंगे फाइव ही आएगा। ठीक है, और यहाँ पे आपको क्या मिलेगा, क्योंकि एलसीएम लेंगे तो कितना आएगा बच्चों, फाइव आएगा, और ये हो जाएगा आपका टू अपॉन फाइव। क्लियर है, तो टू बाय फाइव जो है यहाँ की वैल्यू आ गई। अब आगे देखते हैं कि बाकी रजिस्टर्स कैसे हैं। तो अगर बाकी रजिस्टर्स को आप देखेंगे तो ये वाला जो रजिस्टर है ये इसके साथ सीरीज में है। ठीक है, एक रजिस्टर के साथ इसको सीरीज कॉम्बिनेशन में आपको सॉल्व करना होगा। तो चलिए हम इसको सॉल्व कर लेते हैं सीरीज कॉम्बिनेशन में। तो ये होगा बच्चों, अब आपके पास जो एक रजिस्टर बचेगा वो कुछ ऐसा बचेगा, ठीक है, कि ये इस तरह से कनेक्टेड होगा। अब ऐसा क्यों बनाया मैंने, फिर से मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि ये वाले रजिस्टर का एक एंड इससे कनेक्टेड था, एक एंड ये वाले रजिस्टर से कनेक्टेड था, लेकिन हमने इन दोनों को जोड़ करके एक बना दिया। तो एक बना दिया तो ये इस तरह से पैरेलल Combination हो जाएगा, ये होगा ए बी और यहाँ पे क्या बचेगा फोर, और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये हो जाएगा टू बाय फाइव, ठीक है। और कितना था आपके पास one upon one point five, तो वन वन पॉइंट फाइव, इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। ये होगा five by two plus one upon one point five को हम लिख सकते हैं फिफ्टीन, और ये ऊपर से टेन चला जाएगा। अब हम इसको सॉल्व करेंगे तो हमें हमारा जो आंसर है वो आएगा, क्या आंसर आएगा एक बार सॉल्व करके देख लेते हैं। तो ये हो गया टू और फिफ्टीन, ठीक है। तो डायरेक्ट आपको पता है कि आपको सिर्फ मल्टीप्लाई ही करना है, <coughs> सॉरी फिफ्टी, ठीक है। तो ये फिफ्टी हो गया। अब ये देखो five by two into fifty आप करेंगे तो ये होगा दो दूनी चार, पाँच दूनी सॉरी हाँ ट्वेंटी फाइव, ठीक है। एंड ट्वेंटी फाइव इंटू फाइव कर लीजिए, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ये टू कितना हो गया वन ज़ीरो फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये होगा एलसीएम फिफ्टी, ये होगा वन ज़ीरो फाइव प्लस यहाँ पे इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये होगा ten upon fifteen into fifty, ठीक है। कितना आंसर आपको मिलेगा यहाँ से, कुछ समथिंग पॉइंट में आंसर आएगा हमारा। तो इसको अगर आप पूरा सॉल्व करेंगे तो फाइनली आपको यहाँ पर एक resistance की वैल्यू मिलेगी, जिसको आपको फाइनली आखिरी वाले resistance के साथ, आप देखिए इतना सॉल्व मैं नहीं कर रही हूँ, वीडियो की लेंथ काफ़ी लंबी हो जाती है, तो यहाँ पे हम सिंपल सिंपल इसको बता देते हैं कि फोर और यहाँ पे आपको resistance मिलेगा जो कि आपका फाइनल resistance होगा, और वैल्यू क्या होगी आखिरी में one upon four upon one upon R, जैसा कि मैंने अभी आपको करके बताया था, वैसे आपको इसको सॉल्व करना है और आपका ये इक्विवेलेंट resistance यहाँ से निकल जाएगा, ठीक है। तो आंसर टू ओम करीबन आएगा। Now calculate the equivalent resistance between A and B. अब देखो मैथ सिंपल तो आपको आती ही, आप उसको कैलकुलेशन तो कर ही लेंगे, लेकिन बात यहाँ पर यह है कि इसको सॉल्व कैसे किया जाए, ठीक है। अब देखो यहाँ बहुत ईजी सा क्वेश्चन है, ये है आपका ट्वेंटी ओम, ठीक है, और ये तीनों रजिस्टर्स कैसे दिख रहे हैं हमें पैरेलल में, तो हम इनको पहले ही एक रजिस्टर कंसिडर कर लें। क्यों रजिस्टर कंसिडर कर लिया? क्योंकि ये तीनों रजिस्टर्स कैसे थे, पैरेलल में हैं, ठीक है। तो पैरेलल कॉम्बिनेशन के हिसाब से मैं इसे करूँगी one upon twenty plus one upon twenty plus one upon twenty, तो मेरा आंसर कितना आएगा, एलसीएम लेंगे तो आएगा ट्वेंटी और ये हो जाएगा थ्री अपॉन ट्वेंटी ओम्स, ठीक है। अब ये तीनों रजिस्टर्स कैसे हैं बच्चों, अब यहाँ पर जब आपने इन तीनों को पैरेलली सॉल्व कर लिया तो इनकी जगह पर सिर्फ आप एक सिंगल रजिस्टर यूज़ कर सकते हो जो कि 20 ओम और 20 ओम के साथ सीरीज में होगा। तो इसको सॉल्व करने के लिए three upon twenty plus twenty plus twenty, क्यों किया हमने ये, क्योंकि जब रजिस्टर सीरीज में होते हैं तो हम उनको डायरेक्टली ऐड करते हैं, और जब रजिस्टर्स पैरेलल में होते हैं तो one upon R one plus one upon R two करके उसे सॉल्व करते हैं। अब यहाँ से इसे सॉल्व कर लेंगे, एलसीएम आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। तो कितना हो जाएगा ये आपका ट्वेंटी, ठीक है, क्योंकि आपको कोई और एलसीएम नहीं है और कोई डिनोमिनेटर में वैल्यू नहीं है। ये हो जाएगा थ्री अपॉन ट्वेंटी, ठीक है, प्लस ये कितना है आपका फोर्टी अपॉन ट्वेंटी, तो फोर्टी इंटू ट्वेंटी करना पड़ेगा आपको, तो कितना आ जाएगा ये एट हंड्रेड, ठीक है, तो three into eight hundred divided by twenty, तो ये हो जाएगा eight zero three upon twenty something कुछ है, और इसका आंसर जो है वो six point six seven something आपका आएगा। क्लियर है? चलिए, तो यहाँ से ये तो हमारा क्वेश्चन सॉल्व हुआ। आगे बढ़ेंगे। Three resistors resistances of six, ten and ten ohms are connected in series, find the equivalent resistance. तो सिक्स, टेन और ट्वेंटी ये तीन Resistors हैं, आपको डायग्राम नहीं दिया हुआ है लेकिन आपको ये बताया हुआ है कि ये तीनों सीरीज में कनेक्टेड हैं, तो इनका इक्विवेलेंट resistance निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? डायरेक्ट कर देंगे क्योंकि सीरीज में हमें डायरेक्ट ऐड करना होता है। तो कितना आ जाएगा आपके पास आंसर? थर्टी सिक्स ओम्स। क्लियर है? चलिए, तो ये आपका आंसर हो गया। काफ़ी इजी सा क्वेश्चन था। आगे बढ़ेंगे, एक और क्वेश्चन है, three resistance one, one and two ohms are connected in parallel. आप कैसे कनेक्टेड होंगे ये देखो, डायग्राम आपको अगर नहीं दिया है तो आपको बना देना है, ये एग्जाम में थोड़ा अच्छे पॉइंट्स आपको देता है, ठीक है। तो ये होगा वन, वन और ये टू ओम। तो आंसर कैसे लिखेंगे? One upon one plus one upon one plus one upon two, ठीक है। और इसको सॉल्व कर लेंगे तो एलसीएम कितना आएगा? टू आएगा, ठीक है। ये होगा two plus two plus one, कितना होगा? Five by two. That means two point five something जो है आपकी वैल्यू यहाँ से आनी चाहिए, ठीक है। तो देखिए फोर अपॉन फाइव कैसे आ रही, दो दो चार और एक पाँच, फाइव बाय फोर, फोर कैसे आ गई? कुछ तो गड़बड़ है। नहीं, फोर नहीं आएगी क्योंकि वन अपॉन आप क्या करेंगे, one upon one plus one upon one plus ये टू है तो ये वन अपॉन टू करना होगा, ठीक है। और जब आप इसका एलसीएम लेंगे तो टू ही आएगा, कोई और उसमें ऑप्शन बचा नहीं है। ये हो जाएगा two plus two plus one, five by two ही आंसर है, फोर बाय फाइव आंसर नहीं है, ठीक है। हाँ, फाइव बाय टू को आप ये लिख सकते हो, आपका आंसर क्या है फाइव बाय टू, ठीक है। लेकिन हम इसे वन अपॉन आर क्योंकि हम निकाल रहे हैं तो आर की वैल्यू हो जाएगी two by five ohms. Clear है? चलिए देखते हैं हमारा ये नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में देखिए क्या है, बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले तो आपको ये 2.5 और 10 कैसे दिख रहे हैं, सीरीज में दिख रहे हैं। तो सबसे पहले हम इनको सॉल्व कर लेते हैं क्योंकि सीरीज कॉम्बिनेशन को कैसे सॉल्व किया जाता है, आर वन और are to दिया हुआ है तो आप इसको डायरेक्टली ऐड कर लो और दिस विल बिकम क्या, R one plus R two.
R one plus R two और ये क्या होगा 0.3। अब R one plus R two करोगे तो कितना हो जाएगा 12.5, ठीक है। अब ये दोनों कैसे दिख रहे हैं हमें, साफ साफ नज़र आ रहा है कि ये दोनों जो सर-, अ, रेजिस्टेंसेस हैं ये पैरेलल में कनेक्टेड हैं। तो पैरेलल में कनेक्शन को किस तरह से सॉल्व किया जाता है, ये रहा, ठीक है, आपका सॉल्यूशन। किस तरह से करेंगे हम इसे सॉल्व, ये होगा one upon twelve point five plus one upon zero point three equals to one upon R, ठीक है। टोटल resistance आप इस तरह से लिख सकते हैं और ये कितना होगा 0.3, ठीक है। और मल्टीप्लाइड के लिए, मल्टीप्लाइड बाय क्या करना होगा आपको, 12.5 ही करना पड़ेगा, लेकिन हम उसको 0.3 भी लिख सकते हैं, ठीक है। प्लस यहाँ पे हो जाएगा ये 12.5, ठीक है, डिवाइडेड बाय 12.5 इंटू 0.3, ठीक है। चलिए तो इसको अपन फटाफट से सॉल्व करेंगे और ये होगा 12.8 डिवाइडेड बाय 12.8 इंटू 0.3, ठीक है। और जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर लगभग आएगा 0.29, ठीक है। और 0.29 कैसे आ रहा है इसको भी देख लेते हैं, ठीक है। चलिए तो 12.8 से 12.8 मैं कैंसिल करवाती हूँ यहाँ से, एंड नहीं 12.8 के, हाँ ये तो 12.5 है ना, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 12.8 और एक सेकेंड बच्चों थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो गई, ये होगा 12.5 divided by 12.8 divided by 12.5 into 0.3। इसको हम सॉल्व करें तो ये हो जाएगा 128, ये होगा 125 इंटू 3, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय 10, 10 एंड 10। तो 10 से 10 हमने यहाँ से कैंसिल कर दिया, ठीक है। और कुछ कोई कैंसिल हो रहा है क्या, तो 128 divided by 125 into three equals to one upon R है, जिससे मैं लिख सकती हूँ 125 into three divided by 128, ठीक है। अब आंसर जो है बच्चों ये पॉइंट में ही आना है, और क्या आंसर आना है तो मैं आपको डायरेक्टली बता दे रही हूँ। इसका जो आंसर आएगा लगभग ये आएगा 0.29, ठीक है। तो 0.29 ओम्स जो है हमारा आंसर आएगा जब आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो। देखिए यहाँ पर एक बहुत ही प्यारी बात है कि मेरा नाम तो आप सब जानते होंगे, फिजिक्स वाली टीचर सुरभि मैम, लेकिन Step Up Academy के नाम को ना हमें दूर दूर तक पहुंचाना है ताकि ये जो अच्छी एजुकेशन दी जा रही है वो सारे बच्चों तक पहुंचे। अब आ जाते हैं पॉइंट की मुद्दे की बात जिसे आप देखने के लिए आए हैं, और वो ये है कि सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन के न्यूमेरिकल्स को कैसे सॉल्व किया जा सकता है। तो चलिए फटाफट से देखेंगे सीरीज और पैरेलल कॉम्बिनेशन क्या होता है। हमने आपको लास्ट वीडियो में समझाया था कि बच्चों अगर जो रजिस्टर्स हैं वो इस तरह से कनेक्टेड है, मैंने अपने ऊपर ही बना दिया देखो, तो अगर इस तरह से कनेक्टेड है तो they are, uh, said to be in series combination, और अगर इस तरह से कनेक्टेड है कि उनके दोनों दोनों एंड एक दूसरे से किसी एक पॉइंट से, किसी कॉमन पॉइंट से कनेक्टेड हो, तो they are said to be in parallel combination.
अब इनको सॉल्व कैसे किया जाता है? तो हम इनको जोड़ करके एक बना सकते हैं, लेकिन ऐसे ही नहीं जोड़ा जा सकता। सीरीज में अगर कोई रजिस्टर्स हैं तो उन्हें आप directly R one plus R two plus R three कर देंगे तो ये आपका टोटल resistance हो जाएगा। लेकिन अगर इस तरह से रजिस्टर्स कनेक्टेड हैं तो इन्हें कैसे सॉल्व किया जाए? तो इन्हें सॉल्व करने का भी बहुत आसान तरीका है। इन तीनों की जगह उठा करके मैं सिर्फ एक रजिस्टर रख सकती हूँ जिसका नाम हो जाएगा वन अपॉन आर। मान लीजिए अगर ये आर वन, ये are to और ये आर थ्री है तो one upon R one plus one upon R two plus one upon R three, ठीक है। तो इस तरह से इन तीन की जगह मैं एक रजिस्टर लगा सकती हूँ और ऐसे पैरेलल कॉम्बिनेशन को सॉल्व कर सकती हूँ। अब ये तो मुझे ठीक है समझ में आ गया, लेकिन न्यूमेरिकल का क्या मैम, जब न्यूमेरिकल में इस तरह का सर्किट दिया जाएगा तो मैं इसे कैसे सॉल्व करूँ? तो चलिए करते हैं, मजे से करेंगे, देखेंगे। तो देखो सबसे पहला है कि study the given circuit diagram and answer the questions given below. अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, उनको आपको सॉल्व करना है। अब सबसे पहले तो इस सर्किट को ध्यान से देखो, बहुत ध्यान से देखना है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको ए ए लिखा हुआ है। इस ए को देख के बिल्कुल घबराने की बात नहीं है। ए होता है आपका एमीटर, जो कि current की रीडिंग लेने के लिए यूज किया गया होगा इस सर्किट में। और साथ में यहाँ पे फोर ओम का एक रजिस्टर लगा हुआ है और एट ओम के दो रजिस्टर्स लगे हुए हैं और एक बैटरी लगी हुई है और साथ ही साथ में की लगी हुई है। अब अगर ऐसा कुछ डायग्राम दिया जाए तो उसको देखने के बाद आपको कुछ टेंशन लेना नहीं है। सिंपल आप ये मान के चलिए कि ये दोनों यहाँ है ही नहीं, ये तीनों यहाँ है ही नहीं। हमें सिर्फ इन तीन चीज, चार चीज़ों से मतलब है। और वो तीन चार चीज़ें कौन कौन सी होती हैं? voltage, current, resistance. तीन भी नहीं, चार भी नहीं, तीन ही है, ठीक है। तो इन तीन चीज़ों से आपको मतलब होना चाहिए। और इसको कैसे सॉल्व करते हैं तो चलो फटाफट से देखते हैं कि क्वेश्चन उन्होंने क्या पूछा है। So effective resistance of two eight ohm resistors in the combination. क्या पूछा उन्होंने? Effective resistance of two eight ohm resistors. Effective resistance बोले या फिर अगर आपसे बोला जाए टोटल resistance, क्या बोला जाए? टोटल। टोटल resistance क्या होगा दो एट ओम रजिस्टर का, या फिर आपको सिंपल इतना बोलना है कि भाई ये जो दो एट ओम के रजिस्टर्स हैं इनको जोड़ करके एक बना दो, है ना। तो ये आपको यहाँ पर करना है, तो वो बताना है। अब चलो पहले तो हम ढूंढेंगे कि दो एट ओम के रजिस्टर्स कौन कौन से हैं। तो एक ये रहा और एक ये रहा। अब अगर इसको ध्यान से देखोगे तो आप ये पाओगे, देखोगे तो पाओगे कि ये यहाँ से दोनों, इनका ये वाला हाथ, इसका ये वाला हाथ, ये एक कॉमन पॉइंट इस तरह से कनेक्टेड है, कॉमन पॉइंट से कनेक्टेड है। और जब भी भाई दो लोग ऐसे पकड़े हैं एक दूसरे का हाथ, एक एक हिस्सा, एक एक हाथ उनका एक एक साथ कनेक्टेड है, तो वो पैरेलल में कहलाते हैं। तो देखो इनका ये वाला हाथ यहाँ से जुड़ा हुआ है और ये वाला हाथ यहाँ से, तो मतलब ये पैरेलल में है। देखो इतना लंबा चौड़ा इसलिए समझा रही हूँ, कई बच्चे सोच रहे होंगे सीधे सीधा तो दिख रहा है, इतना क्या लंबा चौड़ा समझा रहे हैं। समझाना पड़ता है, किसी किसी को नहीं पता है तो उसको बताना पड़ता है। तो ये देखो यहाँ पे ये दोनों पैरेलल में है और इनका पैरेलल कॉम्बिनेशन को सॉल्व अगर मैं कर दूं तो ये सर्किट कैसा हो जाएगा, कुछ इस तरह से। मैं ये अमीटर नहीं बना रही हूँ, अगर ये दोनों Parallel में है तो इनकी जगह मैं एक रजिस्टर को लगा सकती हूँ और ये रहा मेरा voltage. अब अगर बीच में लगाना है तो ये हो गई आपकी की और ये आपका एक एमीटर और ये दूसरा एमीटर, ठीक है, जिससे कोई मुझे ज़्यादा लेना देना है नहीं। अब यहाँ पे 8 ओम और 8 ओम के मुझे दो रजिस्टर्स दिखाई दे रहे हैं और इन्हें मैं कुछ इस तरह से सॉल्व कर सकती हूँ। बहुत आसान है। And this will become two by eight. तो मेरा वन अपॉन आर जो इफेक्टिव आया है वो वन अप टू बाई एट आया है, लेकिन मैं इसको इस तरह से लिखूंगी, आर इफेक्टिव इक्वल्स टू, अगर two by eight equals to one upon R है तो आर इक्वल्स टू क्या होगा, eight by two, that is four ohm. तो यहाँ से इन दोनों का जो टोटल इफेक्टिव resistance आ रहा है, मतलब कि अगर मैं इन दोनों को जोड़ दूं और एक रजिस्टर यहाँ पर लगा दूं तो आप बोलेंगे कि मैडम ये तो बड़ा ही आसान क्वेश्चन है, तो है ना, तो 4 ओम यहाँ से आ जाएगा और ये हो गया आपका 8 वोल्ट की बैटरी। तो आपसे पहले क्वेश्चन में यही पूछा था, क्या पूछा था कि इफेक्टिव resistance क्या है, तो answer will be a 4 ohm. Clear है, काफी आसान, बहुत मजेदार। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। Current flowing through 4 ohm resistor. अब देखिए यहाँ पे 4 ओम रजिस्टर से कितना current जा रहा है ये हमें बताना है। अब इसे निकालने के लिए तो सबसे पहले मुझे क्या करना पड़ेगा, ये मुझे थोड़ा सा चेक करना पड़ेगा। मुझे ये देखना होगा कि आगे जो रजिस्टर्स हैं क्या वो इसके साथ सीरीज में है या Parallel में है। थोड़ा सा हमें ये देखना पड़ेगा। क्यों देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ देखिए क्या है कि आपको 4 ओम के अक्रॉस current निकालना है। कौन सा current निकालना है, जो इससे जा रहा है, ठीक है। अब इस सर्किट को अगर आप फिर से रीड्रॉ करोगे तो अब ये सर्किट कैसा बचा है, ऐसा बचा है, ठीक है। मतलब कि 4 ओम और ये हो गया आपका 4 ओम, ठीक है, और ये हो गया वी, ठीक है, जिसकी वैल्यू आपको दी है 8 वोल्ट। अब अगर मुझे current निकालना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, V बाय आर करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से V बाय आर कैसे करूँ मैं, मुझे ये 4 ओम का रजिस्टर दिया हुआ है और यहाँ पर voltage दिया हुआ है, 8 वोल्ट दिया हुआ है, लेकिन ये जो रजिस्टर है इसके साथ में जुड़ा हुआ है, तो सिर्फ इसका कैसे आप current निकालोगे। तो देखो ये कैसे है, ये दोनों आपस में सीरीज में कनेक्टेड है। तो सीरीज में कनेक्टेड है मतलब कि दोनों में से एक ही current जाएगा, क्योंकि हमने पहले पढ़ा हुआ है कि सीरीज कॉम्बिनेशन में जो current फ्लो करता है वो सेम करता है। मतलब कि टोटल मुझे यहाँ का resistance निकालना पड़ेगा। अब टोटल resistance क्या हो जाएगा बच्चों, तो आर इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, ये 8 ओम हो जाएगा, ठीक है। और V की वैल्यू ऑलरेडी 8 ओम दी हुई है, तो V इक्वल्स टू क्या होगा, 8 by eight, that is 1 ampere का जो current है वो यहाँ पर फ्लो करेगा। अब कई बच्चे सोच रहे होंगे कि मैम अगर सिर्फ इसका पूछा है तो क्या हम 8 बाय 4 नहीं कर सकते थे? नहीं कर सकते थे, क्योंकि इसके साथ में एक सीरीज में एक और रजिस्टर जुड़ा हुआ है, तो टोटल current जो फ्लो करेगा दोनों में सेम करेगा, इसलिए आपको दोनों रजिस्टर्स को ऐड करना पड़ेगा। अगर Parallel में होता तो हम फिर भी निकाल लेते।
है ना। और दूसरी बात, हम इसलिए नहीं निकाल पाए क्योंकि यहाँ पर voltage जो है वो डिवाइड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर दोनों Resistors जो हैं ये सीरीज में कनेक्टेड हैं, तो यहाँ पे कुछ और voltage है और यहाँ पे कुछ और voltage है, ठीक है। तो इस वजह से हमें टोटल resistance निकालना पड़ा और हमने उससे देखा कि हमारा जो सर्किट में current है वो वन एम्पियर जा रहा है। तो current flowing through the circuit is current flowing through four ohm. तो पूरे सर्किट में जो current जा रहा है वही current जो है वो फोर ओम रजिस्टर से जा रहा था, इसलिए हमने टोटल resistance निकाला और फिर वैल्यू निकाल ली। आगे बढ़ेंगे, potential difference across four ohm resistor. अब आप देखो पोटेंशियल डिफरेंस जब तुम्हें निकालना है फोर ओम रजिस्टर के अक्रॉस, तो फिर आप अलग-अलग कर सकते हो। अब देखो यहाँ पे तो क्या है ना कि फोर ओम दोनों ही हैं, ये भी फोर है, ये भी फोर है। अब हमें क्या निकालना है, इनके अक्रॉस पोटेंशियल कितना होगा, voltage कितना होगा, ठीक है, वी वन और वी टू, इनकी वैल्यू निकालनी है। <coughs> तो अब आप अलग-अलग कर सकते हो क्योंकि आपका टोटल voltage यहाँ से एट वोल्ट था, जिसे अभी हमें मतलब नहीं है, लेकिन हमें पता है कि इससे current जो है वो वन एम्पियर का फ्लो कर रहा है। तो अगर मुझे यहाँ पे V निकालना है तो V क्या, कैसे निकलता है, V equals to होता है I into R। अब यहाँ पे I क्या है, वन एम्पियर, और R क्या है, क्या मैं बाहर थी फ्रेम से, चलो ठीक है मैं यही हूँ ना, और R क्या है, फोर है, तो वन इंटू फोर कितना हो जाएगा, फोर वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो voltage drop across four ohm resistor will be V one equals to four, ठीक है। <coughs> अब यहाँ पे अगर मुझे निकालना है तो देखो सेम ही बात है, resistance की वैल्यू और current की वैल्यू सेम है, इसलिए यहाँ पे we to की वैल्यू भी कितनी हो जाएगी, फोर वोल्ट ही हो जाएगी। तो दोनों के अक्रॉस जो current है, जो voltage ड्रॉप है वो कितना है, फोर वोल्ट है। ये देखो अगर यहाँ ऑप्शन नहीं भी दिया है तो दिख रहा है four volt will be the voltage drop, ठीक है। अब ये हम इतने फ्रीली कैसे कर पा रहे हैं, इसलिए कर पा रहे हैं क्योंकि हमने एक चीज़ पढ़ी थी कि जब भी कोई रेजिस्टेंसेस सीरीज में कनेक्टेड होते हैं तो इसका मतलब है कि भाई उनमें current सेम जाएगा और voltage की वैल्यू अलग-अलग होगी। तो बस उसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए हम सारी चीज़ों को सॉल्व करते जा रहे हैं। अब आगे बढ़ेंगे, power dissipated in four ohm resistor. अभी पावर का डिसिपेशन कितना होगा, कितनी पावर को ये यूज करेगा। अब देखो पावर को निकालने के लिए आई स्क्वायर आर ही आपको करना है, ठीक है। तो power equals to four ohm के अक्रॉस निकालनी है तो आई स्क्वायर आर हम इसलिए करते हैं क्योंकि हीट के फॉर्म में पावर डिसिपेट हो रही है, वहाँ पे जो voltage ड्रॉप हुआ है वो voltage की खपत कैसे हो रही है, तो पावर जो है वहाँ पे कंजम्पशन हो रहा है और डिसिपेट हो रही है वो हीट के फॉर्म में, और हीट के फॉर्म में हम पावर को लिखते हैं तो आई स्क्वायर आर लिखते हैं। तो आई की वैल्यू है वन और आर की वैल्यू है फोर, तो आपकी जो पावर डिसिपेशन है वो भी कितना आएगा, फोर वॉट आएगा, ठीक है। या फिर आप दूसरा फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, तो कितना होता है, P equals to V into I होता है। अब V कितना है आपका, पावर अक्रॉस फोर ओम निकालनी थी तो four into one, that means four watt. Clear है। चलिए तो ये हो गया।
अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये वाला क्वेश्चन आई होप समझ में आ गया है या नहीं आया है बता देना, अभी अभी तुरंत तुरंत कमेंट पे भी बता सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। आगे आते हैं और देखेंगे कि an electric lamp of resistance 20 ohm and a conductor of resistance 4 ohm are connected to 6 volt battery as shown in the figure. अब भाई देखो यहाँ पे दो आपके रेजिस्टेंसेस हैं। आप बोलेंगे कि मैम डायग्राम में तो एक ही दिख रहा है, लेकिन यहाँ पर एक इलेक्ट्रिक लैंप लगाया हुआ है जिसका resistance, इंटरनल resistance है 20 ओम, ठीक है। अगर ये 20 ओम resistance है तो भाई ठीक है, हमें ये 20 ओम को भी कंसिडर करना पड़ेगा, ठीक है। तो 20 ओम और ए, एक तरीके से यहाँ पे बल्ब आपको सीरीज में दिख रहा है, लेकिन आप इसे क्या समझ सकते हो कि ये दो रेजिस्टेंसेस लगे हुए हैं, ठीक है, इस तरह से। आप देखो सबसे सिंपल डायग्राम बना करके सॉल्व कर लिया करिए। ये हो गया 4 ओम और यहाँ से ये 20 ओम। अब क्या बोल रहे हैं वो आपसे, टोटल resistance निकालिए। तो बहुत ईजी है, टोटल resistance क्या होता है, टोटल resistance मतलब कि सर्किट में जितने भी रेजिस्टेंसेस लगे हुए हैं, ठीक है, उन सबका आपको क्या करना होगा, सम करना होगा। तो वो कितना हो जाएगा, 4 प्लस 20। अब मैंने 4 प्लस 20 डायरेक्ट क्यों कर दिया, क्योंकि ये दोनों आपस में कैसे हैं, they are in series combination, ठीक है। तो सीरीज में करने के लिए हमें क्या करना होता है, डायरेक्टली ऐड करना होता है। तो आ जाएगा हमारे पास answer 24 ohm, simple is that, ठीक है। तो 24 ओम का टोटल resistance है। आगे बढ़ेंगे, the current through the circuit. अब सर्किट से current कितना जा रहा है, अब देखो टोटल resistance मुझे पता चल गया है कितना है, 24 ओम। और दूसरी चीज मुझे क्या पता चली है कि voltage की जो वैल्यू है वो है 6 वोल्ट। अब मुझे टोटल current निकालना है, तो current की इक्वल्स टू क्या होता है, I equals to V by R होता है, ठीक है। तो voltage है आपका 6 डिवाइडेड बाय 24, तो ये आपकी आई की वैल्यू आ जाएगी, तो 1 बाय 4, और इसको आप करेंगे तो पॉइंट में समथिंग कुछ आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है, है ना। चलिए अब है the potential difference across the electric lamp and the conductor. अब आपको दो चीजें पूछी है कि भाई ये जो इलेक्ट्रिक लैंप है और ये जो कंडक्टर है इनके अक्रॉस पोटेंशियल डिफरेंस आपको निकालना है। अब देखो मुझे पता है कि इसका resistance है 20 ओम और सर्किट से current कितना फ्लो हो रहा है, 1/4 फ्लो हो रहा है। तो और ये दोनों सीरीज में, इसका मतलब कि यहाँ से भी 1/4 एम्पियर current जाएगा, यहाँ से भी 1/4 एम्पियर current जाएगा। अब इसके अक्रॉस अगर मुझे पोटेंशियल डिफरेंस निकालना है तो कैसे निकालेंगे, तो ये हो जाएगा आपका resistance पता है तो V इक्वल्स टू होता है I इंटू आर, ठीक है। तो I की वैल्यू है 1/4 और V की वैल्यू कितनी है 4, तो कितना आपका पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है 1 वोल्ट। तो यहाँ पे पोटेंशियल ड्रॉप की वैल्यू कितनी है 1 वोल्ट है। आगे बढ़ेंगे, यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे resistance मेरा 20 था और current की वैल्यू तो 1/4 ही है, और V निकालना है तो I इंटू आर करना है, मतलब 1/4 इंटू 20 कर दो, कितना आएगा? 5 एम्पियर, 5 वोल्ट। तो यहाँ पर कितना हो गया? Plus minus V equals to 5 volt. तो 5 वोल्ट का voltage ड्रॉप यहाँ पर हो रहा है, यहाँ पर 1 वोल्ट, यहाँ पे 5 वोल्ट। आगे क्या पूछा है ये भी देख लेते हैं। Power of the lamp, power निकालनी है हमें, P की वैल्यू निकालनी है। तो P equals to V into I, तो V की वैल्यू कितनी है? 5 है, और I कितना है? 1/4 है, ठीक है। तो कितनी वैल्यू आएगी आपके पास? 1 पॉइंट समथिंग कुछ वैल्यू आएगी, ठीक है। तो चलिए सारे आंसर्स हमने निकाल लिए, वन बाय वन देख लेते हैं। हमारा टोटल resistance 24 था, बिल्कुल 24 है। उसके बाद पावर निकालनी थी तो भाई हमने current को सॉल्व नहीं किया, हमने 1/4 लिखा जो कि 0.25 होगा, तो ये 0.25। इसके बाद इलेक्ट्रिक लैंप के अक्रॉस, अ, voltage ड्रॉप निकाला हमने, और उसके बाद हमें पावर निकालनी है। तो पावर निकालने के लिए बस मैंने वो आपको दिखाया नहीं, मैं बता देती हूँ कि अगर लैंप के अक्रॉस मुझे पावर निकालनी है तो मुझे क्या पता होना चाहिए, V into आई, तो आई तो मुझे पता है कि 1/4 है और V कितना है आपका 5 है। तो लैंप के अक्रॉस जो पावर होगी वो क्या होगी बताइए ज़रा फटाफट से, कैसे बताएंगे। तो पावर की वैल्यू हो जाएगी 5 और साथ में हमें ये resistance को भी लेना पड़ेगा, तो आपका वैल्यू आ जाएगी कितनी, अ, 1.25, ठीक है। तो यहाँ से ये हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। अब, अब देख लेते हैं कि नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। ये जो नेक्स्ट क्वेश्चन है काफ़ी भारी भरकम सा क्वेश्चन आपको दिख रहा होगा। अब कई बच्चे इसको देख के ही डर जाते हैं, कोशिश ही नहीं करेंगे सॉल्व करने की। तो उन सारे बच्चों के लिए एक छोटी सी दो लाइन मैं आपके सामने रख रही हूँ कि कोशिश कर हल निकलेगा, आज नहीं तो कल निकलेगा। अर्जुन के तीर सा सध मरुस्थल से भी जल निकलेगा। ये लाइन आपने पहले भी सुनी होगी। तो भाई मेहनत करते रहनी है, कोशिश करते रहनी है, जो चीज़ आप पाना चाहते हो वो डेफिनेटली पालोगे। तो चलो फटाफट से इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। जब भी ऐसा लगे ना कि डाउन फील कर रहा हूँ तो ये जो मेरी लाइन्स है ना इनको याद रख लेना, कोशिश करने से कभी भी हार नहीं मानना। अब इस क्वेश्चन को भी हार नहीं माननी हो। यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे पैरेलल कॉम्बिनेशन आपको यहाँ पे दिख रहा है, जिसमें आप आर वन, टेन और फाइव को बिल्कुल साफ-साफ देख रहे हो कि ये पैरेलली कनेक्टेड है। अब इनको सॉल्व कैसे किया जाए? अब इसको सॉल्व करने का एक बहुत सिंपल तरीका है। क्वेश्चन में आपसे बताया हुआ है कि आपको आर वन की वैल्यू निकालनी है और यहाँ पे 2 एम्पियर दिख रहा है current. अब आप बोलोगे कि मैम ये कैसा 2 एम्पियर है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये एमीटर है जो कि रीडिंग दिखा रहा है 2 एम्पियर, मतलब कि सर्किट में इस वक्त 2 एम्पियर current फ्लो कर रहा है। अब मुझे आर वन की वैल्यू निकालनी है तो सबसे पहले मैं क्या करूंगी, तो स्टेप 1 हमारी होना चाहिए कि मुझे टोटल resistance निकाल लेना है। क्या निकालना है बच्चों? टोटल resistance निकालना है, मतलब कि इस पूरे सर्किट में जो भी टोटल resistance की वैल्यू उसे आपको कैलकुलेट कर देनी है। अब ये टोटल resistance क्या होगा, तो this will be R effective equals to, अब देखो यहाँ से चलेंगे तो ये तीनों पैरेलल में है तो हम इनको पैरेलल ही जोड़ दें, one upon five plus one upon ten plus one upon R one. अब ये तीनों के तीनों, ये दोनों Resistors के साथ में कैसे कनेक्टेड है, सीरीज में, क्योंकि अगर इन तीनों को मैं जोड़ूँगी, इसको आप जोड़ोगे तो एक रजिस्टर आपको यहाँ से मिलेगा और ये इन दोनों के साथ में सीरीज में होगा। तो मैं इनको डायरेक्टली सीरीज में कनेक्ट कर देती हूँ, तो कितना होगा, प्लस सिक्स प्लस सिक्स, क्लियर है। अब यहाँ से टोटल इफेक्टिव resistance कितना हो जाएगा, अगर मैं इस हिसाब से देखूँ तो इसको और सॉल्व कर लेते हैं, ये होगा twelve plus one by five, ये टेन, इसको सॉल्व कर ही लेते हैं हम, इसका टाइम इतना लगाना क्यों, ये हो जाएगा two plus one that is twelve plus three by ten, ठीक है। और सॉल्व कर लेंगे, ये हो जाएगा, sorry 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 sorry, ये हो जाएगा plus one upon R one, ठीक है। और सॉल्व कर लेते हैं तो ये होगा टेन और ये हो जाएगा one twenty plus three plus one upon R one. तो भैया ये हमारा टोटल resistance आ गया है। अब बात होती है कि भाई बच्चों अब इसके आर वन की वैल्यू कैसे निकाली जाए, तो भैया ओम जी को मत भूलिए, Ohm's Law, ओम का नियम क्या कहता है, V equals to I R. अब यहाँ पे आई की वैल्यू क्या है, तो ये सर्किट में टू एम्पियर current बह रहा है, ये उठा के लिख दो। थर्टी क्या है आपका voltage है, तो thirty equals to two into R, तो आर कितना है बच्चों one twenty plus three divided by ten, ठीक है, plus one by R one, ठीक है। अब ये टू को मैं अंदर मल्टीप्लाई कर दूँ तो हो जाएगा वन ट्वेंटी, ठीक है, वन ट्वेंटी थ्री इंटू टू, ठीक है, divided by ten plus two by R one. अब ये one twenty three, one twenty three कैसे मैंने इसको जोड़ दिया है, तो ये हो जाएगा, आ, इसको और सॉल्व कर लेते हैं तो दिस विल बिकम थर्टी और ये हो जाएगा थ्री टू ज़ा सिक्स, टू टू ज़ा फोर, टू वंस एंड टेन, ठीक है। तो कितनी वैल्यू आ जाएगी यहाँ से अपने पास, अभी तो कोई वैल्यू नहीं आई है, तो ये हो जाएगा टू अपॉन आर वन, ठीक है। अब नोन वैल्यूज़ को एक साथ कर लेते हैं, नोन वैल्यूज़ को एक साथ कर लेते हैं। तो बच्चों ये यहाँ पर प्लस में था, वहाँ जाएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो मैं इसे यहाँ सॉल्व कर रही हूँ, आई होप आप मुझे कंजूस ना माने, ठीक है। <laughs> ये हो जाएगा minus two forty six divided by ten, ठीक है, equals to two by R one. I hope आपको यहाँ नज़र आ रहा है। इसको सॉल्व करेंगे, ये हो जाएगा three hundred minus two forty six divided by ten और ये होगा वन अपॉन आर वन। ये टू को मैंने यहाँ पे नीचे भेज दिया है तो ये इसको माइनस करेंगे तो three hundred minus two forty six करिए बच्चों, कितना होगा, टेन माइनस सिक्स करेंगे तो फोर आएगा, नाइन माइनस फोर करेंगे तो फाइव आएगा, तो फिफ्टी फोर यहाँ से आपके पास सामने बिल्कुल ताज़ा ताज़ा फिफ्टी फोर अपॉइंट ट्वेंटी। इसको सॉल्व कर लेंगे तो कितना आएगा ये टू पॉइंट सेवन, ठीक है। तो वन अपॉन आर वन की जो वैल्यू है वो ये यहाँ से टू पॉइंट सेवन जो है वन अपॉन आर वन आ रहा है, तो आर वन इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, आर वन इक्वल्स टू होगा one upon two point seven या फिर टेन बाय ट्वेंटी सेवन भी आप इसे बोल सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से आर वन की वैल्यू हमें कैलकुलेट करनी थी। अब देखते हैं हम कितने सही है कितने गलत। हम वैसे तो सही ही होते हैं। ठीक है, चलिए, तो इसका सॉल्यूशन यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, लेकिन इसको कुछ इस तरह से आप सॉल्व कर सकते हैं और ये आपकी आर वन की वैल्यू आ गई है। चलिए अब आगे बढ़ेंगे और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं कि these three resistors 10 ohm, 15 and 20 ohm are connected in series in a circuit. If the potential drop across 15 ohm is 3 volt, find the current in the circuit and potential drop across 10 ohm resistor. अब देखो इसमें कोई डायग्राम नहीं दिया तो बहुत कोई बात नहीं, हम डायग्राम खुद बना लेंगे। हमें एक चीज़ पता है कि ये जो तीनों रजिस्टर्स हैं ये कैसे कनेक्टेड हैं आपस में, सीरीज सीरीज में कनेक्टेड है। तो ये देखो, ये एक रजिस्टर हो गया, ये दूसरा रजिस्टर और ये तीसरा रजिस्टर, तीनों रजिस्टर को सीरीज में कनेक्ट कर दो तो ये हो गया 10 प्लस 15 प्लस 20। ठीक है, अब if the potential drop across 15 ohm resistor is 3 volt, अब यहाँ पर जो पोटेंशियल ड्रॉप है वो 3 वोल्ट है, मतलब इसने जो पोटेंशियल खाया होगा वो 3 वोल्ट है। Find the current in the circuit and potential drop across 10 ohm resistor. अब देखो आपको क्या बताना है, अ, current बताना है सर्किट का और, अ, और, और, और <laughs> drop across 10 ohm resistor, potential drop निकालना है यहाँ का। ठीक है, मान लेते हैं कि ये पोटेंशियल ड्रॉप वी ए है। अब ये तीनों रजिस्टर सीरीज में है, दैट मीन्स कि इनमें सभी में एक जैसा current फ्लो कर रहा होगा। अब ये सारी वैल्यू तो यहाँ पर अननोन ही नजर आ रही है। ठीक है, तो क्या किया जाए, find the current in the circuit, चलो ठीक है हो जाएगा। देखो ये, ये है कि घबराना नहीं है, हमें पता है कि यहाँ पर वी की वैल्यू हमें नहीं मालूम है, हमें यहाँ पर सिर्फ 3 वोल्ट पता है। अब देखो बच्चों, यहाँ पे हमें current की वैल्यू निकालनी है, तो current की वैल्यू कैसे निकाल सकते हैं। देखो अगर मैंने यहाँ पे current की वैल्यू निकाल दी तो मुझे वैल्यू मिल जाएगी, मिल सकती है क्या? बिल्कुल मिल सकती है, क्योंकि यहाँ हर तीनों रजिस्टर्स में current की वैल्यू कैसी जाएगी, सेम जाएगी। ठीक है, तो हम, अ, current निकाल लेते हैं। अब देखो 15 और यहाँ पे 3 वोल्ट है, ठीक है, तो कितना आएगा, 3 वोल्ट अपॉन 15 करेंगे। कैसे करेंगे, 3 बाय 15 कर देना है। अरे सिंपल सी बात है, यहाँ का current निकाल लेते हैं। तो current की वैल्यू कितनी आ जाएगी, तो current थ्रू 15 ओम, 15 ओम से कितना current जाएगा, resistance की वैल्यू है 15, तो I इक्वल्स टू क्या होता है, V by R, V की वैल्यू है 3 बाय 15, तो कितना आएगा, 1 बाय 5। ठीक है, तो 1 बाय 5 एम्पियर current जो है ये आपके 15 ओम से जा रहा है। अब ये तीनों रजिस्टर्स क्योंकि भैया सीरीज में है तो current in the circuit will be 0.2। क्यों हो जाएगा, क्योंकि अगर इसमें 0.2 एम्पियर current फ्लो कर रहा है तो इसका मतलब कि पूरे में फ्लो कर रहा है। क्यों कर रहा है पूरे में, क्योंकि ये सब सीरीज में है और सीरीज में अगर सर्किट, आ, कोई रजिस्टर्स कनेक्टेड होते तो वहाँ current डिवाइड नहीं होता। चलो ठीक है, तो ये आपका 0.2 एम्पियर current आ गया आपके सामने।
अब उन्होंने क्या पूछा है कि 10 ओम रजिस्टर के अक्रॉस आपको voltage ड्रॉप निकालना है, तो बहुत आसान हो गया। current की वैल्यू आपको पता है, voltage ड्रॉप हम निकाल लेंगे। कैसे निकाल लेंगे? तो voltage ड्रॉप अक्रॉस कितना निकालना है, 10 ओम। अब यहाँ पे आर की वैल्यू कितनी है, 10 ओम है, ए की वैल्यू दी हुई है 0.2, तो V equals to क्या हो जाएगा, 10 इंटू ज़ीरो पॉइंट टू या फिर V की वैल्यू 2 वोल्ट। तो यहाँ पे voltage ड्रॉप कितना होगा बच्चों, 2 वोल्ट। ये आ गया आपका 2 वोल्ट। क्लियर है? ये दोनों आंसर्स हमने निकाल लिए हैं। बहुत आसान क्वेश्चन था फिर से, ठीक है। चलो आगे बढ़ेंगे और आखिरी क्वेश्चन देखते हैं आज के इस वीडियो का। तो a circuit has a line of 5 ampere, how many lamp of rating 40 watt, uh, 200 volt can, uh, simultaneously run on this line safely. अब आप सोच रहे होंगे कि मैं इतना अटक अटक के क्यों पढ़ रही हूँ, क्योंकि मैं सोच रही हूँ कि ये लिखा क्या है। यहाँ पे जो ना ये लिखा हुआ है लैम्प, है ना। तो भाई यहाँ पे क्या बताया उन्होंने कि भाई एक, अ, 5 एम्पियर की लाइन है, उसमें चार चालीस वॉट का एक बल्ब लगाया हुआ है उन्होंने। तो 5 एम्पियर की अगर लाइन आ रही है तो कितने 40 वॉट के मैं बल्ब लगा सकती हूँ, 200 वोल्ट जिसकी रेटिंग है कि इतने वोल्ट पे काम कर सकता है। तो आपने को ये बताना है। अब देखो यहाँ पे क्या क्या दिया हुआ है। सबसे पहले हम लिख लेते हैं, हमें current दिया हुआ है कितना है, 5 एम्पियर। इसके बाद हमें पावर दी हुई है 40 वॉट और वोल्ट की जो वैल्यू है वो दी हुई है 200 वोल्ट। अब इन तीनों में क्या रिलेशन है, तो एक रिलेशन हमें पता है कि P equals to होता है V into I. तो भैया ये किसके लिए, ये एक बल्ब के लिए है। अगर मुझे n number of bulb की पावर निकालनी है तो मुझे पावर में के साथ क्या करना पड़ेगा, n multiply करना पड़ेगा। तो n P equals to V into I, या फिर मैं लिख सकती हूँ n equals to V into I divided by P। तो V की वैल्यू कितनी है, 200 है, I की वैल्यू कितनी है, 5 है, और पावर कितना है, 40 वॉट है, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका, कितने बल्ब चाहिए आपको, इतने 25, ठीक है। तो 25 जो बल्ब्स हैं आप 40-40 वॉट के लगा सकते हैं। इसको और किस तरह से चेक कर सकते हो, तो देखो बच्चों, अगर यहाँ पर आपको ये दिया हुआ है कि 5 एम्पियर, यहाँ पे 220 वोल्ट आपकी सप्लाई है, ठीक है, टू, टू हंड्रेड वोल्ट और <coughs> पावर है 5, ठीक। तो एक बल्ब में से कितना current जा रहा होगा, सबसे पहले तो हम ये वैल्यू निकाल लेंगे अगर यहाँ से, तो हमें ये भी पता चल सकता है कि एक बल्ब में अगर इतना चल रहा है तो फिर 5 एम्पियर के, अ, current के लिए कितने बल्ब चल सकते हैं। तो इससे बेहतर है कि आप इस तरह से सिंपल सा क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में हमने ये सारे क्वेश्चन सॉल्व किए। अगर आपको इसका स्क्रीनशॉट लेना है तो वो भी आप ले सकते हैं।
और आई होप ये जो क्वेश्चंस हैं किस तरह से सॉल्व करना है ये आपको समझ में आ गए होंगे। अब बुक्स के अंदर बहुत सारे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, NCERT में क्लास टेंथ में Electricity चैप्टर के बहुत सारे इंटेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, तो जिनका सॉल्यूशन मैं जल्दी ही लेकर के आने वाली हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, जिसे बिल्कुल भी देखना मत भूलना। तो चलिए मिलेंगे उन वीडियो में, तब तक के लिए आई होप आज के इस वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आया है। अगर कहीं डाउट है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएं और हम मिलेंगे अब हमारे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।